स्वागत है आप सभी का science and fun पे, जहां पे टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो लेके आए हैं आपके लिए बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही प्यारा, बहुत ही crisp moving charges and magnetism का वन शॉट। कुछ बातें करूंगा वन शॉट स्टार्ट करने से पहले जल्दी जल्दी। कमिंग अप में आपने देख लिया होगा कि वन शॉट होने वाला है विद एक्सपेरिमेंट, और क्वेश्चन आंसर्स जो है वो उसके लिए अलग से लाइव सेशन लिए जाते हैं। जब भी हम लोग वन शॉट रिकॉर्ड करते हैं तो उसको बहुत क्रिस्प रखते हैं, कंसेप्ट से भरा हुआ रखते हैं। उसके बाद फिर लाइव सेशंस या फिर रिकॉर्डेड फॉर्म में हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाते हैं। तो first, second and third chapter के वन शॉट आ चुके हैं विद एक्सपेरिमेंट, चौथा चैप्टर आ रहा है। और अगर क्वेश्चन आंसर्स देखने हैं तो रिकॉर्डेड फॉर्म में भी एक दो लेक्चर डाले हैं, लेकिन लाइव में जाओ, बहुत बेहतरीन, बहुत प्यारे वन शॉट आपके लिए डाल दिए गए हैं। तो लाइव गए थे, आप लोगों ने कहा था कि moving charges and magnetism का वन शॉट जल्दी डाल दो, तो ये लो आपके लिए ले आए हैं अगले हफ्ते में moving charges and magnetism का वन शॉट प्यारा सा। अब जो ये चैप्टर है ये ऑब्वियस बात है इलेक्ट्रोडायनेमिक्स का, यानी यहाँ पे चार्ज मूव करने वाला है, इसका नाम ही बता रहा है, क्योंकि पहले दोनों चैप्टर हमारे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के थे। अब जब भी एक कंडक्टर के अंदर से हम लोग करंट दौड़ाते हैं, करंट हम पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हैं, तो जब भी एक कंडक्टर के अंदर से करंट दौड़ता है तो हमें तीन इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं या मिलते हैं। एक होता है हीटिंग इफेक्ट, पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हैं। एक होता है केमिकल इफेक्ट। अभी जो केमिकल इफेक्ट होता है ये ऑब्वियसली बात है केमिस्ट्री का पार्ट है, और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री जो कि I hope अभी तक मोस्टली बच्चों ने पढ़ लिया होगा, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री पूरा का पूरा चैप्टर इसके ऊपर है, जहां पे बिजली से हम लोग केमिकल इफेक्ट पैदा करते हैं या कोई केमिकल रिएक्शन कराते हैं। लेकिन ये जो चैप्टर है पूरा का पूरा ये मैग्नेटिक इफेक्ट के ऊपर है, यानी कि अगर मैं किसी भी कंडक्टर के अंदर से करंट को दौड़ाता हूं तो वो अपने आसपास, अपने एरिया में, अपने क्षेत्र में, रीजन में मैग्नेटिक फील्ड, चुंबकीय आकर्षण पैदा करता है, चुंबकीय क्षेत्र पैदा करता है। तो इस चैप्टर के दो हिस्से होने वाले हैं। उससे पहले बेसिक सी चीज है कि मैग्नेट क्या होता है। मैग्नेट एक छोटी सी आयरन के, कोबाल्ट के, निकल के टुकड़े को अट्रैक्ट करती है, या अपने आसपास अगर कोई मैग्नेटिक फील्ड पैदा कर पा रहा है तो आप समझ जाओ वो मैग्नेट है। ये तो बहुत बेसिक सी एलकेजी की बात है। लेकिन हम इस चैप्टर में दो हिस्से पढ़ने वाले हैं। आप ऐसा कह सकते हो ये जो फर्स्ट लिखा हुआ है ये इस चैप्टर का पार्ट वन है, जहां पे हमें कंडक्टर के अंदर से करंट को दौड़ाएंगे और उसके आसपास मैग्नेटिक फील्ड निकलेगी, उसका डिजाइन, उसकी शेप, उसका डायरेक्शन, उसका मैग्नीट्यूड, ये सब कैलकुलेट करेंगे। जैसे टेंथ क्लास में हमने ये तो पढ़ा था कि कंडक्टर के अंदर से करंट दौड़ाने पे मैग्नेटिक फील्ड किस शेप की बनती है, बस इस चैप्टर में हमें उसे कैलकुलेट करना है और ये पार्ट वन होगा। और इस चैप्टर के पार्ट टू में हमें पढ़ना है कि अगर एक कंडक्टर के अंदर से पहले से ही करंट दौड़ रहा हो और उसको अगर रखा जाए एक और मैग्नेटिक फील्ड में तो वो कैसा बिहेव करेगा। अभी हो सकता है आपको दोनों बातें समझ में ना आ रही हो, because ये दो इस चैप्टर का हिस्सा है, यानी आप कह सकते हो पार्ट वन ये है और ये पार्ट टू है हमारे इस चैप्टर का। चलो चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। ऑयस्टर्स एक्सपेरिमेंट, ये नाम भी आप सबने सुना होगा। हंस क्रिस्टन ऑयस्टर इनका पूरा नाम था और एक्सीडेंटली इन्होंने कुछ डिस्कवर किया था। क्या डिस्कवर किया था आओ जरा समझें। तो ऑब्वियस बात है, ये एक बहुत महान साइंटिस्ट थे, बहुत बड़े साइंटिस्ट थे और ये अपने एक सर्किट पे काम कर रहे होंगे। अभी के लिए हम ऐसा मान रहे हैं कि इन्होंने एक सिंपल, ऑब्वियस सी बात है बेटा, फिर बोल रहा हूं, ये इतने सिंपल सर्किट पे तो काम नहीं कर रहे होंगे, इतनी अकल सबको होनी चाहिए, ये महान इंसान है, ये बल्ब तो नहीं जला रहा होगा बैटरी लगा के। तो मान लेते हैं अभी के लिए कि एक सिंपल सा सर्किट हम यहाँ पे इमेजिन करते हैं, जिसमें यहाँ पे हमारे पास स्विच है, यहाँ पे हमारे पास एक बैटरी है और ये हमारे पास एक बल्ब है, ठीक है ना। अब यहाँ पे पास में ही एक कंपास पड़ा हुआ था, you know magnetic compass, उसकी निडल होती है, नॉर्थ साउथ बताता है, वो चुंबक होती है। अब let us suppose वो नॉर्थ साउथ यहाँ है, तो ऑब्वियस सी बात है निडल भी यहाँ थी, निडल भी यहाँ थी। अब बड़ी आ, प्यारी बात ये थी कि जब वो इस सर्किट पे काम कर रहे थे तो इस सर्किट पे काम करते करते उन्होंने पास ही कंपास पड़ा हुआ था। अभी तो सर्किट क्लोज था, जैसे ही उन्होंने इसके अंदर से करंट पास कराया, जैसे ही उन्होंने इस स्विच को बेसिकली ऑन किया या कह लो क्लोज किया, तो यहां पे जो बल्ब लगा हुआ था वो जलने लग गया, ग्लो करने लग गया। ऑब्वियस सी बात है, वो बल्ब जलने लग गया, ग्लो करने लग गया। और जो पास पड़ा हुआ कंपास था, जो पास पड़ा हुआ कंपास था वो अपनी जगह से डिफ्लेक्ट होने लग गया। किधर जाएगा ये भी हम पढ़ेंगे, लेकिन वो अपनी जगह से डिफ्लेक्ट हो गया, वो हिलने लग गया। अब उनको लगा ये क्या हुआ, अब एक मैग्नेटिक निडल को तो मैग्नेट ही डिफ्लेक्ट कर सकती है। बड़ा हैरान हुए होंगे, ऑब्वियस बात हुए होंगे। तो उन्होंने मल्टीपल टाइम्स किया होगा और आफ्टर that उन्होंने ये फिनोमिना दे दिया कि जब भी एक कंडक्टर के अंदर से करंट दौड़ता है तो वो अपने आसपास एक मैग्नेटिक फील्ड बनाता है और वो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से ही ये कंपास जो है वो डिफ्लेक्ट हुआ। तो वैसे तो ये एग्जाम में लिखने को नहीं आएगा, बट अगर आप चाहो तो दो लाइनें लिख सकते हो कि Hans Christian Oersted accidentally discovered that whenever current carrying conductor, whenever current carrying conductor is present in a particular area, it will produce some magnetic field around it, है ना। उन्होंने एक्सीडेंटली डिस्कवर किया था इस एक्सपेरिमेंट से, आप कह सकते हो। अब क्या ये एक्चुअली में होता है? ऑब्वियस बात होता है। आओ एक सेकंड इसको देखते हैं कि क्या अगर मैं कंडक्टर के अंदर से करंट पास कराऊंगा तो क्या मैग्नेटिक निडल डिफ्लेक्ट होगी। आप पहले इसको देखें फिर आगे बढ़ते हैं।
अब ये हमारे पास एक कंपास है, ठीक है ना, और ये हमारे पास एक मैग्नेट। अभी देखो मैं पास लाया ही हूँ वैसे तो, बट ये हमारे पास एक मैग्नेट है और ऑब्वियस सी बात है मैग्नेट के पास लाने से ये जो कंपास है वो डिफ्लेक्ट हो रहा है, क्योंकि कंपास के अंदर अपनी खुद की एक मैग्नेट होती है। अब मुझे इस वाली मैग्नेट को बहुत दूर रखना होगा। अब मैं क्या करूँगा आपको बताता हूँ। जब तक ये कंपास अपनी जगह पे वापस आ जाए, ये मेरे पास एक वायर है, आप देख सकते हैं। मैं एक बार ये जूम आउट कर दूँ। ये मेरे पास एक वायर है और वायर के पास, वायर के साथ साथ मैं क्या करूँगा, मेरे पास यहाँ पे एक सेल है, ठीक है ना। अब मैं क्या करूँगा, मैं इस वायर का एक हिस्सा यहाँ पे लगा के, एक हिस्सा यहाँ लगा के, जल्दी करना होगा बिकॉज ये वायर गर्म भी हो जाएगी क्योंकि मैं पॉजिटिव को नेगेटिव से जोड़ रहा हूँ। बट मैं अगर इसको इसके पास रखूंगा, आप देखना तो क्या होगा। अभी इसको थोड़ी देर रुकने देते हैं, फिर मैं अगर इसके अंदर करंट पास कराऊंगा तो आप देखना कि क्या होगा। थोड़ा दूर से करता हूँ ताकि आप देख भी सको। ये देखो, तो ये वायर हिल गई है ना, ये देखो इसने अपना पूरा नॉर्थ साउथ जो है वो चेंज कर लिया है। लेकिन अगर मैं इसको यहाँ से हटा दूं तो ये वापस से अपनी डायरेक्शन में अलाइन होना चाहेगा। बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है, इसमें थोड़ी देर लगती है, इसको रुकने का वेट करते हैं, फिर मैं आपको ये दोबारा से करके दिखाऊंगा, ठीक है। कि आप देख सकते हैं, क्योंकि और इसका सेंसिटिव होने का कारण भी है ना, क्योंकि अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड उतनी स्ट्रांग नहीं होती, तो इसे बहुत वीक मैग्नेटिक फील्ड पे भी हिलना होता है। दैट इज वाई इसको बहुत सेंसिटिव होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अब लगभग लगभग मान लेते हैं वापस अपनी जगह पे आ रहा है। अब हम फिर से वही काम करते हैं, ठीक है। देखो अरे वापस से हिल गया। अब मैं अगर हटा दूंगा तो वापस अपनी जगह पे आ जाएगा। तो ऑर्स्टेड जी का एक्सपेरिमेंट बेसिकली यही था,
ठीक है भाई। तो ये बात हुई कि करंट कैरिंग कंडक्टर के आसपास मैग्नेटिक फील्ड तो पैदा होती है, यानी इन इस चीज को ढूंढने वाले थे हंस क्रिश्चियन ऑर्स्टेड। लेकिन अब बहुत जरूरी है कि हम फॉर्मूला भी पढ़ें। तो यहां पे एक लॉ आने वाला है, इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है और वो है Biot Savart law. Actually Biot Savart law आपको मैग्नेटिक फील्ड कितनी पैदा होगी, जैसे आप समझो फर्स्ट चैप्टर में कूलम्स लॉ आया था जिन्होंने बताया था कि फोर्स कितनी लगेगी दो चार्जेस के बीच में, ऐसे करंट कैरिंग कंडक्टर कितनी मैग्नेटिक फील्ड पैदा करेगा, ये हमें बायोट सेवर्ट लॉ बताएंगे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। अब लेट अस सपोज हमारे पास यहां पे एक करंट कैरिंग कंडक्टर है और इसमें आई अमाउंट ऑफ करंट मान लेते हैं जा रहा है ऊपर, ठीक है। तो यहां पे इस पॉइंट पे ये कोई पॉइंट मान लेते हैं P। अब ये जो पॉइंट है ये इस वायर से एक सर्टेन डिस्टेंस पे और यहाँ पे ये कुछ मैग्नेटिक फील्ड पैदा कर रहा होगा। ऑब्वियसली बात है ये वायर है, इसमें करंट जा रहा है, तो ऑर्स्टेड जी के एक्सपेरिमेंट के वजह से हम ये जानते हैं अब कि आसपास ये क्या पैदा कर रहा होगा, मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। अब इसका पूरा का पूरा वायर मैग्नेटिक फील्ड पैदा कर रही होगी, तो इसमें से मैं यहां पे एक छोटा सा एक छोटा सा डीएल एलिमेंट ले रहा हूं। ये डीएल क्या है, एक प्रकार से लेंथ एलिमेंट है ये, मतलब कि इस पूरे कंडक्टर का एक छोटा सा हिस्सा है, ठीक है ना। और ये एक वेक्टर है, डीएल को हम लोग बोलते हैं लेंथ एलिमेंट, लेंथ एलिमेंट। और ये ये बेसिकली एक वेक्टर क्वांटिटी है और इसकी डायरेक्शन कहां होती है, in the direction of current, ठीक है ना। ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसकी डायरेक्शन जहां करंट होगा वहीं होगी। अब अगर मुझे छोटे से टुकड़े के लिए मैग्नेटिक फील्ड को कैलकुलेट करना है तो ये टुकड़ा जो है बेसिकली इस पॉइंट से, ये जो टुकड़ा है इस पॉइंट से आर दूरी पे है। अब ऑब्वियसली बात है आर पोजीशन है तो वो भी वेक्टर होगा, तो आर वेक्टर हो गया, ठीक है। अब क्योंकि डीएल भी एक वेक्टर है और आर भी एक वेक्टर है तो इन दोनों के बीच में एक एंगल बन रहा है और वो है थीटा। ये सबकी जरूरत पड़ेगी। अब बायोट सावर्ट लॉ के हिसाब से क्या कहता है बायोट सावर्ट लॉ, तो according to Biot Savart law magnetic field magnetic field produced, magnetic field produced by small length element dl at point near it, at point near it. अब ध्यान सुनना, इसके इस बायोट सेवर्ट लॉ के अलग अलग हिस्सों को जोड़ेंगे, लेकिन बायोट सेवर्ट लॉ कहता है कि जो छोटी सी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है पूरे कंडक्टर के एक छोटे से एलिमेंट के लिए, वो सबसे पहली बात तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है टू करंट। ऑब्वियस सी बात है यार, देखो जो मैग्नेटिक, अच्छा मैग्नेटिक फील्ड का सिंबल होता है बी, कैपिटल बी, तो छोटी सी मैग्नेटिक फील्ड जो ये पैदा कर रहा होगा उसका सिंबल क्या हो जाएगा, डीबी। तो जो मैग्नेटिक फील्ड है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी करंट के, और ये मुझे लगता है कॉमन सेंस है, लॉ तो अपनी जगह है ही, बट ये कॉमन सेंस भी है, बिकॉज करंट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड पैदा हो रही है। अब जितना ज्यादा करंट दौड़ेगा मैग्नेटिक फील्ड उतनी ज्यादा होगी। सेकेंड पॉइंट कहता है कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी टू, क्या ये इसके भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी कि आपने कितना एलिमेंट लिया है, तो directly proportional to length element. अगर आपने लेंथ एलिमेंट बड़ा लिया होता, लेंथ एलिमेंट का टुकड़ा बड़ा लिया होता तो वो ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड पैदा करता, और लेंथ एलिमेंट का टुकड़ा छोटा लिया होता तो वो कम मैग्नेटिक फील्ड पैदा करता। तो जो मैग्नेटिक फील्ड वो पैदा करेगा ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके भी होगा, डीएल के भी होगा। तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू करंट हो गया, directly proportional to length element हो गया, and directly proportional to sine theta, और ये साथ ही साथ directly proportional to sine theta भी है। अब ये साइन थीटा क्या है भैया, थीटा एंगल किसके बीच का एंगल है, तो थीटा एंगल है लेंथ एलिमेंट, थीटा एंगल है लेंथ एलिमेंट और पोजीशन वेक्टर के बीच का। तो उसके हिसाब से जो मैग्नेटिक फील्ड है वो साइन थीटा के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ये बायोट सावर्ट जी ने बोला।
आप अगेन ऐसे कॉमन सेंस लगा सकते हो कि अगर ये पॉइंट यहां होगा तो थीटा कम होगा, थीटा कम होगा तो उन्होंने ऑब्जर्व किया कि मैग्नेटिक फील्ड कम होगी। जैसे जैसे पॉइंट ऐसा आ रहा है थीटा बढ़ रहा है, थीटा बढ़ेगा तो मैग्नेटिक फील्ड अगर बढ़ रही है और अगर 90 पे मैक्सिमम हो रही है उसके बाद फिर कम हो रही है, अब ऐसा कौन है जो 0 से 90 बढ़ता है और 90 के बाद कम होता है, तो आंसर है साइन। तो भैया ऐसा कुछ सोच के लेट से उन्होंने बोला कि magnetic field is directly proportional to sine theta. Obvious बात है इसकी डेरिवेशन भी कहीं ना कहीं की होगी। अभी हमें ये लॉ पढ़ना है। तो क्या क्या बोला उन्होंने अभी कि भैया मैग्नेटिक फील्ड, छोटी सी magnetic field directly proportional to current होगी, directly proportional to length element होगी एंड सबसे जरूरी directly proportional to sine theta होगी। लेकिन यहां पे वो रुके नहीं, इन्होंने लास्ट में ये बोला कि inversely proportional, inversely proportional to square of, square of distance, यानी कि inversely proportional to square of distance होगी। ऑब्वियस सी बात है, डिस्टेंस मतलब यहां है कि आप कितने पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड निकालना चाहते हो, यानी पहले तीन एलिमेंट से डायरेक्टली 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 थी, लेकिन डिस्टेंस के स्क्वायर के इनवर्सली है। तो यहां पे भी ये इनवर्स स्क्वायर लॉ फॉलो कर रही है, तो आपको कूलम्स लॉ याद आना चाहिए, तो वो भी इनवर्सली प्रोपोर्शनल डिस्टेंस का स्क्वायर था। अब अगर इन सबको जोड़ दिया जाए, combining first, second, third and fourth, अगर हम इन सारे कंपोनेंट्स को आपस में जोड़ दें, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ को जोड़ दें, तो जो मैग्नेटिक फील्ड थी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू करंट आई है, लेंथ एलिमेंट आई है और साइन थीटा आई है, है ना भाई, directly proportional to current dl and sine theta, लेकिन inversely proportional to R square आई है। तो इन सबको जोड़ने पे हमें मिल गया ये। अब यहां से अगर मैं प्रोपोर्शनल का साइन हटाऊंगा और मुझे अगर इक्वल लगाना है तो मुझे कांस्टेंट लगाना पड़ेगा, तो I dl sine theta by R square. तो ये मेरे पास कहीं ना कहीं छोटी सी मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला आ जाएगा। ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे अभी हम के कांस्टेंट की बात भी करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं ये हमारे पास एक छोटा सा लेंथ एलिमेंट के लिए जो मैग्नेटिक फील्ड पैदा हो रही होगी उसके लिए फॉर्मूला आ जाएगा, जो कि है I dl sine theta by R square into में एक कांस्टेंट विच इज के। अब जैसे कि हमने कूलम्स लॉ में के की जगह one upon four pi epsilon naught लगाया था, ऐसे ही यहां पे ये जो के है इसकी value mu naught upon four pi है। याद करेंगे वहां पे के था one upon four pi epsilon naught, यहां पे है mu naught upon four pi, वहां पे एप्सिलॉन नॉट था परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस, यहां पे म्यू नॉट होता है पर परमिएबिलिटी, बात एक ही है, परमिएबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस। वो भी मीडियम डिपेंडेंट थी, ये भी मीडियम डिपेंडेंट है, सब कुछ सेम है, बस वैल्यू बहुत ज्यादा अलग है। वहां पे के था one upon four pi epsilon naught, यहां पे के है mu naught upon four pi. वहां पे के की वैल्यू अगर आपको याद हो नाइन इंटू में टेन की पावर नाइन, बहुत बड़ी वैल्यू थी, लेकिन यहां पे के की वैल्यू होने वाली है टेन की पावर माइनस सेवन, टेन की पावर माइनस सेवन, जो कि बहुत छोटा है। और इसी से पता चलता है कि मैग्नेटिक फील्ड जो है यानी मैग्नेटिक फोर्स जो है वो इलेक्ट्रिक फील्ड यानी इलेक्ट्रिक फोर्स से बहुत ज्यादा कमजोर होती है। खैर अभी बात करेंगे, लेकिन फ्री स्पेस के लिए जो के की वैल्यू है वो टेन की पावर माइनस सेवन यानी mu naught upon four pi की वैल्यू टेन की पावर माइनस सेवन है। अब के की यूनिट क्या होगी ये भी देख लेते हैं। तो भैया लेंथ की यूनिट क्या होती है, मीटर, यहाँ पे मीटर का स्क्वायर, तो ए कैंसिल हो जाएगा। इसकी यूनिट क्या होती है भाई हमारे पास एम्पियर, और इसकी यूनिट क्या होती है टेस्ला। तो अगर इसकी यूनिट हमारे पास टेस्ला होती है और इसकी यूनिट हमारे पास मीटर होती है और इसकी एम्पियर होती है, तो इसकी यूनिट क्या आ जाएगी, टेस्ला मीटर पर एम्पियर। तो पूरी वैल्यू क्या बनी के की, टेन की power minus seven tesla metre per ampere. और अगर ऐसा है तो हमारे पास फाइनल फॉर्मूला मैग्नेटिक फील्ड का आ जाएगा, के की जगह अगर मैं लिख दूं mu naught upon four pi I D L sine theta by R square. तो बच्चों ये जैसे कूलम्स लॉ हमारे लिए पहले दो चैप्टर की जान बान आन शान सब था, ऐसे ही इस पूरे चैप्टर का सब कुछ यही फॉर्मूला है। जो भी आगे पढ़ने वाले हैं मोस्टली वो इसी से ही या इनडायरेक्टली, अ, इससे आएगा। बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला बायोट सेवर्ट लॉ ने बोला कि छोटी सी मैग्नेटिक फील्ड जो इस छोटे टुकड़े से बनेगी वो क्या होगी, I D L sine theta by R square into में एक constant mu naught upon four pi. ये अगर लेंथ एलिमेंट है तो मैं लिख देता हूं direction is in direction of current, यानी जहां करंट होगा इसकी डायरेक्शन वही होगी। बस आपको ध्यान रखना है कि ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, भूलना नहीं है, क्योंकि जो साइन थीटा एंगल है वो इसी डीएल और आर के बीच में, बिकॉज आगे डेरिवेशन और न्यूमेरिकल्स में ये साइन थीटा बहुत काम आने वाला है। डन हो गया, डन हो गया। अब हम एक और चीज करने वाले हैं, फिर बायोट सेवर्ट लॉ खत्म करेंगे और इसके एप्लीकेशन पे आएंगे, और वो है वेक्टर फॉर्म में। अब क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड ऑब्वियस सी बात है, मैग, अच्छा मैग्नेटिक फील्ड की यूनिट टेस्ला होती है, ये हमने टेंथ में पढ़ लिया था। किसके नाम पे रखी गई, निकोला टेस्ला जी के नाम पे। वो आप जानोगे बड़े होके कि निकोला टेस्ला जी ने ऐसा क्या खास किया था हमारे लिए, बट अभी उसमें समय है थोड़ा सा, है ना बेटा, अभी उसके लिए अभी हम छोटे हैं कि Nikola Tesla ji greatest of all time, मैं उनकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ। मेरे फ़ोन में उनका ही वॉलपेपर लगा हुआ था, अगर मैं हिस्ट्री में जाऊँ तो पता नहीं अब दिखेगा कि नहीं दिखेगा, लेकिन मैंने बहुत बार उनकी स्टोरीज भी लगाई हैं। मेरे हिसाब से वो one of the बेस्ट साइंटिस्ट जो हमको दुनिया ने दिए हैं वो थे। बट चलो आगे कभी और बात करेंगे, लेकिन छोटी सी मैग्नेटिक फील्ड आई है mu naught upon four pi I D L sine. अब इसको कैसे वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे, तो मैं क्या कर रहा हूं ध्यान से देखना, ये वाला स्टेप बड़ा इंपॉर्टेंट है। मैं आरएचएस को, मैं आरएचएस को आर से मल्टीप्लाई आर से डिवाइड कर रहा हूं। इससे क्या होगा देखना, मैंने इसको ऊपर देखो आर से मल्टीप्लाई करा और नीचे भी क्या रखूंगा तो आर क्यूब आ जाएगा। अब आप सब क्रॉस प्रोडक्ट का नियम जानते होंगे, डीएल और आर ये दोनों वेक्टर हैं, डीएल और आर ये दोनों वेक्टर हैं, और दो वेक्टर के साथ क्या लगा हुआ है, साइन थीटा लगा हुआ है। दो वेक्टर के साथ क्या लगा हुआ है, साइन थीटा लगा हुआ है। अब जब भी दो वेक्टर के साथ साइन थीटा लगता है तो क्या मैं उसको DL vector cross R vector बोल सकता हूं? आई होप आपको पता हो ए बी साइन थीटा होता है A vector cross B vector, तो D L R sine theta हो गया DL vector cross R vector upon में हो गया आर क्यूब। अब क्योंकि ये क्रॉस प्रोडक्ट है तो ऑब्वियस सी बात है हमने इसे रिप्रेजेंट कर दिया है किस फॉर्म में, वेक्टर फॉर्म में। तो बायोट सेवर्ट लॉ को हमने रिप्रेजेंट कर दिया वेक्टर फॉर्म में। और यहां से एक बहुत बड़ा खुलासा होता है, आई होप आप सबको पता हो, जब भी किसी का क्रॉस प्रोडक्ट किया जाता है तो आंसर हमेशा परपेंडिकुलर आता है। अगर क्रॉस और डॉट प्रोडक्ट के डायरेक्शन निकालनी नहीं आती है तो फंसोगे, नहीं आती है तो अभी सर्च कर लो यूट्यूब पे इस वीडियो को रोक के, cross product under ten minutes Ashu sir, मिल जाएगा एक वीडियो। दो स्ट्रॉ की मदद से क्रॉस प्रोडक्ट की डायरेक्शन, ऑल्दो मैं यहाँ पे रिवाइज करवा रहा हूं। अब अगर आपको पता है मुझे A vector cross B vector निकालना है, अगर ये ए वेक्टर है और ये बी वेक्टर है और मुझे A vector cross B vector निकालना है, तो मुझे ए से बी राइट हैंड की उंगलियां घुमानी होती हैं, जहां अंगूठा आता है वो डायरेक्शन होती है। इन शॉर्ट अगर ये ए वेक्टर है बी है, ये छोटा एंगल है, तो A vector cross B vector, A vector cross B vector, तो मेरा अंगूठा अंदर आ गया है ना। अब अगर मुझे मान लो बी वेक्टर क्रॉस ए निकालना होता, बी वेक्टर क्रॉस ए निकालना होता, तो मेरा अंगूठा बाहर आता। तो क्रॉस प्रोडक्ट की डायरेक्शन तो हमने नाइन्थ इलेवेंथ क्लास में निकालना सीख लिया था, यस और नो? यस। और इतना भी हम जानते हैं कि जो डीएल है और जो आर है इसके क्रॉस से हमें मिलेगा डीबी। तो इसका मतलब ये हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि जो मैग्नेटिक फील्ड है वो हमेशा परपेंडिकुलर होगी लेंथ एलिमेंट के, और मैग्नेटिक फील्ड जो है वो हमेशा परपेंडिकुलर होगी आर के भी। यानी कि ये बात तो भैया लाल रंग से लिख लेना कहीं कि मैग्नेटिक फील्ड हमेशा लेंथ एलिमेंट और आर के परपेंडिकुलर होगी, यानी ये एल है और ये आर है। अब मान लो ये एल है ये आर है, तो एल क्रॉस मतलब डी एल क्रॉस आर करना, डी एल क्रॉस आर, तो मेरा अंगूठा अंदर आया, तो इन दोनों के हमेशा परपेंडिकुलर रहेगा। यानी कि डीएल क्रॉस आर अगर ये है तो ये परपेंडिकुलर वेक्टर होगा, हमेशा इन दोनों के परपेंडिकुलर होगा। यहां से ये भी शिक्षा मिलती है और ये कांस्टेंट भी मिलता है, और ऑब्वियस बात है मीडियम चेंज करोगे तो ये बदल जाएगा, तो ये मीडियम डिपेंडेंट हो गया, ये मीडियम डिपेंडेंट हो गया, समझ गए। क्रॉस प्रोडक्ट आगे काफी काम आने वाला है, मैं तो कहूँगा वीडियो को रोक दो, ऐसा करो अगर नहीं आता है तो वीडियो रोको और पांच मिनट बाद वापस से इस वीडियो को देख लो ताकि आप इसको समझ पाओ आगे की चीजों को। ऑल्दो मैं हर एक में आपको ये पढ़ाऊंगा बट फिर भी मैं कहूंगा एक बार देख लो, नहीं तो आगे बढ़ते हैं। चलो ठीक है भाई, चलो अब हम उस चीजों पे आना शुरू कर देंगे जहां पे आ, से हमारे एग्जाम में सवाल एक्चुअली में बनते हैं। अभी तक हम लोग जैसे बार्ट सेवर्ट लॉ, मतलब अभी तक खैर पढ़ाई कितना है, लेकिन बार्ट सेवर्ट लॉ की स्टेटमेंट वो सब आना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, बट हाँ सवाल अब जो हम पढ़ना शुरू कर रहे हैं वहां से बनेंगे, न्यूमेरिकल जहां से बनते हैं वो ये चैप्टर है। अब न्यूमेरिकल कैसे करेंगे, मैंने आपको बताया लाइव सेशंस लिए जाते हैं न्यूमेरिकल्स, वहां जाके देख सकते हो। और अगर आपको खुद से भी न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस करनी है तो आपको मैं सबसे बेस्ट किताब बता रहा हूं जो आपका सारी प्रॉब्लम का एक ही सॉल्यूशन है, वो है शिवदास की बुक्स। शिवदास की अगर आप ट्वेल्थ की क्वेश्चन बैंक वाली बुक खरीदते हो, जिसकी मैं यहाँ पर फोटो लगा रहा हूँ, वो किताब में सबसे अच्छी बात यह है कि एक तो टॉपिक वाइज, मैंने अभी दाढ़ी वाले सर पे एक वीडियो डाली थी कि बच्चे अक्सर क्या गलती करते हैं, पूरा चैप्टर होने का वेट करते हैं उसके बाद सवाल बनाते हैं जब वो खुद से प्रैक्टिस कर रहे होते हैं। बट पहले ऐसा नहीं करना है। पहले अगर मान लो एक चैप्टर के चार हिस्से हैं बड़े बड़े, जैसे कि मान लो हम लोग जब पहुंचेंगे सातवीं आठवीं स्लाइड पे तो वो पहला हिस्सा हो गया एम्पियर सर्किटल लॉ से पहले पहले, तो अपने एम्पियर सर्किटल लॉ से पहले पहले का सारा पढ़ाई कर लिया, उसके बाद सवाल बनाए। तो शिवदास में टॉपिक वाइज आपको क्वेश्चंस मिलेंगे सबसे पहली बात, और वो पीवाईक्यूज के साथ साथ आ, मे, एक तो मेनली उसमें पीवाईक्यूज हैं, और फिजिक्स में आपको पता है ncert ना के बराबर आती है, मोस्टली बच्चा स्कोर करता है पीवाईक्यूज की प्रैक्टिस करके। एडिशनल क्वेश्चन जो कॉम्पिटेंसी बेस्ड है या जितने भी एमसीक्यूज हैं, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव, सारे के सारे सवाल या तो पीवाईक्यूज हैं या उनसे सिमिलर क्वेश्चंस हैं। तो लेवल की टेंशन नहीं है कि मैं कुछ ऐसी किताब तो नहीं कर रहा जो कम लेवल की है ज्यादा। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, शिवदास बुक्स पे पूरा ट्रस्ट कर सकते हो, हमारे किताब मान के चलो। और अगर आप हमारे वन शॉट से पढ़ाई करते हो या हमारे पेड बैच में हो तो भैया फिर सोने पे सुहागा हो जाएगा वो किताब, क्योंकि हम सारे के सारे पूरे के पूरे साल उसी किताब को फॉलो करने वाले हैं, ठीक है ना। चलो, magnetic field at the centre of circular loop. अब एक सर्कुलर लूप को हम लोग यहाँ पर सबसे पहले इमेजिन करने वाले हैं। तो ये हमारे पास एक सर्कुलर लूप है। अब ऑब्वियस सी बात है अगर सर्कुलर लूप में करंट जा रहा होगा तो यहां पे हम एक करंट यहां से आया, ये यहां से जा रहा है और यहां से वापस। अब आप प्लीज ये मत समझना कि यहां पे कोई गैप है, ये पूरा सर्कुलर लूप है, वो तो बस गैप बनाने को दिखाया कि भैया यहां से करंट आया, बट ये पूरा एक सर्कुलर लूप है जिसका यहां पे एक सेंटर है ओ करके, और इसका रेडियस है हमारे पास छोटा आर।
अब हमें इस सर्कुलर लूप के सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है। टेंथ क्लास याद करेंगे, अगर इस सर्कुलर लूप में करंट क्लॉकवाइज जा रहा है तो मुझे अपनी फिंगर्स को क्लॉकवाइज रैप करना है, अंगूठा अगर अंदर आ गया तो मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड हो गई, और अगर करंट एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है तो फिंगर ऐसे रैप करनी है, अंगूठा बाहर आ जाएगा तो मेरे जो मैग्नेटिक फील्ड होगी ओ पॉइंट पे वो बाहर की तरफ हो जाएगी। यानी मैग्नेटिक फील्ड तो होती है। आज हम ये सीखने वाले हैं कितनी मैग्नेटिक फील्ड होती है। तो इसके लिए हमने एक circular consideration, let us take a circular loop of radius छोटा r having current I in clockwise direction, let's say अभी के लिए। अब मान लो मुझे इस छोटे से टुकड़े के लिए, ये छोटा सा यहाँ पे एक टुकड़ा है डीएल, अब इस छोटे से डीएल टुकड़े के लिए यहाँ पे छोटी सी पहले मैग्नेटिक फील्ड निकालता हूं। तो अकॉर्डिंग टू जो पीछे हमने पढ़ा अभी Biot Savart law, according to Biot Savart law, जो छोटी सी मैग्नेटिक फील्ड ये डीएल एलिमेंट पैदा कर रहा होगा उसका फॉर्मूला क्या होगा, mu naught upon four pi I dl sine theta by r square. अब वैल्यूज पुट करते हैं किस किस की हम जानते हैं, तो mu naught upon four pi तो फोर पाई है, आई हमारे पास आई है, डीएल हमारे पास डीएल है। अब साइन की बात करते हैं, अगर मैंने डीएल इधर लिया है और ये आर है तो एंगल 90, अगर मैं डीएल इधर लेता और आर इधर तो एंगल 90, अगर मैं डीएल इधर लेता आर इधर लेता तो एंगल 90। हमेशा रेडियस तो ऑब्वियस सी बात है सरकमफ्रेंस के साथ 90 डिग्री का ही एंगल बनाता है, तो थीटा तो यहाँ पे 90 रहेगा। आई होप आपको याद हो, थीटा ये डीएल और आर के बीच का एंगल है। तो यहां से आ जाएगा मेरे पास साइन 90 अपॉन में आ जाएगा <clears throat> आर स्क्वायर। साइन 90 की वैल्यू कितनी होती है भाई, साइन 90 की वैल्यू हो जाती है 1, तो mu naught upon four pi I dl by r square मेरे पास फॉर्मूला आ जाएगा। अब अगर formula I dl by r square आता तो इसके बाद तो मैं इसको सॉल्व नहीं कर सकता। अब मैं क्या करूंगा, छोटी सी मैग्नेटिक फील्ड आ गई है तो टोटल मैग्नेटिक फील्ड निकालने के लिए मैं करूंगा इंटीग्रेशन। तो इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स, दोनों साइड्स पे मुझे करना है इंटीग्रेशन। तो जो छोटी सी मैग्नेटिक फील्ड है इसका अगर मैं इंटीग्रेशन करूं तो mu naught upon four pi I by r square, है ना, ये सब तो कांस्टेंट है, mu naught four pi I r square ये सब तो कांस्टेंट है ना, लेकिन जो डीएल है वो कांस्टेंट नहीं है। अब डीबी का इंटीग्रेशन आ जाएगा total magnetic field mu naught of I upon में फोर पाई आर स्क्वायर, और ये जो डीएल है ये एक पूरे सर्कल का एक छोटा सा टुकड़ा है। तो ऐसे सारे DL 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 अगर मैं ऐड कर दूंगा, सारे डीएल डीएल ऐड कर दूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, ये सारे डीएल डीएल ऐड करके मुझे मिल जाएगा सरकमफ्रेंस, और सरकमफ्रेंस कितना है, टू पाई आर. अगेन मैंने कहा था ये वाला हिस्सा आपको वो ऐसा नहीं है एक्चुअली, ये एक्चुअली में ऐसा है बट वो इंसुलेटेड वायर है तो आपको समझ नहीं आता तो ऐसे बनाते हैं हम लोग, है ना, तो उसको मत टेंशन में लेना। तो पूरे सर्कल को टू पाई आर हमारा आंसर आ जाएगा।
पाई से पाई कैंसिल, आर से आर कैंसिल और टू से फोर कैंसिल, तो म्यू नॉट आई अपॉन में टू आर हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगी इसके सेंटर पे। डायरेक्शन मैंने आपको बता दी है, ऑल दो डायरेक्शन के लिए अभी हम आगे रूल भी पढ़ेंगे, बट डायरेक्शन मैंने आपको बता दी है कि क्लॉकवाइज जा रहा हूं तो इनवर्ड होगी, एंटी क्लॉकवाइज जा रहा हूं तो आउटवर्ड होगी एट सेंटर। अच्छा, अब ये कब है? जब हमारे पास सर्कुलर लूप में कितने टर्न्स हो, एक टर्न हो। हमने अभी कोई टर्न तो माना नहीं है, बट अगर इसके अंदर एन नंबर ऑफ टर्न्स होंगे, मतलब कि एक टर्न आया, दो, तीन, चार, पांच और ऐसे करके गई, तो अगर इस सर्कुलर लूप में एन नंबर ऑफ टर्न्स हैं फॉर एन टर्न्स, तो जो मैग्नेटिक फील्ड है वो हमारे पास हो जाएगी mu naught N I upon में टू आर। तो बस ऑब्वियस सी बात है एन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, बिकॉज सबकी मैग्नेटिक फील्ड सेंटर पे एड ऑन होगी। तो एक सर्कुलर लूप के लिए जो सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड होती है उसका फॉर्मूला हमने डिराइव कर लिया है, और फॉर्मूला क्या आया है, mu naught N I upon में टू आर. यहाँ पे म्यू नॉट क्या है आपको पता है, परमिएबिलिटी है, वैल्यू है फोर पाई इंटू में टेन की पावर माइनस सेवन, क्योंकि mu naught upon four pi की वैल्यू टेन की पावर माइनस सेवन है। आई है करंट और आर है इसका रेडियस। डन है। अब बड़ा ही इंटरेस्टिंग और इस चैप्टर की सबसे अच्छी डेरिवेशन पे आने वाले हैं, क्योंकि अभी हम लोग क्या काम कर रहे थे, अभी हमने सर्कुलर लूप के सेंटर पे काम किया, अब हमें उसी सर्कुलर लूप के सेंटर पे नहीं एक्सिस पे काम करना है। समझ गए एक्सिस का मतलब क्या है? अगर मैं आपको ऐसे बोलूं कि यहां पे अभी इमेजिन करो कि यहां पे एक सर्कुलर लूप है, ये रहा, ये सर्कुलर लूप है, इमेजिन करो, ठीक है। तो अभी हमने उसके सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड निकाली है, अब हम उसके एक्सियल पॉइंट पे यानी उसके सेंटर से ही लेकिन बाहर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड निकालना चाहते हैं। डायग्राम सबसे इंपॉर्टेंट है। तो ये मेरा एक सर्कुलर लूप है, ये मेरा एक सर्कुलर लूप है। अब हम सर्कुलर लूप को साइड से देख रहे हैं, ठीक है ना। और इस सर्कुलर लूप में भी अगेन, इस सर्कुलर लूप में भी करंट जा रहा है, ऑब्वियस सी बात है, तभी तो मैग्नेटिक फील्ड पैदा करेगा। तो यहां से करंट गया और यहां से करंट आ गया। तो अब हम इस सर्कुलर लूप को कहां से देख रहे हैं भैया, साइड से देख रहे हैं। तो अभी हमने थोड़ी देर पहले मैग्नेटिक फील्ड निकाली इसके सेंटर पे, इसके सेंटर पे, इसके ओ नाम के सेंटर पे निकाली, है ना, जिसका रेडियस, जिसका रेडियस हमारे पास, जिसका रेडियस हमारे पास आर था। अब हमें क्या करना है, अब हमें मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है इसके एक्सियल पॉइंट पे। एक्सियल का मतलब है सर्कुलर लूप के सेंटर ये था, अब हमें यहां पे एक्सियल पॉइंट पे इसके लिए मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है, जो कि लेट अस से इससे ए डिस्टेंस की दूरी पे है, ठीक है ना। कंसिडरेशन में हम वो डिस्टेंस लिख देंगे। अब मैं क्या करने वाला हूं, अगर मुझे इस पी पॉइंट पे मान लो मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है तो कैसे निकालूंगा इस पी पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड? तो सबसे पहले अगेन मैं सर्कुलर लूप के एक छोटा सा ऊपर टुकड़ा करने वाला हूं और वो छोटा सा टुकड़ा मेरे पास है लेट से डीएल, ठीक है। अब क्या ऐसा कहना ठीक है कि डीएल की डायरेक्शन इनवर्ड होगी, क्यों? सर्कुलर लूप में करंट जा रहा है ऐसे, और जहां करंट जाता है डीएल वहीं होता है, तो ऊपर वाला डीएल ऐसे अंदर की तरफ जा रहा है, तो डीएल हो गया अंदर, है ना, है ना, है ना। और इस डीएल का इस पी पॉइंट से जो डिस्टेंस है वो ये रहा। इतनी मैथ्स आती है, अगर ये आर है ये ए है तो ये हो जाएगा under root R square plus A square Pythagoras के हिसाब से। अब अगर मैथ्स लगाओ, क्रॉस प्रोडक्ट लगाओ, तो ये जो डीएल है वो अंदर की तरफ है और ये जो है हमारे पास जो पोजीशन है वो है R square plus A square. अब मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला क्या है? मैग्नेटिक फील्ड का formula DL cross R, DL cross R, DL cross R. ऐसा करने से जो मैग्नेटिक फील्ड मुझे मिलेगी वो नीचे के डायरेक्शन में मिल जाएगी। ये डीएल है, ये आर है, डीएल क्रॉस आर। फिर से कह रहा हूं क्रॉस प्रोडक्ट के डायरेक्शन में कमजोर हो तो अभी जाओ और लेक्चर देख लो बेटा, वरना आगे जाके और प्रॉब्लम आने वाली है, क्योंकि इस चैप्टर में बहुत बार हम लोग क्रॉस प्रोडक्ट लगाने वाले हैं। अब ये जो डीएल है इसके लिए magnetic field DL cross R करके ऐसे है, परपेंडिकुलर है, प्लेन में समझना होगा आपको, थ्री डी डायग्राम को टू डी प्लेन में बनाना पड़ रहा है तो समझना होगा। अब यहां पे डीएल है, ये डीएल है, ये वाला डीएल कहां होगा? बाहर होगा। क्यों? करंट जा रहा है तो ऊपर वाला डीएल अंदर है, नीचे वाला डीएल बाहर है। अब अगर ये वाला डीएल बाहर है और ये वाला आर ऐसे है तो फिर से DL cross R, DL cross R, इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगी वो ऊपर की तरफ आ जाएगी, इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगी वो कुछ इस डायरेक्शन में आ जाएगी। अब ऐसे इसके हर एक डीएल के लिए होगा, हम सारे डीएल के लिए तो नहीं करेंगे, दो के लिए भी क्यों किया? बिकॉज एक बात समझानी है, काम एक ही बहुत था, दो के लिए क्यों किया है? बात समझाना है। क्या समझाना है वो देखें। अगेन ये भी हमारे पास R square plus A square होगा। अब क्योंकि ये एक छोटी सी मैग्नेटिक फील्ड है इस एलिमेंट की और ये इस एलिमेंट की छोटी सी मैग्नेटिक फील्ड है, अब लेट कर लेते हैं कि ये वाला जो एंगल है वो अल्फा है। डायग्राम सबसे इंपॉर्टेंट है, इतने डिटेल में नहीं समझाएगा कोई आपको। ये वाला एंगल जो है वो अल्फा है। अब अगर ये एंगल अल्फा है तो हम इस वाले डीबी के दो टुकड़े कर दे रहे हैं, एक ये वाला टुकड़ा कर रहे हैं और एक ये वाला टुकड़ा कर रहे हैं, ठीक है जी, ये टुकड़ा हो गया और ये टुकड़ा हो गया। अब अगर ये वाला एंगल अल्फा है, देखो ये वाला एंगल अल्फा है तो ये वाला एंगल 90 है, यस, ये वाला एंगल भी 90 है, यस। आज ही बात की कि मैग्नेटिक फील्ड हमेशा आर से 90 पे होगी।
तो अगर ये वाला एंगल 90 है, ये वाला एंगल 90 है और ये एंगल कॉमन है, तो अगर ये अल्फा है तो ये वाला एंगल भी अल्फा हो जाएगा। भाई साहब बेसिक मैथ्स है, बहुत प्यारी मैथ्स है। और अगर ये अल्फा है तो ये वाला कंपोनेंट हो जाएगा डीबी कॉस अल्फा और ये हो जाएगा हमारे पास डीबी साइन अल्फा, क्योंकि थीटा के साथ वाला अल्फा के साथ वाला कॉस होता है। बिल्कुल ऐसे ही इतने कॉमन सेंस आपके अंदर है, अगर ये एंगल अल्फा होगा तो ये भी अल्फा होगा। और अगर मैं नीचे वाले के टुकड़े कर दूं तो इसका एक टुकड़ा यहां आ गया, एक टुकड़ा यहां आ गया। अब अगर ये वाला एंगल अल्फा है तो ऑब्वियसली बात है ये वाला एंगल भी अल्फा होगा, और अगर ये अल्फा होगा तो ये आ जाएगा डीबी कॉस अल्फा और ये वाला आ जाएगा डीबी साइन अल्फा। अब आपको समझ में आएगा कि हमने दो डीएल क्यों बनाए, क्योंकि अगर आप इस डायग्राम को ध्यान से देखो तो सारे के सारे डीएल के साइन कंपोनेंट इधर आएंगे और वो ऐड हो जाएंगे, लेकिन कॉस कॉस को कैंसिल करेगा हर एक कंपोनेंट के। मान लो सर्कुलर लूप है तो ये जो दो अपोजिट डीएल होंगे इनके साइन ऐड हो जाएंगे और कॉस सब्ट्रैक्ट कैंसिल। इधर वाले दो डीएल होंगे उनके साथ भी होगा, उधर इधर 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 इधर। द पॉइंट इज हर ऑपोजिट डीएल अपने कॉस वाले कंपोनेंट्स को कैंसिल कर देगा और साइन वालों को ऐड। बताओ इतनी देर कौन लगाएगा डेरिवेशन में बेटा, वही वन शॉट के अंदर, ठीक है ना, ध्यान रखो। चलो इसीलिए कहता हूं बेटा प्यारे प्यारे लाइक किया करो और कमेंट सेक्शन पे लिखा करो कैसा लगा वन शॉट, क्योंकि आपके ये लाइक और कमेंट ही हमारे लिए मोटिवेशन है। चलो आओ अब हम लोग क्या करने वाले हैं, कंसिडरेशन लिख लेंगे पहले अगर लिखनी है तो। Let us take a circular loop of radius छोटा r carrying current I. We can observe that sine component of magnetic field will add up whereas cos components will cancel out. Hence, hence अब अगर मुझे टोटल मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है तो कैसे निकालूंगा? देखो पहली बात तो जो टोटल मैग्नेटिक फील्ड होगी अब वो डीबी का इंटीग्रेशन नहीं होगा, अब वो डीबी के साइन अल्फा का इंटीग्रेशन होगा। ये बात समझनी है आपको, ठीक है ना। अब अगर ऐसा है तो डीबी मेरे लिए क्या है, mu naught I dl sine theta by four pi r square, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। ये आर डिस्टेंस वाला आर है, या वाला आर नहीं, मैं भी बताऊंगा। अगर आप कंफ्यूज हो रहे हो तो मैं इसको आर नॉट का स्क्वायर लिख देता हूं अभी। ये मैंने डीबी की जगह लिखा है, साथ में साइन अल्फा तो आएगा ही। अब ये फॉर्मूला तो आप बायोट सावर्ट लॉ समझते हो। अब मेन चीज आ रही है भाई, इसमें से क्या क्या कांस्टेंट है, म्यू नॉट कांस्टेंट है, आई कांस्टेंट है। आओ साइन थीटा की बात करते हैं। डीएल इधर था, आर स्क्वायर ए स्क्वायर यानी ये वाला आर जो हमारे लिए है वो इधर है, एंगल कितना 90। कोई भी डीएल ले लो, कोई भी आर ले लो, कोई भी डीएल ले लो, कोई भी आर ले लो, एंगल कितना रहेगा 90। तो साइन थीटा तो 90 हो गया, हट गया, ठीक है। या इसको मैं साइन 90 लेके बाहर ले आता हूं।
तो अब बाहर और कौन आ गया बोलो, फोर पाई, लेकिन ये जो आर नॉट होता है वो होता है डीएल और इस पॉइंट के बीच का डिस्टेंस, जो कि क्या है, R square plus A square का whole square, R square plus A square under root इसका होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये बाहर आ गया, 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 ये बाहर आ गया। अब अंदर कौन बचता है, अंदर बच जाता है हमारे पास कौन, डीएल, और साथ में बच जाता है साइन अल्फा। अब क्या साइन अल्फा कांस्टेंट है, आओ इसके बारे में बात कर लेते हैं। पहले एक साइन को निपटाते हैं, तो साइन 90 हो गया वन, तो ये आ गया म्यू नॉट आई अपॉन में फोर पाई, क्या स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा, हाँ, तो R square plus A square हो जाएगा, ठीक है। अब साइन अल्फा, ये अभी फिलहाल जो एंगल बन रहा है वो तो कांस्टेंट है, तो साइन अल्फा को भी बाहर ले लेते हैं, पहले क्यों नहीं लिया ताकि कंफ्यूजन ना हो। अंदर क्या बच गया, अब डीएल बच गया। अब डीएल क्या है, डीएल क्या है, छोटा सा टुकड़ा, सारे डीएल को इंटीग्रेट कर दूंगा तो अगेन मुझे क्या मिल जाएगा, टू पाई आर। तो यहां पे मेरे पास मैग्नेटिक फील्ड आ चुकी है म्यू नॉट आई, कौन कौन बाहर आ चुका है, mu naught I four pi, four pi R square plus A square. अब ध्यान सुनना, साइन अल्फा, साइन क्या होता है, perpendicular upon base. Sine alpha, अगर ये एंगल अल्फा है तो परपेंडिकुलर कौन है, आर है, परपेंडिकुलर कौन है, आर है, अपॉन में base, perpendicular sorry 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 perpendicular upon में hypotenuse, sorry perpendicular upon hypotenuse, perpendicular upon base तो tan थीटा होता है, तो perpendicular upon hypotenuse, hypotenuse बोले तो R square plus A square. ये हमने किसकी जगह रखा है भैया, ये हमने रखा है साइन अल्फा की जगह। किसकी जगह, साइन अल्फा की जगह। अब dl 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 कर दूंगा तो क्या मिल जाएगा, टू पाई आर। बेटा कई बच्चों को लग रहा होगा इतना धीरे क्यों, बेटा ये डेरिवेशन ही ऐसे है बच्चों, मान जाओ, ये मत समझना कि सर धीरे पढ़ाते हैं, पिछले वन शॉट देख लो, लेकिन इस चैप्टर में डेरिवेशन ही इतनी खतरनाक है, अगर मैं जल्दी गया तो कंफ्यूज हो जाओगे बेटा। अब इधर देखो, म्यू नॉट आई आर तो है ही, अपॉन में four pi R square plus A square की पावर वन है और यहाँ पे हाफ है, तो R square plus A square की पावर थ्री बाई टू आ जाएगा, साथ में हमारे पास टू पाई आर तो चल ही रहा है। अब मैथ्स क्या कहती है, पाई से पाई कैंसिल, टू से टू कैंसिल, तो क्या बच गया, mu naught I R into R R square upon में two R square plus A square की पावर थ्री बाई टू। तो ये हमारे पास इतना खतरनाक वहशी दरिंदे जैसा फॉर्मूला आ चुका है, जो कि देखने में बहुत बड़ा है, बहुत अजीब है, लेकिन फॉर्मूला तो यही है। अब ये तो फॉर्मूला कब आया, अच्छा यहाँ पे आर क्या है, रेडियस ऑफ द लूप, लेकिन ए क्या है, ए है सेंटर से कितना डिस्टेंस है जहां पे आप ये पी पॉइंट पे आप मैग्नेटिक फील्ड निकालना चाहते हो, ठीक है, ध्यान रखना। अब अगर again number of turns N है, for N turns, और अभी हम बड़ी इंटरेस्टिंग चीज करने जा रहे हैं। अगर एन टर्न्स हैं तो मैग्नेटिक फील्ड कितनी हो जाएगी, mu naught N I R square upon में two R square plus A square की पावर थ्री बाई टू। ये तो समझ गए, लेकिन क्या ये फॉर्मूला सही आया? आओ चेक करें, ध्यान सुनना। मान लो मैं इसी वाले फॉर्मूले से पिछला वाला फॉर्मूला डिराइव करने जा रहा हूं। पिछला वाला फॉर्मूला मतलब सर्कुलर लूप के सेंटर पे फॉर्मूला डिराइव करने जा रहा हूं, तो यह आना चाहिए आंसर। अब अगर मैं अभी यहां हूं, ठीक है, अब धीरे धीरे यहां आ जाऊं, यहां आ जाऊं, ए कम होगा, ए कम होगा, ए कम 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 कम, यहां जैसे यहां पहुंचूंगा ए जीरो हो जाएगा। तो अगर मैं ए की जगह जीरो रख दूं तो इसका मतलब मैं यहां आ गया हूं, और अगर मैं इसका मतलब यहां आ गया हूं तो यह वाला फॉर्मूला आना चाहिए। आओ चेक करते हैं। अगर, अगर ए की वैल्यू जीरो हो गई तो इसका मतलब है कि हम कहां आ गए हैं, at centre of loop, at centre of loop आ गए। अगर ए की वैल्यू जीरो हो गई है तो, तो अगर ऐसा है तो यहां पे बी की जगह मैं रख दूंगा mu naught N I R square upon में ए जीरो हो चुका है तो टू आर स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू, इससे कैंसिल हो गया, आर स्क्वायर से आर क्यूब कैंसिल हो गया, एक आर बच गया, तो आ गया mu naught N I upon में टू आर। अब आप मुझे बताओ क्या यह फॉर्मूला वही आया है जो हमने पीछे डिराइव किया था? तो आंसर है एग्जैक्टली सेम आया है। इसका मतलब है, और कब कितने, शायद दो या तीन बार बोर्ड के पेपर में और भैया प्री बोर्ड्स में और स्कूल के पेपर में तो बहुत बार आ चुका है कि सबसे पहले एक्सियल पॉइंट के लिए मैग्नेटिक फील्ड निकालो और उससे एक्सियल पॉइंट की मदद से एट सेंटर मैग्नेटिक फील्ड निकालो। तो पहले ये डेरिवेशन करनी है, फिर बोलना है अगर हम यहां पे खत्म हो गए थे डेरिवेशन ना, फिर बोला है अगर सेंटर पे भी निकालो तो ए जीरो हो जाएगा और ए जीरो हो जाएगा तो ये फॉर्मूला आ जाएगा। समझ गए? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं, दोनों के दोनों बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूले और एग्जाम में बहुत आते हैं। अब ये वाला टॉपिक बहुत आसान है। हमें बोला गया है कि एक सर्कुलर लूप के मैग, ले मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन कैसे निकालते हैं। तो अगेन दो तरीके हैं। राइट हैंड थंब रूल मैंने आपको सिखा दिया है कि अगर आपके पास एक सर्कुलर लूप है तो जहां उसमें करंट जा रहा है वहां फिंगर रैप करो, अंगूठा आ जाएगा, तो अंगूठा क्रॉस डायरेक्शन में आ गया तो ये मैग्नेटिक फील्ड बन गई। और अगर करंट जा रहा है एंटी क्लॉकवाइज तो आपको अपनी फिंगर्स ऐसे रैप करनी है, यहां पे मैग्नेटिक फील्ड डॉट मतलब आउटवर्ड हो जाएगी। आप चाहो तो रूल लिख भी सकते हो, अंग्रेजी में लिख लो, लिखना है तो। If we wrap the fingers of right hand in the direction of current, then the thumb will point in the direction of magnetic field at the center. Simple है। क्लॉक रूल और थंब रूल से कुछ आंसर नहीं बदलने वाला। देखो क्लॉक रूल कहता है कि अगर एक लूप में करंट क्लॉकवाइज आ रहा है, क्लॉकवाइज, तो वहाँ पे आपके तरफ जो फेस है वहाँ पे साउथ पोल बनेगा। देखो बात एक ही है, अगर क्लॉकवाइज आ रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड जो है वो क्रॉस में है, अंदर है, और आपको सबको पता है मैग्नेट के अंदर मैग्नेटिक फील्ड साउथ से नॉर्थ होती है, तो आपकी तरफ जो फेस बनेगा वो साउथ है और पीछे की तरफ जो बनेगा वो नॉर्थ है। ऑब्वियस बात है हम इसको यूज करने वाले हैं, इसको नहीं। बट अगर मैं इसका उल्टा चलाऊं कि अगर करंट जा रहा है एंटी क्लॉकवाइज तो जो आपके तरफ फेस है वहाँ पे नॉर्थ बनेगा, यानी पीछे साउथ बनेगा, और अंदर मैग्नेटिक फील्ड चलती है साउथ से नॉर्थ, यानी कि बाहर की तरफ आएगी। तो चाहे ऐसे बात कर लो चाहे ऐसे, आंसर सेम मिलेगा। बाकी मुझे लगता है ये ऊपर वाला आप ज्यादा इस्तेमाल करने वाले हो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन निकालने के लिए। कोई रूल की डेफिनेशन नहीं पूछ रहा आपसे, कम ऑन यार आप बहुत बड़े हो गए हो, बट हाँ आपसे डायरेक्शन भले ही पूछ लेंगे, रूल की परिभाषा नहीं पूछेंगे। चलो अगेन जैसे गॉस लॉ आया था, अब आने वाला है एम्पियर्स सर्किटल लॉ, बिल्कुल उसके पहचान देगा और पढ़ते हैं इसको बेटा, लेकिन पहले पीछे वाला रिवाइज करते चलना। आओ आगे बढ़े। अब ये कैसे आपको गॉस लॉ की याद दिलाएगा, आओ जरा समझते हैं। गॉस थ्योरम में क्या बोला गया था? गॉस थ्योरम में बोला गया था, अगर हम गॉस थ्योरम रिवाइज करें, कि भाई जो E डॉट डी एस होता है ये बराबर होता है क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट के। अब जैसे कि यानी कि फ्लक्स बेसिकली, अब जैसे कि डॉट डी एस का मतलब होता था सरफेस इंटीग्रल, यानी कि किसी भी चीज को जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड को इंटीग्रेट करना पूरे सरफेस पे। ऐसे ही यहाँ पे एक नया वर्ड आपको मिलेगा जो कि है लीनियर इंटीग्रल या लाइन इंटीग्रल। क्या है स्टेटमेंट, आप जरा समझिए, इसमें करेक्शन भी है। The line integral of magnetic field surrounding close loop equals to the number of times the uh, number of times the algebraic sum of currents passing through the loop producted with producted with mu naught. आसान भाषा में कहें तो जैसे वहाँ पे E dot ds Q by epsilon naught था, यहाँ पे line integral of magnetic field. अब line integral of magnetic field का मतलब है मुझे इसको ds से इंटीग्रेट नहीं करना है, मुझे इसको dl यानी कि लाइन पे इंटीग्रेट करना है। वो सरफेस के लिए था, ये एक लूप के लिए होने वाला है। तो B dot dl, B dot dl क्या बोलूँगा, line integral of magnetic field, ये बराबर होने वाला है mu naught times, mu naught times कितना करंट उस पूरे लूप के पार जा रहा है। म्यू नॉट जिस भी लूप के आसपास हम एम्पियर सर्किटल लॉ लगाएँगे, जिसको हम शॉर्ट में एसीएल भी कहते हैं, एसीएल कहता है कि अगर एक लूप है, लेट अस सपोज यहां पे एक इमेजिनरी लूप है, मान लो ये एक लूप है, अभी आप देखोगे इसका मतलब क्या। अब मान लो इसमें से यहां से एक वायर जा रही है और इसमें आई करंट है, तो मैं यहां पे आई लूंगा। अब मान लो यहां से दो वायर जा रही है जिसमें आई और आई करंट है, तो मैं यहां पे टू आई लूंगा। मान लो यहाँ पे थ्री वायर जा रही है जिसमें आई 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 है, तो मैं थ्री आई लूंगा। ऐसे ही अभी आप देखना, मान लो यहां से आई जा रहा है और ये वाली वायर वापस आ गई, तो आई जा भी रहा है और आई आ भी रहा है, तो यहां पे हम जीरो करंट लेंगे, वो अभी आप समझ जाओगे। बट द पॉइंट इज कि वहां पे नेट चार्ज का वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट टाइम्स था, यहाँ पे नेट करंट के म्यू नॉट टाइम्स है। और क्योंकि यहाँ पे भी हमें क्लोज लूप के बारे में बात करने वाले हैं, तो यहाँ पे भी हमें गोला लगा देंगे। तो इसे कैसे पढ़ेंगे दोबारा समझते हैं। इसे पढ़ेंगे, इसे पढ़ेंगे कि the linear integral of magnetic field is mu naught times the net current threading the surface. अगर ये वाली भाषा समझ में नहीं आ रही है तो मैं इसकी एक और भाषा लिख देता हूं कि the line integral the line integral of magnetic field for closed surface या loop, for closed loop is mu naught times, is mu naught times the net current, mu naught times the net current threading the surface, mu naught times the net current threading the surface, यानी कि म्यू नॉट टाइम्स कितना करंट उस सरफेस को चीरता हुआ जा रहा है, कितना उस सरफेस को, उस लूप को चीरता हुआ यानी कि उसको थ्रेड करता हुआ जा रहा है। आओ जरा इसको समझते हैं, लेकिन इससे पहले इसको प्रूफ करने वाले हैं। अब बड़ी हंसी वाली बात है, NCERT अगर आप खोलोगे तो बड़ा फनी एक चीज है कि एम्पियर सर्किटल लॉ का प्रूफ हम लोग करने वाले हैं एक स्ट्रेट वायर की मैग्नेटिक फील्ड की मदद से, और उसी स्ट्रेट वायर की मैग्नेटिक फील्ड को हम एम्पियर सर्किटल लूप से डिराइव भी करेंगे। आ, ऐसा आप पहली बार नहीं कर रहे हो, अगर आपको याद होगा तो न्यूटन जी के सेकेंड लॉ और न्यूटन जी के थर्ड लॉ की मदद से आपने law of conservation of momentum का फॉर्मूला डिराइव किया था इलेवेंथ क्लास में, और फिर law of conservation of momentum और न्यूटन जी के सेकेंड लॉ की मदद से आपने ये प्रूव किया था कि सेकेंड लॉ में ही थर्ड लॉ है। तो ऐसा चलता है, बट इसके पीछे का कारण ये भी होता है, ध्यान रखना कि एम्पियर सर्किटल लॉ का एक्चुअल प्रूफ थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, जो आप हायर क्लासेस में, हायर डिवीजन में जाके पढ़ोगे। बट अभी के लिए हम एक स्ट्रेट वायर के लिए एम्पियर सर्किटल लॉ प्रूफ करेंगे और फिर उसी लॉ की मदद से एक स्ट्रेट वायर के लिए दोबारा से वही मैग्नेटिक फील्ड निकालेंगे। तो ये बात आपको समझनी होगी, ज्यादा इस पे फोकस मत करना। ये हमारे पास एक वायर है और इस वायर के अंदर लेट से आई अमाउंट ऑफ करंट जा रहा है, आई अमाउंट ऑफ करंट जा रहा है। अब मुझे एम्पियर सर्किटल लॉ को प्रूफ करना है, तो मैं क्या करूंगा, मैं इसके आसपास एक लूप ले लूंगा। मैंने यहां पे एक लूप ले लिया। अब क्योंकि ये लूप इमेजिनरी है तो मैं डॉटेड बना रहा हूं इसको, ठीक है ना। अब <coughs> यहां पे मुझे इस पी पॉइंट पे ये छोटा सा मैंने डीएल ले लिया, ठीक है। ये डीएल का मतलब है जो एम्पियर्स लूप है, ये जो मैंने इमेजिनरी लूप लिया है, इसके ऊपर मैं एम्पियर सर्किटल लॉ लगाना चाहता हूं। तो यहां पे वायर है और ये जो पॉइंट है इससे वो लेट से छोटा आर डिस्टेंस दूर है। तो इसका प्रूफ कैसे करेंगे भाई, देखो ध्यान से। हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग बी डॉट डीएल निकालने वाले हैं और बी डॉट डीएल को सॉल्व करने के बाद अगर वो म्यू नॉट आई आ गया तो हमारा काम हो जाएगा। अब यहां पे बी डॉट डॉट का मतलब यहां पे क्या, ऑब्वियस सी बात है डॉट प्रोडक्ट है। तो यहां पे मैं क्या करूंगा, बी डीएल कॉस थीटा का इंटीग्रेशन कर दूंगा। अब इसमें से बी बाहर आ जाएगा, अब अंदर क्या बच जाएगा आप जरा समझे, पहले थीटा समझते हैं। ये डीएल जो है वो इस लूप का लेंथ एलिमेंट है। अब अगर ये लूप मान लो क्लॉकवाइज है, जैसे अगर मान लो करंट ऐसे जा रहा है तो राइट हैंड राइट हैंड के हिसाब से फिंगर ऐसे रैप होंगी, तो अंदर मैग्नेटिक फील्ड है और वही डीएल। ऑब्वियस बात है डीएल तो मैं ऐसे भी ले सकता हूं चाहे मैं ऐसे भी ले सकता हूं, बिकॉज ये लूप का डीएल है यानी कि लेंथ एलिमेंट है, तो लेंथ ऐसे भी जा सकती है ऐसे भी जा सकती है। तो अभी के लिए ये वायर है और मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है, तो डीएल भी उधर है और मैग्नेटिक फील्ड भी उधर है। कैसे, एक वायर के लिए मैग्नेटिक फील्ड भी उधर है और डीएल भी उधर ही घूम रहा है। किसी भी पॉइंट पे देख लो मैग्नेटिक फील्ड भी इधर होगी, डीएल भी इधर घूम रहा होगा। द पॉइंट इज कि जो मैग्नेटिक फील्ड और डीएल है उसके बीच में हमेशा जो एंगल बनेगा वो जीरो डिग्री बनेगा। तो यहां पे आ जाएगा डीएल कॉस जीरो, कॉस जीरो कितना होता है भैया, वन होता है। अब जो एक स्ट्रेट वायर होती है उसके लिए हमने अभी तक तो मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला डिराइव नहीं किया जो कि हम करेंगे, लेकिन यहां पे हम उसको यूज करने वाले हैं और वह mu naught I upon two pi R. अभी हम इसको प्रूफ करेंगे एसीएल की मदद से, वो मैं बता रहा हूं गड़बड़ है, बट एक्चुअली इसको किसी और तरीके से भी प्रूफ किया जाता है। अब अंदर क्या बच गया, डीएल। अब क्योंकि हमारे पास डीएल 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 को अगर मैं इंटीग्रेट कर दूंगा, डीएल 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 इंटीग्रेट कर दूंगा तो ये पूरा गोला आ जाएगा, और ये पूरा गोला किसके बराबर है, तो आंसर है टू पाई आर के बराबर है। तो टू पाई आर से टू पाई आर कैंसिल हो गया, आप समझ सकते हो ये किसके बराबर आ गया भैया, म्यू नॉट आई के। तो बी डॉट डीएल अगर म्यू नॉट आई के बराबर है तो हमने यहाँ पे एम्पियर्स सर्किटल लॉ को प्रूफ कर दिया है, लेकिन हमने उसको प्रूफ किया है using a straight wire, but actually में स्ट्रेट वायर का फॉर्मूला हमने अभी तक डिराइव नहीं किया है, और वो हम एम्पियर सर्किटल लॉ की एप्लीकेशन में, हमारी पहली एप्लीकेशन ही यही है कि हम एक स्ट्रेट वायर के लिए मैग्नेटिक फील्ड निकालने वाले हैं। बट आप इसके ऊपर बुरा मत सोचना कि ये मत कहना कि फिजिक्स भी ऐसे करने लग गई अब, नहीं नहीं नहीं, इसका एक्चुअली किसी और तरीके से बड़े होकर फॉर्मूला डिराइव करेंगे। चलो अब फिर से हमें स्ट्रेट वायर का, लेकिन इस बार हमें स्ट्रेट वायर का फॉर्मूला डिराइव करना है ना, है ना, है ना, और यूज करना है कौन सा लॉ, एम्पियर सर्किटल लॉ। मान लेते हैं करंट ऊपर जा रहा है, अगेन सेम आई करंट है, और अगेन मान लेते हैं कि यहां पे ये हमारे पास एक इमेजिनरी लूप हो गया जो इसके आसपास हमारी मदद करेगा कि हम एम्पियर सर्किटल लॉ लगा लें, है ना। अगर मुझे इस पी पॉइंट पे इसके लिए मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है पी पॉइंट पे, तो ये आर रेडियस हो गया, ठीक है ना, या डिस्टेंस हो गया। तो यहां पे मैंने कहीं पे भी एक छोटा सा डीएल ले लिया जैसे कि पहले लिया था। अगेन कंसिडरेशन आप चाहो तो लिख सकते हो, कंसिडरेशन लिख सकते हो। Let us take a straight wire carrying current I in upward direction and taking, taking circular Ampere's loop of radius छोटा r, where dl is the length element of the loop, imaginary loop, ठीक है ना। चलो आओ, अगर ऐसा है तो अब according to Ampere circuital law, Ampere circuital law के हिसाब से B dot dl is equal to mu naught times the net current threading the surface. अब B dot dl की जगह मैं लिख सकता हूं B dl cos theta mu naught times, अब इस पूरे लूप को करंट कितनी बार चीर रहा है, तो आंसर है आई बार ही चीर रहा है, तो आई की जगह तो आई ही आएगा। और यहां पे कॉस थीटा में थीटा की जगह हमें क्या ले लेना होगा, जीरो डिग्री। सेम रीजन आपको पता है, क्या सेम रीजन है भाई, क्योंकि इधर अगर डीएल है तो इसके लिए मैग्नेटिक फील्ड भी इधर ही होगी। कॉस जीरो हो जाएगा वन, बी बाहर आ जाएगा, अंदर बच जाएगा डीएल, अंदर बच जाएगा डीएल। अब अगर मैं dl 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 integrate करूंगा तो अगेन मुझे वही मिलेगा और वो है टू पाई आर। तो यहां से अगर मुझे मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है तो बच्चों मुबारक हो, म्यू नॉट आई अपॉन में टू पाई आर आ गया, जो कि पीछे अभी हमने यूज भी किया था। मुझे पता है फनी, देखो मैंने आपको पहले ही बता दिया ना, फनी लगेगा थोड़ा सा आपको, बट ये एक्चुअली में फनी नहीं है क्योंकि हम उसको किसी और तरीके से बड़े होकर डिराइव करेंगे, बट अभी के लिए ये। हाँ, अब बहुत मिलता जुलता फॉर्मूला एक स्ट्रेट वायर और सर्कुलर लूप के सेंटर पे जो पीछे हमने निकाला, सर्कुलर लूप के सेंटर पे फॉर्मूला आया था म्यू नॉट आई अपॉन में टू आर, लेकिन एक वायर के लिए डिवाइड में पाई भी आता है, ये बात ध्यान रखना, गलती मत कर देना। डन हो गया, डन हो गया। चलिए अब यहां पे मुझे लगता है अगेन ये एक बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है इस चैप्टर में। सबसे ज्यादा डेरिवेशन जो पास्ट हिस्ट्री में अगर मैं देखूं आई है तो सबसे ज्यादा आई है पैरेलल वायर्स में, जो कि अभी हम आगे पढ़ेंगे। सेकंड सबसे ज्यादा डेरिवेशन आई है टॉर्क ऑन अ लूप, और थर्ड सबसे ज्यादा डेरिवेशन एक सोलेनॉइड की ही आई है। तो यहां पे हम magnetic field of a solenoid को ड्रॉ भी करेंगे और मैग्नेटिक फील्ड को कैलकुलेट भी करेंगे, ठीक है। आप सबने टेंथ क्लास में भी एक सोलेनॉइड के लिए मैग्नेटिक फील्ड को ड्रॉ किया है और आप सब जानते हो कि एक सोलेनॉइड की मैग्नेटिक फील्ड एक बार मैग्नेट जैसी होती है, लेकिन अगर आप भूल गए हो तो मैं आपके लिए यहां पे ड्रॉ कर देता हूं, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं, ठीक है। तो यहां पे एक सोलेनॉइड के लिए मैग्नेटिक फील्ड को ड्रॉ करते हैं, ठीक है। तो ये मेरे पास एक सोलेनॉइड है, एक सोलेनॉइड इंसुलेटेड वायर का बना रहता है। ये मेरे पास एक सोलेनॉइड है जिसमें यहां से करंट जा रहा है, यहां पे कोई सोर्स लगा होगा और घूम घूम के यहां से वापस आ रहा है, ठीक है ना। अब एक सोलेनॉइड के लिए मैग्नेटिक फील्ड कैसे जाती है? अगर ये वाला टर्मिनल मैंने ऑब्वियसली बात है पॉजिटिव से कनेक्ट किया होगा तभी करंट यहां से घूम के यहां नेगेटिव आया। टेंथ में पढ़ा हुआ है, जहां पे पॉजिटिव कनेक्ट करते हैं, जहां पे पॉजिटिव कनेक्ट करते हैं वहां पे साउथ पोल बनता है, और जहां पे नेगेटिव कनेक्ट करते हैं वहां पे नॉर्थ पोल बनता है। रीजन ही पता होगा, बिकॉज इसमें जो जिसमें जो करंट जा रहा है वो ऐसे जा रहा है, तो राइट हैंड के हिसाब से मैग्नेटिक फील्ड ऐसे होगी, तो ये साउथ है, ये नॉर्थ है, और अंदर मैग्नेटिक फील्ड साउथ से नॉर्थ जाती है। अब जो अंदर मैग्नेटिक फील्ड होती है वो तो यूनिफॉर्म रहती है, स्ट्रेट वायर टाइप्स रहती है। कैसे देखो आप, यहां से मैग्नेटिक फील्ड जाती है साउथ से नॉर्थ, लेकिन जो बाहर वाली मैग्नेटिक फील्ड होती है वो हमारे को पता होना चाहिए कि वो घूम जाती है ना। बाहर वाली जो मैग्नेटिक फील्ड होती है वो घूमती है, अंदर वाली मैग्नेटिक फील्ड कुछ ऐसे जाती है, आओ बनाएंगे बाहर की भी, है ना, और बाहर वाली मैग्नेटिक फील्ड कुछ ऐसे जाती है। अब जो बाहर वाली मैग्नेटिक फील्ड है वो तो साउथ से नॉर्थ जाएगी, बाहर वाली जो मैग्नेटिक फील्ड है वो तो साउथ से नॉर्थ जाएगी, बाहर वाली जो मैग्नेटिक फील्ड है, सॉरी नॉर्थ से साउथ, नॉर्थ से साउथ, नॉर्थ से साउथ, नॉर्थ से साउथ, और अंदर वाली जो मैग्नेटिक फील्ड है वो जाएगी साउथ से नॉर्थ, है ना। एक मैग्नेट के लिए मैग्नेटिक फील्ड इनसाइड जाती है साउथ से नॉर्थ और बाहर जाती है नॉर्थ से साउथ। तो एरो बनाना बहुत जरूरी है। तो यहां से देखो अंदर जा रही है साउथ से नॉर्थ, साउथ से नॉर्थ, और बाहर जा रही है नॉर्थ से साउथ, नॉर्थ से साउथ, नॉर्थ से साउथ, नॉर्थ से साउथ, ठीक है जी। तो कुछ इस प्रकार से सोलेनॉइड एक मैग्नेटिक फील्ड बनाता है। अब कमेंट सेक्शन पे या चलो मन में सोच के बताओ, एक सोलेनॉइड की मैग्नेटिक फील्ड यूनिफॉर्म कहां पे होती है? यानी जो मैग्नेटिक फील्ड है फॉर सोलेनॉइड, ये यूनिफॉर्म इनसाइड दी सोलेनॉइड है या आउटसाइड भी यूनिफॉर्म है? तो यूनिफॉर्म का मतलब आपको पता है हर जगह बराबर। अब अगर आप सोलेनॉइड के अंदर का डायग्राम सिर्फ देखें तो आप देख पाओगे कि जो मैग्नेटिक फील्ड है वो सिर्फ अंदर वाले हिस्से पे यूनिफॉर्म है, लेकिन बाहर वाले हिस्से पे इसके बीच का डिस्टेंस अलग अलग है, जिसकी वजह से नॉन यूनिफॉर्म हो जाएगी, जस्ट लाइक इलेक्ट्रिक फील्ड। तो हम लोगों को जो मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेट करनी है, magnetic field of straight solenoid, वो सिर्फ कहां कैलकुलेट करनी है? Inside the solenoid. Inside the solenoid. हमें पूरे सोलेनॉइड की टोटल मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेट नहीं करनी है, हमें सिर्फ कैलकुलेट करनी है अंदर वाले, क्योंकि वो यूनिफॉर्म है। तो ये डायग्राम तो मैंने आपको समझाने के लिए बनाया, बट जो डायग्राम हमारे डेरिवेशन में हेल्प करेगा वो ये है भैया, क्योंकि हमें सिर्फ काम करना है इनसाइड द सोलेनॉइड, इनसाइड। तो ये मेरे पास एक सोलेनॉइड है, जिसमें अगेन यहां से करंट गया और यहां से आ गया, तो अगेन यहां साउथ बनेगा या नॉर्थ बनेगा। अब इसके अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड ड्रॉ होगी वो यूनिफॉर्म होगी, तो इसके अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड जाएगी वो यूनिफॉर्म जाएगी भाई, कुछ ऐसे कुछ ऐसे। तो इसके अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड जा रही है वो तो यूनिफॉर्म है। एरो बना लेते हैं, चलो आप, यूनिफॉर्मली जा रही है और यही हमें कैलकुलेट करनी है, ठीक है। अब अगर मुझे मैग्नेटिक फील्ड को कैलकुलेट करना है तो मैं क्या करूंगा, मैं यहां पे एक इमेजिनरी लूप कंसीडर करूंगा, क्योंकि अगर मुझे एम्पियर सर्किटल लॉ लगाना है तो यहां पे जैसे मैंने यहां पे एक, जैसे वहां पे गॉसियन सरफेस आपने, ऐसे यहां पे हम एम्पियर सर्किटल लूप जो है वो इमेजिन करेंगे। तो यहां जो हम एम्पियर सर्किटल लूप इमेजिन करने वाले हैं वो होने वाला है कौन सी शेप का भैया, एक रेक्टेंगल या फिर एक स्क्वायर शेप का। और इसका नामकरण भी कर दे रहे हैं हम लोग ए, आई होप आपको दिख जाए बस ये, बी, सी एंड डी, ये लूप है हमारे लिए, ठीक है। तो कंसे और इस पूरे सोलेनॉइड की जो लंबाई है वो एल है, और इस सोलेनॉइड में जो स्मॉल एन है, स्मॉल एन ये है number of turns per unit length, यानी कि इसके एक मीटर में एन टर्न्स होंगे, यानी number of turns per unit length. तो यहां पे आ गया capital N divide by L, जैसे कि हमने थर्ड चैप्टर में number of electrons per unit volume लिए थे। यहां पे छोटे एन का मतलब है नंबर ऑफ टर्न्स कितने हैं इन अ गिवन लेंथ। <coughs> चलो कंसिडरेशन लिख लेते हैं, बहुत जरूरी है। Let us take a solenoid, let us take a solenoid of length L and area of cross section capital A. If chota n is the number of turn per unit length, if chota n is the number of turns per unit length, and taking rectangular Ampere's loop, and taking rectangular Ampere's loop A, B, C, D as shown, then, then आप थोड़ा ध्यान देंगे भाई, ठीक है ना। चलो आप इस सोलेनॉइड की लंबाई हमने एल ले ली है, अब ध्यान सुनेंगे। अब ये जो हमारा स्क्वायर, ये जो हमारी रेक्टेंगल शीट है, इसके भी कुछ डायमेंशंस होंगे। तो लेट्स से ये जो डायमेंशन है वो मेरे पास एल नॉट है, और ये जो डायमेंशन है वो मेरे पास बी नॉट है, यानी इसकी लंबाई एल नॉट हो गई और चौड़ाई बी नॉट हो गई, ठीक है। अब सुनो भैया, according to Ampere circuital law, Ampere circuital law जी के हिसाब से बी डॉट डीएल पूरा क्लोज लूप जो होगा बी डॉट डीएल ये बराबर होगा म्यू नॉट टाइम्स आई के, है ना। पूरा का पूरा इस पूरे लूप के लिए जो बी डॉट डीएल होगा ये बराबर होगा म्यू नॉट आई के। अब अगर ऐसा है, क्या मैं इस पूरे लूप को, क्योंकि क्लोज्ड लूप है, क्या मैं इसके चार हिस्से कर दूं, ए से लेके बी, बी से लेके सी, सी से लेके डी और डी से लेके ए, क्योंकि एक रेक्टेंगल चार साइड से मिलके बना होता है। तो मैं क्या कर रहा हूं, मैं इसका एक टुकड़ा कर रहा हूं ए से लेके बी, बी डॉट डीएल, एक टुकड़ा कर रहा हूं बी से लेके सी, बी डॉट डीएल, एक टुकड़ा कर रहा हूं ए से लेके बी, बी से लेके सी, तो अगला हो गया सी से लेके डी, बी डॉट डीएल, और एक कर रहा हूं डी से लेके ए, बी डॉट डीएल, और ये आ गया mu naught times the total current threading the surface. अब यहां पे आप देखो मैंने क्लोज का साइन हटा दिया है, जैसे कि अगेन गॉस थ्योरम में हम करते थे, क्योंकि अब ये क्लोज नहीं है, अब यहां पे एक एक वायर के लिए बात होने वाली। आ जाओ, अब बड़ी इंपॉर्टेंट चीज आगे की डेरिवेशन, जो हमारे पास ए से लेके बी है, बी डी एल, कॉस की बात करें, अगर कॉस की बात करें, कॉस, तो कॉस क्या होगा, तो ए से लेके बी के लिए ये नीचे की तरफ है, यानी लेंथ नीचे की तरफ है। अगर मैं ऐसे जा रहा हूं, ऐसे जा रहा हूं मान लो, तो लेंथ नीचे की तरफ है और मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है, एंगल हो गया 90, एंगल हो गया 90, प्लस बी से लेके सी, बी डी एल, आओ बात करें, आओ बात करें, तो बी से लेके सी जा रहा हूं तो इधर लेंथ एलिमेंट है, इधर जा रहा हूं और यही मैग्नेटिक फील्ड है, एंगल हो गया जीरो डिग्री, एंगल हो गया जीरो डिग्री, प्लस सी से लेके डी की बात करें, अगेन सी से लेके डी ऊपर है, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है, एंगल हो गया 90, एंगल हो गया 90, सी से लेके डी के लिए एंगल हो गया 90। एंड लास्ट, ये जो बाहर वाला है डी से लेके ए, ये just outside the magnet, just outside the solenoid है, ये वाला लूप तो इनसाइड है, लेकिन ये वाला लूप कहां है, आउटसाइड है। अब अगर ये आउटसाइड है तो आउटसाइड की तो मैग्नेटिक फील्ड वैसे भी हम नहीं कैलकुलेट करने वाले, and just outside the solenoid वैसे भी magnetic field just outside the solenoid वैसे भी मैग्नेटिक फील्ड जीरो है, और हम उसमें वैसे भी इंटरेस्टेड नहीं, हम तो इनसाइड निकाल रहे हैं, तो ये तो वैसे भी जीरो ही हो गया। और यहां पे आ गया mu naught times the net current threading the surface. अब कॉस 90 और कॉस 90 तो जीरो होता है, तो बचा कौन भाई, बचा ये, यानी कि बी से लेके सी वाला सीन बच गया, बी डी एल, और कॉस जीरो अगेन वन होता है, तो यहां आ गया mu naught times the net current threading the surface. अब यहां से बी तो बाहर आ गया क्योंकि मुझे बी ही निकालना है। अब D L D L D L D L D L D L यहां से यहां तक इंटीग्रेट करूंगा तो मुझे एल नॉट लंबाई मिल जाएगी। मुझे लंबाई कितनी मिल जाएगी भैया, एल नॉट। अगर मैं इसको इंटीग्रेट करूंगा तो मेरे को जो लंबाई मिल जाएगी वो मिल जाएगी एल नॉट। बी बाहर आ गया था, D L D L D L D L D L integrate करूंगा तो ये पूरी लंबाई मिल जाएगी which is L naught, which is L naught.
अब यहां आ जाओ, बड़ा ही खतरनाक सीन आने वाला है। अब आई करंट इस सोलेनॉइड से पास हो रहा है, आई करंट इस सोलेनॉइड से पास हो रहा है, लेकिन ये सरफेस को चीर कितनी बार रहा होगा, ये समझना बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आओ जरा समझे, आपको इमेजिन कैसे करना है भैया। सबसे पहली बात तो आपको इमेजिन करना है कि ये वो एबीसीडी वाला लूप है, एबीसीडी वाला लूप है, ठीक है। अब एक सोलेनॉइड की वायर यहां से आ रही है, नीचे से आ रही है और यहां पे जा रही है चीरते हुए, फिर बाहर आ रही है, यहां से जा रही है चीरते हुए, फिर बाहर आ रही है, जा रही है चीरते हुए, फिर बाहर आ रही है, जा रही है चीरते हुए। अगर मैं इसका एक सेपरेट डायग्राम बनाऊं तो ये कैसा है, देखो बेटा, देखो इसको समझाने में ही पांच मिनट लग जाएंगे और फिर बच्चे कहते हैं कि वन शॉट बड़ा हो गया। देखो बेटा, अब जैसे ये मेरा एबीसीडी वाला लूप है, ठीक है ना, और ये मेरा सोलेनॉइड है, तो ये सोलेनॉइड आया, सोलेनॉइड आया, और जैसे वो इसके अंदर गया तो उसको चीर के बाहर आया, फिर इसके अंदर गया, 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 चीर के बाहर आया, ऐसे हो रहा है, समझ रहे हो? ये ऐसा हो रहा है, ये सोलेनॉइड इसको चीरता हुआ बाहर आ रहा है, जैसे कि हमारे स्पाइरल नोटबुक्स होती हैं और हर बार वो जो स्पाइरल है वो उस रजिस्टर को चीरता हुआ जाता है, तो इस केस में वो चीरता हुआ जा रहा है। तो अगर हर एक में करंट आए जा रहा है, आए जा रहा है, आए जा रहा है, हर एक में करंट अगर आए जा रहा है, तो जितनी बार भी ये सरफेस चीर रहा होगा उतनी बार करंट इसमें जाएगा। अब कितनी बार चीर रहा है भैया, तो आंसर है नंबर ऑफ टर्न्स का यहां पे हम लोग इस्तेमाल करेंगे। आओ जी समझते हैं, ध्यान सुनना, आई एक में है तो अगर टोटल देखा जाए तो वो कितनी बार चीर रहा है भैया, टोटल चीर रहा है, मान लो एन नंबर ऑफ टर्न्स है, इनटू में आई हो जाएगा। समझ गए? I is the net current. अगर आप यहां पे कंफ्यूज हो रहे हो तो आई नेट लिख दो, आई नेट लिख दो, आई नेट लिख दो, ये टोटल करंट होता है, ये आई नेट लिख दो, ठीक है। अब आई नेट क्या है, तो एक में जा रहा है आई, कितने नंबर ऑफ टर्न्स है एन, तो यहां से आ गया B L naught is equal to mu naught. अब मैं यहां पे क्या एन की जगह, एन की जगह छोटा N number of turns into में लेंथ लिख सकता हूं, और मुझे कितनी लेंथ के लिए नंबर ऑफ टर्न्स चाहिए, सिर्फ एल नॉट के लिए चाहिए, पूरा एल नहीं चाहिए, पूरा एल नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ ये वाले टर्न्स चाहिए जिसकी लंबाई एल नॉट है। तो यहां पे मैं इसकी जगह एन एल नॉट लिख सकता हूं, बिकॉज कैपिटल एन आ जाएगा number of turns per unit length into में लेंथ, और यहां पे आ गया आई, तो यहां पे एल नॉट से एल नॉट कैंसिल हो गया और मुबारक हो, फॉर्मूला आ जाता है म्यू नॉट एन आई। ओए होए, क्या खतरनाक, क्या प्यारी डेरिवेशन है। और यहां पे जो छोटा एन है, बहुत बार बच्चों को लगता है ये छोटा एन नंबर ऑफ टर्न्स है, नहीं, ये छोटा एन नंबर ऑफ टर्न्स नहीं है, ये छोटा N number of turns per unit length है। यानी सोलेनॉइड की magnetic field number of turns पर डिपेंड नहीं करती है, वो इस पर डिपेंड करती है कम से कम लेंथ में आपने ज्यादा से ज्यादा टर्न बनाए हो। अगर आपने कम से कम लेंथ में ज्यादा से ज्यादा टर्न बनाए होंगे तो मैग्नेटिक फील्ड जो है वो आपको ज्यादा मिलेगी फॉर अ सोलेनॉइड। समझ गए? अब ये जो magnetic field for सोलेनॉइड होती है, इसकी शेप बार मैग्नेट जैसी होती है, तो सोलेनॉइड को देखना थोड़ा सा मुश्किल है। तो आओ बार मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड को एक बार समझते हैं। और बिल्कुल ऐसे ही मैग्नेटिक फील्ड एक सोलेनॉइड की होती है, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग, यहाँ पे लगभग बराबर और यहाँ पे वीक होती है। आयरन फिलिंग से देखते हैं, आ जाओ।
और ये हमारे पास एक बार मैग्नेट है, ठीक है ना। अब बार मैग्नेट का एक हिस्सा नॉर्थ होता है और एक हिस्सा साउथ, तो इसका ये वाला हिस्सा नॉर्थ हो गया, ये वाला हिस्सा साउथ हो गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक बार मैग्नेट रख देंगे, बड़ा ही प्यारा है, और बार मैग्नेट के ऊपर यहाँ पे एक पेपर रख देंगे, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, मेरे पास यहाँ पे कुछ आयरन फिलिंग्स हैं, ठीक है, और यहाँ पे मेरे पास कहाँ गई, हाँ, यहाँ पे मेरे पास एक छन्नी है। अब मैं क्या करूंगा, इस आयरन फिलिंग को इस छन्नी पे, आयरन फिलिंग को यहाँ पे छन्नी पे गिर दूंगा। नीचे हाथ रख लेता हूं ताकि मजाक खराब ना हो पहले ही। तो यहाँ पे मैंने आयरन फिलिंग को अपने छन्नी पे घेर लिया, ठीक है। अब एक चीज देखना बड़े ध्यान से, आपको याद रखना होगा कि एक बार मैग्नेट के लिए मैग्नेटिक फील्ड कैसी थी। अब आप एक कमाल की चीज देखना, ये बात। अब अगर आप ध्यान दें, ये बड़ा ही सेटिस्फाइंग सा होता है देखने में, मुझे बड़ा पसंद है ये करना, मैं इसके पूरे दिन कर सकता हूं। अगर आप यहाँ पे नोटिस करो तो आयरन फिलिंग्स बिल्कुल उसी डायरेक्शन में चिपक रही हैं जैसे कि हमारे पास एक बार मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड होती है। देखो आप, अगर आप नोटिस करो तो ये हमारे पोल्स हो गए नॉर्थ और साउथ, जिस पे सबसे ज्यादा अट्रैक्ट हुई है। बाकी आप ये कर्व्स देख सकते हो, ये कर्व रिप्रेजेंट कर रहे हैं हमारी बिल्कुल वही मैग्नेटिक फील्ड को जैसे कि हमारी एक बार मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड होती है। तो ये हमने बार मैग्नेट के लिए किया, ठीक है। आओ अब यही काम हम एक बार मैग्नेट की बजाय एक सर्कुलर मैग्नेट से करते हैं। मुझे लगता है कि बार मैग्नेट और सर्कुलर मैग्नेट में ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं होने वाला, क्योंकि दोनों की शेप लगभग सेम होती है। शेप से मेरा कहने का मतलब एक्चुअली क्या है, देखो ये एक सर्कुलर मतलब कि एक सिलेंड्रिकल मैग्नेट है सॉरी, और ये एक बार मैग्नेट है। अब इससे क्या फ़र्क पड़ेगा, आओ ज़रा देखें। मुझे नहीं लगता है कि ज़्यादा कुछ फ़र्क पड़ना चाहिए, बट एक बार हम इस वाली मैग्नेट से करके देखें, क्योंकि इनके नॉर्थ साउथ तो एक जैसे ही है ना। आओ तो आप देख सकते हैं कि लगभग लगभग जैसा कि मैंने आपको कहा भी था, सेम ही इंपैक्ट है इसका भी, एग्जैक्टली सेम सी ही मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे भी बन रही है जैसे कि हमारी एक बार मैग्नेट में बनी थी। कोई चेंजेस नहीं, ये नॉर्थ साउथ हो गया, ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हो गई, एज सच कोई चेंज नहीं दिख रहा है मुझे तो।
ठीक है, तो अब हम बात करते हैं आगे, और आगे बात होगी motion of a charge particle in uniform magnetic field. बहुत अच्छा टॉपिक है ये मुझे लगता है कि जो फॉर्मूला अभी हम पढ़ने वाले हैं, ये फॉर्मूला, इसकी कोई डेरिवेशन नहीं पढ़नी है हमें ट्वेल्थ क्लास में। बहुत कम ऐसे फॉर्मूले हैं जो डेफिनेशन से भी नहीं आए हैं और हमें उनके डेरिवेशन भी नहीं करनी। जैसे पावर का फॉर्मूला लास्ट चैप्टर में वर्क डन अपॉन टाइम था और वी स्क्वायर बाय आर था। अब जो वर्क डन अपॉन टाइम है वो डेफिनेशन से आया है, है ना।
लेकिन वी स्क्वायर बाय आर को हमने प्रूफ किया या आई स्क्वायर आर को प्रूफ किया। ऐसी Q is equal to C V, वो डेफिनेशन से आया, लेकिन सी के बाकी सारे फॉर्मूले epsilon naught A by D हो गया या four pi R epsilon naught हो गया, ये सब हमने डिराइव किए। लेकिन ये जो फॉर्मूला है ना डेफिनेशन से है और डेरिवेशन है इसकी, बट हमें नहीं पढ़नी है ट्वेल्थ क्लास में। लेकिन पहले समझो ये टॉपिक क्या कहना चाहता है। अभी तक हम क्या पढ़ रहे थे कि हमारे पास एक कंडक्टर होगा, चाहे वो स्ट्रेट हो, चाहे वो सर्कुलर लूप हो, चाहे वो सोलेनॉइड हो, और उसके अंदर से करंट दौड़ेगा और वो क्या पैदा करेगा, मैग्नेटिक फील्ड। लेकिन अब हम इस चैप्टर के सेकेंड हाफ पे जाने वाले हैं, जहां पे हम ये पढ़ने वाले हैं कि अगर मेरे पास एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, पहले से ही एक एरिया में मैग्नेटिक फील्ड है, मान लो इस कमरे में मैग्नेटिक फील्ड है, और अगर इस कमरे में एक चार्ज भागता हुआ आया, एक चार्ज भागता हुआ आया तो उस पर फोर्स लगेगी। तो पहले समझते हैं क्यों लगेगी। तो अगर एक चार्ज भागेगा, मान लो यहां पे एक चार्ज है और वो भाग रहा है, इधर भाग रहा है, उसकी वेलोसिटी v है मान लो, तो क्या वो चार्ज अपने आसपास इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फील्ड पैदा करेगा? यस, बिकॉज चार्ज का भागना मतलब करंट ही है एक प्रकार से। तो बस वायर में नहीं भाग रहा है, अकेला भाग रहा है मान लो, तो अपने आसपास वो नॉर्मल तरीके से क्या पैदा करेगा, मैग्नेटिक फील्ड। अभी अपने आसपास मान लो क्या पैदा कर रहा है, मैग्नेटिक फील्ड। अब आगे इस कमरे में और मैग्नेटिक फील्ड प्रेजेंट है, तो जब ये चार्ज पार्टिकल अपनी खुद की मैग्नेटिक फील्ड से इसकी मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करेगा तो दोनों एक दूसरे पे फोर्स अप्लाई करेंगे, यानी कि जो मैग्नेटिक फील्ड है वो इस पे क्या अप्लाई करेगी, फोर्स। अब वो फोर्स कितनी होगी उसका फॉर्मूला पढ़ना है और उसके फॉर्मूले से बाकी सारी चीजों को जज करना है, ठीक है जी। तो फोर्स का फॉर्मूला हमारे पास क्या आता है, तो फोर्स का फॉर्मूला आता है Q V cross B, formula आता है Q V cross B। और अगर मैं इसको क्रॉस प्रोडक्ट के फॉर्म से हटाऊं तो फॉर्मूला आ जाएगा Q V B sine theta. तो फॉर्मूला आ जाएगा Q V B sine theta. Force का फॉर्मूला मेरे पास आ जाएगा Q V B sine theta. ये फोर्स कौन से फोर्स है? Force on charge particle which is moving with velocity v in uniform magnetic field. तो यहां पे Q क्या है भाई, ऑब्वियस सी बात है चार्ज ऑन पार्टिकल, जो पार्टिकल भागता हुआ आ रहा है उस पर चार्ज क्या है, अगर चार्ज जीरो है तो कोई फोर्स नहीं लगेगी। V क्या है, वेलोसिटी ऑफ चार्ज, अगर वो रेस्ट पे है, भाग ही नहीं रहा है, तो आप सबको पता है इस चैप्टर की पहली लाइन में ही पढ़ा था, चार्ज जब भागता है तभी वो मैग्नेटिक फील्ड बनाता है। अब अगर चार्ज भाग ही नहीं रहा है, उसकी वेलोसिटी ही जीरो है, तो वो कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं बनाएगा और कोई फोर्स नहीं लगेगी। और ऑब्वियस सी बात है, बी है magnetic field in surrounding, magnetic field in सराउंडिंग्स, सराउंडिंग्स में कितनी मैग्नेटिक फील्ड आपने लगाई। एंड अगेन थीटा बड़ा जरूरी, क्योंकि ये वी क्रॉस बी था, तो ये थीटा किसके बीच का एंगल है, वेलोसिटी एंड मैग्नेटिक फील्ड। तो ये थीटा है angle between, angle between velocity and magnetic field, angle between velocity and magnetic field. तो ये एंगल किसके बीच का है, वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड के बीच का एंगल है। तो ये फॉर्मूला तो हमें पढ़ना है, लेकिन इसकी कोई डेरिवेशन नहीं करनी है। तो ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। फॉर्मूला है फोर्स का क्यू वी क्रॉस बी, यानी कि Q V B sine theta. तो अगर ये क्यू वी क्रॉस बी है तो अगेन इतनी अकल आप लगा सकते हैं कि जो फोर्स होने वाली है ये परपेंडिकुलर होने वाली है वेलोसिटी के, और फोर्स जो है ये परपेंडिकुलर होने वाली है मैग्नेटिक फील्ड के भी। यानी कि जो भी फोर्स लगेगी वो वेलोसिटी के और मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर होगी। और हमने नाइन्थ क्लास में भी सीखा है और हमने इलेवेंथ में भी सीखा है कि जब भी फोर्स वेलोसिटी के परपेंडिकुलर लगती है तो वो उसकी वेलोसिटी की डायरेक्शन को चेंज कर सकती है, लेकिन उसके मैग्नीट्यूड को चेंज नहीं कर सकती है। ये भी अभी हम बात करेंगे, शो करेंगे। यानी कि एक मैग्नेटिक फील्ड एक भागते हुए चार्ज की डायरेक्शन को भले चेंज कर सकता है, लेकिन वो उसके वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड को चेंज नहीं कर सकता। यानी एक चार्ज पार्टिकल अगर मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करता भी है, मान लो जैसे भी किसी भी एंगल पे करे, करता भी है, तो मैग्नेटिक फील्ड उस पर भले ही फोर्स तो लगाएगी, लेकिन फोर्स लगाने से आप चार्ज पार्टिकल की सिर्फ डायरेक्शन चेंज कर पाओगे, क्योंकि हमेशा वो वेलोसिटी के परपेंडिकुलर फोर्स होगी। और अगर डायरेक्शन चेंज कर पाओगे सिर्फ, तो इसका मतलब है आप उसकी मैग्नीट्यूड, अगर 10 मीटर पर सेकंड से कोई चार्ज पार्टिकल एंटर किया तो आप मैग्नेटिक फील्ड लगा के उसकी वेलोसिटी को 12 नहीं कर सकते, 13 नहीं कर सकते, 8 नहीं कर सकते। आप सिर्फ क्या चेंज कर सकते हो, डायरेक्शन। और ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि अभी थोड़ी देर में आपको मैं लिखवाने भी वाला हूं। लेकिन उससे पहले तीन अलग अलग केस पढ़ेंगे कि भैया अगर एक चार्ज पार्टिकल है और उस पर फोर्स का फॉर्मूला हमें मिल गया है तो वो फोर्स हमें कितनी मिलेगी। अरे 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 अरे, तो वो फोर्स हमें कितनी मिलेगी। अब उसकी मदद से हम ये पढ़ने वाले हैं कि तीन अलग अलग केस कौन से बनेंगे। तो पहला केस है जब एक चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलली एंटर करेगा। अब इमेजिन करते हैं कि इस एरिया में ऐसे कुछ मैग्नेटिक फील्ड जा रही है, ठीक है ना, ऐसे कुछ मैग्नेटिक फील्ड जा रही है इस एरिया में, ये हमारी हो गई मैग्नेटिक फील्ड हो गई, ठीक है। अब अगर ये मैग्नेटिक फील्ड है बी, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है बी, और हमारा चार्ज पार्टिकल, ये क्यू नाम का चार्ज पार्टिकल इसमें ऐसे एंटर करता है वी वेलोसिटी से, तो ये कैसे एंटर कर गया, पैरेलली एंटर कर गया। तो जब भी कोई पैरेलली एंटर करेगा तो थीटा या तो जीरो डिग्री होगा, बिकॉज वो ऐसे भी एंटर कर सकता है, लेकिन पैरेलल का मतलब तो है कि वो ऐसे भी एंटर कर सकता है।
तो थीटा जीरो डिग्री भी हो सकता है और देखा जाए तो थीटा 180 डिग्री भी हो सकता है, ठीक है ना। अब फोर्स का फॉर्मूला हमारे पास आ चुका है QVB साइन थीटा। अब थीटा की जगह अगर मैं जीरो रखता हूं या फिर 180 रखता हूं तो साइन जीरो भी जीरो होता है और साइन 180 भी जीरो होता है। इसका मतलब है कि अगर एक charge particle uniform magnetic field में आता है पैरेलली तो उस पर कोई फोर्स नहीं लगेगी। एक प्रकार से मैग्नेटिक फील्ड के होने या ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो जैसा आया था वैसा ही जाता रहेगा, कोई उस पर चेंजेस नहीं आएंगे। तो ये वाला केस बहुत सिंपल है, लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग केस और अगेन बहुत इंपॉर्टेंट केस और अगेन जिसके ऊपर काफी सवाल आते हैं, वो वाला केस हमारे पास यहां है कि जब एक चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में एंटर तो करेगा, लेकिन कैसे एंटर करेगा? परपेंडिकुलरली एंटर करेगा। आओ जरा समझे। अब एक एरिया में मैग्नेटिक फील्ड मान लेते हैं हमारे पास कि इनवर्ड है, अभी के लिए मान लेते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड हमारे पास कहां है? इनवर्ड, इनवर्ड। तो ये हमारे पास इनवर्ड मैग्नेटिक फील्ड है। मैं इनवर्ड क्यों ले रहा हूं इस बार? पहले तो मैंने लेफ्ट से राइट ली थी, अगेन पहली बात तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बट अगर मैं इनवर्ड या आउटवर्ड लूंगा तो मैं आपको मोशन को समझा पाऊंगा। लेकिन अगर मैं ले लेता हूं लेफ्ट या राइट तो जो डायग्राम बनेगा वो इस प्रकार बनेगा कि आपको समझ नहीं आएगा, इसलिए बेस्ट है कि हम इनवर्ड या आउटवर्ड लें। तो यहां पे मैग्नेटिक फील्ड हम लोगों ने क्रॉस का मतलब है इनवर्ड ले ली है, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड ले ली है इनसाइड द पेज या कह लो इनवर्ड्स, ठीक है। अब अगर एक चार्ज पार्टिकल, अगर एक चार्ज पार्टिकल लेट से Q नाम का चार्ज पार्टिकल इसमें v वेलोसिटी से एंटर करता है, ठीक है, तो पहली बात तो इस पे फोर्स लगेगी कि नहीं लगेगी? तो आंसर है अगर ये परपेंडिकुलरली एंटर कर रहा है तो थीटा होगा 90। थीटा 90 कैसे हो गया? मैग्नेटिक फील्ड जो है वो इनवर्ड है, मैग्नेटिक फील्ड जो है वो इनवर्ड है और चार्ज पार्टिकल ऐसे एंटर करता है, तो ऑब्वियसली बात है इनके बीच में जो एंगल होगा वो 90 होगा। मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड है और ऐसे एंटर कर रहा है तो इनके बीच का जो एंगल होगा वो 90 डिग्री होगा। और 90 डिग्री में जो फोर्स का फॉर्मूला हमारे पास आएगा QVB साइन थीटा में, थीटा की जगह मैं डाल दूंगा 90, और हम सब जानते हैं कि साइन 90 पे मैक्सिमम वैल्यू होती है विच इज 1, और इसका मतलब है हमारे पास जो फोर्स आ जाएगी थीटा के रिस्पेक्ट से वो QVB जो आएगी वो मैक्सिमम होगी, वो मैक्सिमम होगी बिकॉज साइन की वैल्यू 1 मैक्सिमम हो सकती है। चलो मैक्सिमम मिनिमम छोड़ो, इतना तो समझ गए कि फोर्स तो लगेगी, और फोर्स कितनी लगेगी? QVB। फोर्स कितनी लगेगी? QVB।
अब ये जो फोर्स लगेगी ये कैसे चार्ज पार्टिकल पे लगेगी, क्या वो चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी को बढ़ाएगी, क्या उसके मैग्नीट्यूड को बढ़ाएगी, क्या डायरेक्शन को चेंज करेगी, आओ जरा समझे। अब ये तो पक्का है कि जो फोर्स लगेगी वो परपेंडिकुलर टू वेलोसिटी होगी। अब कैसे होगी आओ जरा समझे, यहां थोड़ा ध्यान देना होगा आपको। क्या ये चार्ज पार्टिकल पे मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड है? हाँ। क्या इस पे वेलोसिटी इधर है? और फोर्स का जो फॉर्मूला है वो क्या है हमारे पास? फोर्स का फॉर्मूला है हमारे पास Q V cross B, Q V cross B, ये वी है, ये बी है। तो चार्ज पार्टिकल पे फोर्स लग रही है क्यू वी क्रॉस बी। तो अगर ये वी है, ये बी है, तो V cross B, V cross B के हिसाब से फोर्स इनवर्ड आ जाएगी। अगर मैग्नेटिक फील्ड बाहर होती तो कैसे लगती? ये वी हो जाता, ये बी हो जाता, तो V cross B, V cross B। अभी के लिए मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड है और यहां से एंटर किया तो नीचे की तरफ घूम जाएगा। ऐसा करता हूं आपको थोड़ा ज्यादा समझ में आ जाए इसके लिए मैं यहां पे चार्ज पार्टिकल को यहां से एंटर, बात एक है, परपेंडिकुलर एंटर कर रहा है, यहां से करवाता हूं। ये चार्ज पार्टिकल है और ये परपेंडिकुलरली एंटर किया, इसकी वेलोसिटी है, तो ये हमारे पास हो गया मैग्नेटिक फील्ड, ये हो गई वेलोसिटी। अब अगर v क्रॉस बी करूंगा तो क्या इस पे फोर्स नीचे लग जाएगी? अकल लगाओ, यस। अब ये भाग रहा था इधर, ये इधर की तरफ v वेलोसिटी से भाग रहा है, लेकिन इस पे जो फोर्स की डायरेक्शन आई है, फोर्स की डायरेक्शन वो नीचे आ गई। और हम नाइन्थ और इलेवेंथ क्लास से पढ़ते आ रहे हैं, जब भी फोर्स वेलोसिटी के परपेंडिकुलर होती है वो ऑब्जेक्ट को सर्कुलर पाथ में घुमा देती है। इसका मतलब है भाई यहां से जो चार्ज पार्टिकल भाग रहा था उस पर फोर्स लग गई नीचे, तो वो ऐसे करके सर्कुलर पाथ में घूमने लग जाएगा। और ऑब्वियसली बात है अगर आगे मैग्नेटिक फील्ड होगी पूरे एरिया में, मान लो इस पूरे बोर्ड पे मैग्नेटिक फील्ड है, तो वो सर्कुलर पाथ में घूमना शुरू हो जाएगा और यहीं पे घूमता रहेगा, घूमता रहेगा, घूमता रहेगा। अगर पूरे बोर्ड पे मैग्नेटिक फील्ड है तो, नहीं है तो यहां से बाहर आ जाएगा, बट अभी के लिए मान रहे हैं। तो ये चार्ज पार्टिकल इसमें सर्कुलर पाथ पे घूमने लग जाएगा। क्यों? क्योंकि ये जो फोर्स है वो परपेंडिकुलर है और वो कौन सी फोर्स की तरह काम करेगी? सेंट्रिपेटल फोर्स की तरह, और इसे घुमा देगी। तो बड़ा इंटरेस्टिंग केस है। अब मैं अगर इसमें मैग्नेटिक फील्ड ऐसे बनाता तो ये ऐसे घूमता, तो वो समझ ना आता, इसलिए हमने ऐसे बनाया। तो यहां पे ये काम खत्म नहीं होता है, क्योंकि हम ये समझ गए कि जो क्योंकि जो वेलोसिटी है फोर्स उससे परपेंडिकुलर लग रही है, तो चार्ज पार्टिकल <coughs> घूमने वाला है। तो यहां पे एक लाइन लिखनी पड़ेगी कि as force is perpendicular to velocity so charge particle will move in circular path. अगर ये सर्कुलर पाथ पे घूमेगा, अगर ये सर्कुलर पाथ पे घूमेगा तो इसका कुछ रेडियस होगा, कुछ टाइम पीरियड होगा, वो सब भी हमें निकालना है, ठीक है। आओ चलो, तो अगर ऐसा है तो इसकी जो सेंट्रीपिटल फोर्स होगी, क्योंकि ये घूम रहा है, वो सेंट्रीपिटल फोर्स इसको मिलेगी मैग्नेटिक फोर्स की वजह से, जो कि यहां पे क्यूवीबी है। सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला होता है M V square by R, और मैग्नेटिक फोर्स जो इस पे लग रही है वो लग रही है क्यूवीबी। एक वी से एक वी कैंसिल हो गया, तो M V by R is equal to Q B आ गया। तो यहां से अगर मैं रेडियस का फॉर्मूला निकालना चाहता हूं कि ये कितने रेडियस पे घूमेगा, तो वो फॉर्मूला मेरे पास आ जाता है एम वी अपॉन में क्यू बी। वो फॉर्मूला मेरे पास आ जाता है एम वी अपॉन में क्यू बी। और अगर आपके प्री बोर्ड या आपके मिड टर्म जो भी पेपर हो गए और अगर उनमें चैप्टर आ रहा था, तो ये बात आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूं कि भैया 90% बच्चों के एग्जाम में इसके ऊपर एक क्वेश्चन आया होगा। खासकर कैसा क्वेश्चन, एक प्रोटॉन है, एक न्यूट्रॉन है, उनके वेलोसिटी का रेशियो पता हो, फलाने का रेशियो पता हो, इसका रेडियस पता हो, तो ये वाले सवाल बहुत आते हैं। और अगर आपने लेक्चर अटेंड किया था ट्वेल्थ वाला, तो इसके ऊपर मैंने काफी सवाल करवाए थे। अगर आपने लेक्चर अटेंड किया था तो इसके ऊपर मैंने सवाल करवाए थे, लाइव नहीं किया था तो जैसे ही वन शॉट खत्म होगा लाइव सेशन में जाके चेक करना। संडे को सुबह 12 बजे कराया था, जिसमें हमने थर्ड चैप्टर और फोर्थ चैप्टर लिया था। चलो फिलहाल तो ये हमारे पास रेडियस आ गया एम वी अपॉन में क्यू बी, एम वी अपॉन में क्यू बी। बात समझ में आती है? अब इस रेडियस से हम और क्या निकाल सकते हैं, तो हमें टाइम पीरियड भी निकालना है। अब टाइम पीरियड यानी जब ये सर्कुलर पाथ में घूमेगा तो पूरा एक चक्कर ये कितनी देर में काट लेगा, इसको हम टाइम पीरियड कह रहे हैं। तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला क्या होता है, एक चक्कर काटने का distance which is two pi r upon में इसकी वेलोसिटी, एक चक्कर काटने का डिस्टेंस अपॉन में उसकी वेलोसिटी। तो टू पाई, क्या यहां से मैं आर निकाल चुका हूं, तो आर की जगह मैं क्या लिख सकता हूं, M V by Q B. R की जगह मैं लिख सकता हूं M V by Q B divided by क्या है भाई, वेलोसिटी है। वेलोसिटी से वेलोसिटी कैंसिल हो गया, टाइम पीरियड का फॉर्मूला आ गया टू पाई एम अपॉन में क्यू बी। और बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो टाइम पीरियड का फॉर्मूला आया है या फिर फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला, अगर क्योंकि फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड आपस में रेसिप्रोकल होते हैं, तो फ्रीक्वेंसी अगर निकालना हो जो कि वन अपॉन टाइम होता है, तो फॉर्मूला आ जाएगा क्यू बी अपॉन में टू पाई एम। बट ध्यान रखो कि अगर एक टाइम पीरियड के ऊपर बात की जाए, एग्जाम में बहुत सवाल आता है कि show that whenever a charge particle enters in uniform magnetic field, time period remains constant.
या time period is independent of velocity. अगर मैं यहां से एक पार्टिकल को v velocity से फेंकता हूं तो उसका एक सर्टेन रेडियस होगा, और अगर मैं इसको डबल वेलोसिटी से फेंकता हूं, डबल से, तो उसका रेडियस भी तो डबल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि रेडियस वेलोसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। यानी v से फेंकूंगा तो रेडियस r है, 2v से फेंकूंगा तो रेडियस 2r है, लेकिन उसे घूमने में समय सेम लगेगा। अरे समझो ना बात को, अगर आप ये चक्कर काट रहे हो और मैं ये चक्कर काट रहा हूं, अगर मेरा डिस्टेंस आपसे डबल है लेकिन मेरी वेलोसिटी भी अगर आपसे डबल है तो हम दोनों सेम टाइम पे ही तो पहुंचेंगे। इसका मतलब है जो टाइम पीरियड है उसका वेलोसिटी से कोई लेना देना नहीं है, जो टाइम पीरियड है उसका वेलोसिटी से कोई लेना देना नहीं है। टाइम पीरियड कांस्टेंट रहता है for a particular charge in uniform magnetic field, और ये एग्जाम में बहुत आता है। समझ गए? चलो अगला, यहां पे हमने क्या किया, हम एक चार्ज पार्टिकल को पैरेलल लेके आए, कोई फोर्स नहीं लगी। यहां पे फोर्स लगी लेकिन परपेंडिकुलर थी, उसने क्या तो चेंज किया वेलोसिटी की डायरेक्शन, बट क्या चेंज नहीं किया उसने, मैग्नीट्यूड। तो मैं यहां पे एक नोट का पॉइंट लिख देता हूं, ये बहुत काम का पॉइंट है कि magnetic field, magnetic field can change direction of velocity of charge but can't change magnitude, magnitude of velocity, can't change magnitude of velocity, लेकिन वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड नहीं बदलेगा। और अगर मैग्नीट्यूड नहीं बदलेगा तो आप समझते हैं कि जो काइनेटिक एनर्जी है वो भी कांस्टेंट रहेगी, बिकॉज काइनेटिक एनर्जी का formula half M V square होता है, एम मास है और वेलोसिटी का स्क्वायर मतलब वहां पे वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर होता है। काइनेटिक एनर्जी को वेलोसिटी की डायरेक्शन से कोई लेना नहीं है। इसका मतलब अगर एक चार्ज पार्टिकल, अभी हमें शो भी करेंगे, इसको प्रूव भी करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन भी है, लेकिन अगर एक चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करता है तो उसकी भले डायरेक्शन बदलेगी, भले फलाना बदले, ढिमकाना बदले, लेकिन उसकी मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी और उसकी काइनेटिक एनर्जी में कोई बदलाव नहीं आएगा। चार्ज की काइनेटिक एनर्जी सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड ही बढ़ा सकती है, मैग्नेटिक फील्ड नहीं बढ़ा सकती है। इसी के ऊपर एक बड़ा प्यारा टॉपिक था साइक्लोट्रॉन, हमारे सिलेबस से डिलीट हो गया, लास्ट दो साल पहले तक आता था, लेकिन अब साइक्लोट्रॉन नाम का टॉपिक डिलीट हो गया। खैर, when initial velocity makes an arbitrary angle, any random angle with the direction of electric field। पहले वाले केस में हम लोग लेके आए उसे पैरेलल, सेकंड वाले केस में हम उसको लेके आए परपेंडिकुलर, अब थर्ड वाले केस में तो भाई साहब मजा ही आ जाएगा, क्योंकि हम उसको लेके आने वाले हैं, क्योंकि हम उसको लेके आने वाले हैं एक रैंडम किसी भी एंगल पे, एक रैंडम किसी भी एंगल पे, तो हमारे लिए मैग्नेटिक फील्ड मान लो जा रही है इधर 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 इधर, ठीक है। अब हमारा जो चार्ज पार्टिकल इस बार आने वाला है, अगर वो ऐसे आया तो कोई फोर्स नहीं लगेगी, ऐसे आया तो सर्कुलर पाथ में घूम जाएगा। लेकिन अगर एक चार्ज पार्टिकल ऐसे आया, मान लो एक चार्ज पार्टिकल ऐसे आया और वो कोई भी रैंडम एंगल बना रहा है theta which is between zero to ninety, ठीक है, तो क्या इस वेलोसिटी के दो टुकड़े हो जाएंगे? हाँ, इस वेलोसिटी के दो टुकड़े हो जाएंगे। एक टुकड़ा ये हो जाएगा जो कि हो जाएगा v cos theta, और एक टुकड़ा ये हो जाएगा, एक टुकड़ा ये हो जाएगा जो कि हो जाएगा v sin theta. आप समझने वाली बात क्या है, जो sin theta वाला टुकड़ा है क्या वो मैग्नेटिक फील्ड से परपेंडिकुलर है? और जो टुकड़ा परपेंडिकुलर होता है वो चार्ज पार्टिकल को सर्कुलर पाथ में घुमाता है। जैसे कि यहां पे जो sin theta वाला टुकड़ा है वो ऊपर है और मैग्नेटिक फील्ड ऐसे, तो v cross B, v cross B, तो क्या पार्टिकल ये v है ये b है, sin theta वाले की बात कर रहा हूं, ये v है ये b है, v cross B, तो हमारे पास कहां आ गया अंगूठा अंदर, यानी फोर्स लगेगी अंदर, भाग रहा है इधर, फोर्स लगेगी इधर, तो क्या ये ऐसे घूमना चाहेगा? समझ रहे हो, भाग रहा है इधर, फोर्स लगेगी इधर, तो क्या ये चार्ज पार्टिकल घूमना चाहेगा? किधर घूमना चाहेगा? ये कौन है हमारे पास? V sin theta. ये कौन है हमारे पास? Magnetic field, V cross B, तो ऐसे लग रही है फोर्स और ये जा रहा है ऐसे, तो ये ऐसे घूमना चाहेगा ऐसे, अरे बोलो यार। लेकिन क्या ये v cos theta वाला कंपोनेंट जो है ये इसको आगे लेके जाना चाहेगा? बिल्कुल। ये हमारे पास वेलोसिटी है, ये मेरे पास मैग्नेटिक फील्ड है, फोर्स लग गई ऐसे, अब ये वेलोसिटी ये फोर्स, तो ऐसे करके चार्ज पार्टिकल को आपको सामने से दिखाता हूं, कंफ्यूजन हो गई होगी। ये मेरे पास v sin theta है, ये रहा, ठीक है, ये मैग्नेटिक फील्ड जा रही है, अगर ऐसे है इस पूरे को उठा के आपके सामने ले आया तो ये मैग्नेटिक फील्ड हो गई जो आपके तरफ आ रही है, ये आ रही है मैग्नेटिक फील्ड, ये v sin theta, तो v cross b से फोर्स ऐसे लग गई, अब इसको छोड़ दो, अब ये कौन है मेरे पास? वेलोसिटी, इधर है फोर्स, तो ये ऐसे घूम जाएगा ना, ऐसे घूम जाएगा ना, मतलब ऐसे घूम जाएगा, मतलब ऐसे ऐसे घूमेगा, ऐसे, ठीक है, इस प्लेन में घूमेगा, इस प्लेन में। अब ये जो कॉस थीटा वाला कंपोनेंट है ये इसको आगे लेके जाना चाहेगा, साइन थीटा वाला कंपोनेंट इसे घुमाएगा और कॉस थीटा वाला कंपोनेंट इसे आगे लेके जाएगा। देखो ध्यान से, साइन थीटा वाला कहेगा घूमो बेटा, ऐसे घूमो, ऐसे घूमो, है ना, ऐसे घूमो, लेकिन कॉस थीटा वाला कहेगा आगे चलो। तो अगर ये दोनों की बात सुनेगा तो ये घूमेगा भी और आगे भी जाएगा, ये घूमेगा भी और आगे भी जाएगा, ये घूमेगा भी और आगे भी जाएगा, और कौन सा पाथ बनाएगा? आंसर है हेलिकल पाथ बनाएगा। कौन सा पाथ बनाएगा? हेलिकल, है ना प्यारा। इसके ऊपर कोई न्यूमेरिकल वगैरह नहीं, कोई चुप गया, कोई न्यूमेरिकल नहीं, कोई डेरिवेशन नहीं। जैसे यहाँ पे फॉर्मूला आया, न्यूमेरिकल आएंगे, बहुत ज्यादा आएंगे, डेरिवेशन भी आती है, कंसेप्चुअल भी आते हैं, लेकिन यहाँ पे हद से ज्यादा सिर्फ ये पूछ लेंगे कि कौन सा पाथ फॉलो होगा। अंग्रेजी आएगी थोड़ी बहुत, लिख लो। एज वेलोसिटी, रोक रोक के लिखना, मैं जल्दी बोलूंगा, ठीक है। As velocity is making angle theta with uniform magnetic field, the cos theta component will tend to move the charge particle in forward direction and sin theta component, which is perpendicular to magnetic field, will tends to rotate the charge particle in circular motion. Hence, due to both the components, the charge particle will move in helical path forward in direction. Helical path forward in direction. Done है। और उसके बाद जल्दी से डायग्राम बना लो, क्योंकि हम यहां पे शो करने वाले हैं काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट है। ओ भाई साहब, फिर यहां से भी एक नया फेज शुरू होने वाला है। अभी तो काफी चैप्टर बचा हुआ है, डेरिवेशन बहुत ज्यादा है इस चैप्टर में, आप देख ही रहे हो। एक एक डेरिवेशन को समझाने में बहुत देर लग रही है, लेकिन मेरा यकीन मानो वर्थ होने वाला है। थोड़ा लंबा वन शॉट होगा लेकिन वर्थ होगा। मैं देखा था मैग्नेटिक इफेक्ट का वन शॉट बहुत कम ऐसे डले हुए हैं जो प्रॉपर डेरिवेशन के साथ हैं, एक एक छोटी छोटी चीज समझाई हुई है। तो जल्दी से डायग्राम बना लो पहले, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो ठीक है भाई, चलिए अब हम बात करते हैं कि कैसे जो काइनेटिक एनर्जी है, हमने ओवरली तो डिस्कस कर लिया कि जब भी एक चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में जाएगा तो काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट रहेगी, लेकिन इसकी डेरिवेशन हम लोग कैसे कर सकते हैं, आओ जरा समझे भाई। तो सबसे पहली बात, हम सब जानते हैं इलेवेंथ क्लास से कि अगर आ, मैं दो ऐसे वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट करता हूं जो आपस में परपेंडिकुलर है तो जीरो आ जाएगा। परपेंडिकुलर वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट जीरो होता है। तो क्या फोर्स और वेलोसिटी का जो डॉट प्रोडक्ट होगा वो जीरो होगा? क्यों? बिकॉज जो फोर्स है वो हमेशा परपेंडिकुलर है वेलोसिटी की, अभी हमने पीछे बात की। और दो परपेंडिकुलर वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट हमेशा जीरो होता है because A vector B vector cos theta होता है और कॉस 90 जीरो होता है। तो यहां से मैं फोर्स की जगह लिख सकता हूं मास इनटू में एक्सेलरेशन लिख सकता हूं भैया, बिल्कुल लिख सकता हूं। और एक्सेलरेशन को मैं लिख सकता हूं डीवी बाय डी टी, है ना भाई। अब मैं इसको टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड कर रहा हूं, ऐसे क्यों कर रहा हूं अभी आप समझ जाओगे। तो टू से डिवाइड कर दिया, v को आगे ले आया और टू से ही मल्टीप्लाई कर दिया। अब आप देखना ध्यान से हमने चालाकी क्यों की है। अगर मैं ध्यान से देखूं तो यहां पे मेरे पास m डिवाइड बाय टू है और ये two v dv by D T को क्या मैं v स्क्वायर का differentiation with respect to t लिख सकता हूं? कैसे? अगर मान लो मैं इसका डिफरेंशिएशन करता तो क्या आता, पावर आगे आ जाती, पावर में से एक माइनस होता और डेरिवेटिव विदाउट पावर आता, ये आता ना। तो मैंने बेसिकली इसकी जगह ही तो ये लिखा, उल्टा ही तो किया। तो इसकी जगह अगर ये लिख सकते हैं, उल्टा किया ना, अभी तक आप क्या करते थे, इसका डिफरेंशिएशन करोगे तो ये आ जाएगा, तो इसका उल्टा भी तो यही होगा ना। तो यहां पे हम लोगों ने बेसिकली लिख दिया कि v square by D T हो गया। अब यहाँ पे m बाय टू अंदर चला जाएगा, अगर m बाय टू अंदर चला गया तो half m V square by D T is equal to zero हो गया। अब किस, ये क्या, ये काइनेटिक एनर्जी है? हाँ भाई काइनेटिक एनर्जी है। अब किस चीज का डिफरेंशिएशन जीरो होता है भैया? ऐसी चीज जो कांस्टेंट होती है उसका डिफरेंशिएशन हो जाता है जीरो। तो इसका मतलब है kinetic energy, sorry sorry sorry, ऐसी चीज जो कांस्टेंट होती है उसका डिफरेंशिएशन हो जाता है जीरो, इसका मतलब काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट है, जो हमने ओरली भी डिस्कस कर लिया था, लेकिन यहां पे आप इसको ऐसे मैथमेटिकली भी प्रूव कर सकते हो कि कोई भी चार्ज पार्टिकल जब एक मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करेगा तो भले ही उस पर फोर्स लग रही हो लेकिन उसकी डायरेक्शन चेंज हो जाएगी, लेकिन वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड नहीं होगा, और अगर वो नहीं होगा तो काइनेटिक एनर्जी भी क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। चलिए, force on a current carrying conductor in magnetic field. अब अगर लगाओ, अगर एक चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करता है और उस पर फोर्स लगती है तो पूरे के पूरे कंडक्टर को अगर मैग्नेटिक फील्ड में रख दूंगा फिर तो फोर्स लगेगी लगेगी। अब ये डायग्राम अगर आपको याद आए तो ये डायग्राम हम लोगों ने आ, पढ़ा हुआ है जब हम लोग टेंथ में थे। हमारे पास यहां पे एक हॉर्स शू मैग्नेट है, ये हमारे पास एक हॉर्स शू मैग्नेट है जिसका यहाँ पे नॉर्थ है, यहाँ पे साउथ है, ठीक है। यहां पे हमारे पास एक रॉड पड़ी हुई है, रॉड। अब ये एल्यूमिनियम की रॉड है अगर, तो एल्यूमिनियम की रॉड मैग्नेट से अट्रैक्ट रिपेल नहीं होती है, ठीक है ना, तो ये कुछ भी नहीं होनी चाहिए। यहां पे हमने एक स्टैंड लगाया और स्टैंड के साथ हम लोगों ने यहां पे पॉजिटिव, यहां पे नेगेटिव, और यहां से वायर गई इधर और यहां से वायर गई इधर। अब जैसे हम लोगों ने यहां पे एक स्विच था उसको ऑन किया तो इस वायर, इस एल्यूमिनियम रॉड में से करंट दौड़ना शुरू हो गया, और अगर इस एल्यूमिनियम रॉड में से करंट दौड़ा तो हमने क्या देखा कि ये रॉड हिलने लग गई। अब हुआ क्या होगा, पहली बात तो टॉपिक कह रहा है कि अगर आप एक करंट कैरिंग कंडक्टर, जैसे ये रॉड जो है एल्यूमिनियम के, इसमें से करंट दौड़ा तो करंट दौड़ने की वजह से इस पे फोर्स लगी, बट ऐसा क्यों हुआ, एक करंट कैरिंग कंडक्टर पे फोर्स कैसे लग जाती है, ये हमको समझना होगा। मैंने आज से बहुत टाइम पहले, शायद आज से छह साल पहले, सात साल पहले, एक बायपोलर मोटर बनाई थी। मैं आपको वो मोटर की वीडियो यहां पे लगाता हूं कि कैसे जब हम एक मैग्नेट के आसपास से करंट को दौड़ाते हैं, एक मैग्नेट के मैग्नेटिक फील्ड में एक करंट कैरिंग कंडक्टर को रखते हैं तो कैसे उस पर फोर्स लग सकती है। एक बायपोलर मोटर है और दुनिया की सारी मोटर इस पे काम करती हैं। हमें यहां पे टॉर्क के बारे में जब बात करेंगे तो उसको पढ़ना भी है, लेकिन अभी के लिए आप समझो, एक वीडियो देखो जल्दी से, बहुत पुरानी वीडियो है बट एक बार देखो इसको।
तो रफली देखा आपने कि जैसे ही हम लोगों ने आ, उस लूप को डाला तो मैग्नेटिक फील्ड तो थी आसपास, सर्किट कंप्लीट किया सेल ने, करंट कैरिंग कंडक्टर आ गया मैग्नेटिक फील्ड के बीच में, उस पर फोर्स लगी और वो घूमने लग गया। तो घुमा क्यों, वो टॉर्क है, वो भी हम पढ़ेंगे। लेकिन हाँ, जब भी एक करंट कैरिंग कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाता है उस पर फोर्स लगती है। अब आप इसको पिछले वाले टॉपिक से रिलेट तो कर ही सकते हो कि भाई <coughs> जब एक चार्ज मैग्नेटिक फील्ड में आ रहा है और उस पर फोर्स लग रही है तो कंडक्टर के अंदर भी तो चार्ज ही दौड़ रहे हैं, तो उन पर भी फोर्स लगेगी। अब एक करंट कैरिंग कंडक्टर पे कितनी फोर्स लगती है, इसका फॉर्मूला है हमारे पास which is I L B, ये आई है, I L B ये एल है, I L B sine theta, जिसको मैं क्या भी बोल सकता हूं I L cross B. ये हमारे पास फॉर्मूला आने वाला है I L B sine theta, जिसको वेक्टर फॉर्म में अगर मुझे बोलना हो तो L vector cross B vector force अगर वेक्टर फॉर्म में ले रहे हो तो। यहाँ पे ऑब्वियसली बात है आई क्या है, कितना करंट दौड़ रहा है, एल क्या है, क्या उसकी लेंथ है वायर की, कंडक्टर की, और बी क्या है, उस पर ऑब्वियसली बात है आसपास कितनी मैग्नेटिक फील्ड है। तो इसकी हम डेरिवेशन करने वाले हैं, इसको हम प्रूव करने वाले हैं। उसके लिए हमें यहाँ पे एक वायर को इमेजिन करना होगा। तो let us suppose हमारे पास यहाँ पे एक वायर है, ठीक है ना, ये एक वायर है जिसकी लंबाई लेट से एल है और इसका जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है वो ए है, ठीक है। अब इस एरिया में, अब इसमें से करंट दौड़ रहा होगा, ऑब्वियसली बात है करंट तो दौड़ना ही चाहिए, करंट नहीं दौड़ेगा तो भैया ये करंट कैरिंग कंडक्टर कैसे बनेगा। तो इसमें दौड़ रहा है मान लेते हैं I current, और इस एरिया में आपको मैग्नेटिक फील्ड दे रखी है बी, जो कि लेट से ऐसे ऐसे जा रही अभी के लिए एक बना दी, और मैग्नेटिक फील्ड हमारे लेंथ के साथ हमारे करंट के साथ जो एंगल बना रही है वो थीटा है। तो सबसे पहले तो ये बताओ क्या फोर्स लगेगी? हाँ, because current carrying conductor को आपने मैग्नेटिक फील्ड में रखा है। क्यों लगेगी? Because ये जो कंडक्टर है, ये जो कंडक्टर है ये अपनी खुद की मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा और यहां बाहर भी मैग्नेटिक फील्ड है, तो ये दोनों मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे के साथ इंटरैक्ट करेंगे, अट्रैक्ट करें, रिपेल करें, जिसकी वजह से ये एक दूसरे पे फोर्स अप्लाई करने वाले हैं, कुछ इस प्रकार से। अब अगर मैं समझू यहाँ पे, तो मैं एक और चीज लेट करने वाला हूं, यहाँ पे एन मैं लेट करने वाला हूं। एन क्या है? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है यहाँ पर यूनिट वॉल्यूम, है ना, कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं मेरे पास पर यूनिट वॉल्यूम, जो कि मैंने ओम्स लॉ के दौरान भी लेट किया था, आपने भी लेट किया होगा। तो छोटा एन क्या है? Number of electrons per unit volume. Consideration आप लिख सकते हो, let us take a conductor of length छोटा एल, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन बड़ा A, carrying current capital I.
kept in uniform magnetic field B, making angle theta with the length of the wire. If chota n is the number of electrons per unit volume, then if chota n is the number of electrons per unit volume, then अब सुनो यहां से हम लोग ये जानते हैं कि फोर्स का जो फॉर्मूला होता है, फोर्स का जो फॉर्मूला होता है ये होता है Q V cross B, ठीक है। इसको मान लो फर्स्ट इक्वेशन। अब यहां से चार्ज निकालेंगे। चार्ज क्या होगा? चार्ज होगा कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इस पूरी वायर में, और हर एक इलेक्ट्रॉन पे जो चार्ज होता है आपको पता है माइनस ई का होता है अगर आप नेगेटिव साइन के साथ लोगे तो, ठीक है ना। दोबारा से चार्ज कैसे निकालेंगे? हर एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज माइनस ई, कितने इलेक्ट्रॉन है उससे मल्टीप्लाई कर देंगे। अब कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अगर निकालना हो तो एन इंटू में वॉल्यूम कर दूंगा, माइनस बाहर ले लेता हूं और यहां पे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की बजाय एन इंटू में वॉल्यूम कर दूंगा, ठीक है जी। अब वॉल्यूम कितनी है इस वायर की, ये सिलेंडर है तो वॉल्यूम को मैं लिख सकता हूं ए एल, वॉल्यूम को मैं लिख सकता हूं ए एल, वॉल्यूम को मैं लिख सकता हूं ए एल, सिलेंडर है ई, तो ये मेरे पास टोटल चार्ज हो गया, इतना समझते हो। अब अगर टोटल चार्ज हो गया इसको अगर मैं सेकंड इक्वेशन मान लेता हूं तो putting second equation in first, second को फर्स्ट में डाल दो। अगर आप ऐसा करते हो तो फोर्स का फॉर्मूला मेरे पास आ जाएगा, Q की जगह मैंने डाल दिया है माइनस एन, Q की जगह मैंने डाल दिया है minus N A, minus N A E, साथ में कौन है L, लेकिन अंदर कौन है मेरे पास V cross B। अब ये वाला स्टेप ध्यान सुनना, आई होप आपको पता हो कि अगर मैं V को बाहर लेके आना चाहता हूं और L को अंदर लेके जाना चाहता हूं तो ये माइनस प्लस हो जाएगा। मैथ्स का नियम है, अगर आप क्रॉस प्रोडक्ट में एक को बाहर और एक को अंदर लेके जाना चाहते हो तो आपको बाहर माइनस लगाना पड़ता है। तो अगर मैं यहाँ पे माइनस लगाऊंगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, एन ए ई वी बाहर आ जाएगा और अंदर चला जाएगा एल क्रॉस बी, बी वही है, एल अंदर चला गया, वी बाहर आ गया। इसे पहचानते हो? अरे पहचानते हो, अरे पहचानते हो। Third chapter I is equal to क्या होता है, E N A V D, V D is drift velocity, तो यहाँ पे वेलोसिटी ड्रिफ्ट ही तो है। तो यहां से मुबारक हो, फोर्स का फॉर्मूला आ जाता है, इस पूरे के जगह मैं आई लिख सकता हूं, तो फॉर्मूला आ जाता है आई एल क्रॉस बी। यानी हमने भले इस फॉर्मूले की कोई डेरिवेशन नहीं की थी, लेकिन इसकी यानी कि आई एल क्रॉस बी की डेरिवेशन हमें प्रॉपर तरीके से करनी है। और अगर मैं इसे एंगल के फॉर्म में लिखूंगा तो I L B sine theta आ जाएगा, यानी कि फोर्स मैक्सिमम कब लगेगी। अब टेंथ क्लास में याद करो, NCERT का एक सवाल था कि अगर एक करंट कैरिंग कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो मैक्सिमम फोर्स कब लगती है। तो बस आंसर आपको रट्टा मरवाया गया था कि मैक्सिमम फोर्स तब लगती है जब वो current, current carrying conductor, magnetic field के साथ परपेंडिकुलर पड़ा हो। आज आप समझ सकते हो कि परपेंडिकुलर पड़ा होगा तो मैक्सिमम क्यों, बिकॉज जो एंगल है हमारे पास, जो थीटा है हमारे पास, वो 90 डिग्री हो जाएगा। समझ गए?
डन हो गया, कोई दिक्कत कोई परेशानी, पक्की बात है। चलो आओ, अब यहां से मैंने आपको बताया था इस चैप्टर की सेकंड, सॉरी एक्चुअली फर्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट डेरिवेशन हम यहां पे करने जा रहे हैं। फर्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट, पता नहीं क्यों मुझे देखो, मैं ये एक तो होता है कि डेरिवेशन हमारे प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत काम आती है तो वो एग्जाम में भी आती है, जैसे कि इस चैप्टर में आगे टॉर्क की अगले पेज पे होगी टॉर्क की, टॉर्क के लिए जगह कम छोड़ रखे तो मुझे यहाँ पे एक पेज और ऐड करना पड़ेगा वीडियो को रोक के। बट अभी के लिए अगर मेरे पास ये डेरिवेशन, मैं बताऊंगा अभी क्या करने वाले हैं, लेकिन ये इस चैप्टर की सबसे इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, एग्जाम में सबसे ज्यादा आती है। आओ समझते हैं पहले क्या कहना चाहता है। Expression for force per unit length between two infinite long straight parallel current carrying wires. उसके बाद वन एम्पियर वगैरह डिफाइन करना है, वो बात की बात है मेरे हिसाब से, वो बात की बात है। ठीक है, आओ देखो पहले समझो क्या है, करना क्या है। ये मेरे पास एक वायर है और ये मेरे पास एक और वायर है, ठीक है जी, ठीक है जी, एक और वायर है, ठीक है। इसमें करंट जा रहा है I one, मान लो I one, और इसमें भी करंट जा रहा है मान लो ऊपर की तरफ, लेकिन मैग्नीट्यूड जो है उसका वो आई टू है, और इन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है वो छोटा डी है लेट से। सबसे पहला सवाल मेरा आपसे, ये इन्फानाइट वायर्स हैं, इन्फानाइट लंबाई है इनकी, लेकिन मेरा आपसे सबसे पहला क्वेश्चन ये है, क्या ये दोनों वायर्स एक दूसरे पे फोर्स अप्लाई करेंगे कि नहीं करेंगे? अगर इनमें करंट दौड़ रहा है तो क्या एक वायर दूसरे पे और ये वाली वायर इस पे फोर्स अप्लाई करेगी कि नहीं? आओ जरा समझो। क्या पहली वाली जो वायर है, पहली वाली जो वायर है, क्या ये कोई मैग्नेटिक फील्ड पैदा करेगी? ऑब्वियस सी बात है, बिल्कुल। ये जो पहली वाली वायर है इसके आसपास एक मैग्नेटिक फील्ड होगी, बिल्कुल होगी, और इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड होगी, ये वाली वायर जो मैग्नेटिक फील्ड बना रही होगी कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स की फॉर्म में, जो कि पीछे हमने कैलकुलेट भी कर लिया, जिसका फॉर्मूला है म्यू नॉट आई अपॉन में टू पाई आर, ये वाली वायर यहां पे B1 नाम की मैग्नेटिक फील्ड पैदा कर रही होगी, और ये मैग्नेटिक फील्ड क्या सेकेंड वाली वायर क्या क्रॉस होगी? हाँ, इसका मतलब है सेकेंड वाली वायर हो गई एक करंट कैरिंग कंडक्टर जिसके आसपास रखी गई है मैग्नेटिक फील्ड। फर्स्ट वाली वायर अपने आसपास मैग्नेटिक फील्ड पैदा करेगी ऐसे करके, जिसकी वजह से सेकंड वाली वायर पे एक फोर्स लगेगी, बिकॉज जब भी एक करंट कैरिंग कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाता है उसके ऊपर फोर्स लगती है। तो हमें वो फोर्स निकालनी है, एक्चुअली हमें फोर्स पर यूनिट लेंथ निकालना है। अब अकल लगाओ, ऐसे ही सेकंड वाली वायर ने भी अपनी खुद की क्या पैदा कर रखी होगी भैया, मैग्नेटिक फील्ड, और इसकी मैग्नेटिक फील्ड भी इस पे क्या लगा रही होगी, force. But every action has equal and opposite reaction, तो हम एक के निकालेंगे दूसरे के ऑटोमेटिकली आ जाएगी, बट कितनी फोर्स लगा रहे होंगे ये, तो आप कंसिडरेशन लिख सकते हो। Let us take two parallel wires, Carrying current I one I two in same direction. अब ये भी पढ़ेंगे कि अगर ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहा होगा तो क्या होगा। Carrying current I one I two in same direction having छोटा d distance between the wires. Then अब इधर आ जाओ, थोड़ा ध्यान सुनना। Magnetic field, magnetic field produced by wire one, wire one कितनी मैग्नेटिक फील्ड पैदा करेगी उस डी पॉइंट पे? तो मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला हम लोगों ने पढ़ा है mu naught I I one, क्योंकि इसमें करंट आई वन जा रहा है, अपॉन में टू पाई आर होता है, आर का मतलब है दूरी, और यहां से जो दूरी है इसकी वो ऑब्वियस सी बात है डी है, तो टू पाई डी आ गई। ये हमारे पास आ गई magnetic field produced by the first wire around second. तो force on wire two, wire two पे फोर्स कितने लगेगी? फोर्स का फॉर्मूला हमने क्या पढ़ा है, आज ही पढ़ा है, I L B sine theta. ध्यान सुनने वाली बात यह है कि आई वो करंट होता है जो कंडक्टर में दौड़ रहा होता है, तो इसमें जो करंट दौड़ रहा है वो लेना होगा, विच इज आई टू, लंबाई एल है। लेकिन मैग्नेटिक फील्ड वो होती है जो इसके आसपास होती है, और इसके आसपास जो मैग्नेटिक फील्ड है वो बी वन है। और एंगल की अगर बात की जाए तो साइन 90 होगा, इतना समझ गए होगे कैसे। ये जो वायर है, ये जो मैग्नेटिक फील्ड बना रही होगी वो इनवर्ड होगी, इनवर्ड करंट जा रहा है ऊपर, मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड है, तो एंगल हो गया 90 डिग्री। साइन 90 कितना होता है भैया? साइन 90 हो जाता है 1, ठीक है जी। तो फोर्थ सेकंड वाले पे आ गई आई टू, आई टू है हमारे लिए एल, बी वन की जगह मैं लिख रहा हूं mu naught I one upon में टू पाई डी, जो कि यहां से आया। अब एल को, क्योंकि मुझे फोर्स नहीं निकालनी है, मुझे निकालना है फोर्स पर यूनिट लेंथ, तो एल चला जाएगा डिवाइड में, तो एफ टू बाय एल आ गया, यहां आ गया मेरे पास mu naught I one I two upon में two pi D, mu naught I one I two upon में टू पाई डी। तो ये हमारे पास फॉर्मूला आ जाता है। तो यार मेरा मोए मोए हो गया अभी अभी जस्ट, अभी अभी जस्ट क्या मतलब आज सुबह मैंने इसके आगे ये डब्बा शायद मैं लास्ट बनाया था, और उसके बाद सारी वीडियो की जो ऑडियो थी वो रिकॉर्ड नहीं हुई, बिकॉज जो माइक में बैटरीज थी वो ख़त्म हो गई। तो मुझे सारा का सारा हिस्सा दोबारा से रिकॉर्ड करना पड़ रहा। ऑल दो ये वाली पीपीटी मैं लिख के ले आया हूँ, इसके आगे का मैं सारा मिटा दिया है, ये सब हो गया था, हो गया था, हो गया था, इसलिए हो सकता है ये वन शॉट एक दिन और लेट आएगा आपके पास, मतलब आप तो देख रहे हो तो आ चुका है, बट, uh, बैटरीज खत्म हो गई थी। तो मैंने यहाँ तक आपको पढ़ा दिया था कि ये वाली वायर की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो उस पर जो फोर्स अप्लाई करेगी वो mu naught I one I two by two pi D होगी। तो अगर ये फोर्स सेकेंड वाले पे है पर यूनिट लेंथ, तो फर्स्ट वाले पे भी इतनी फोर्स लगेगी mu naught I one I two upon में टू पाई डी। कैसे?
अगर मैं इस वाले की फोर्स निकालना चाहूंगा इस पे, तो ये मैग्नेटिक फील्ड पैदा करेगा, तो mu naught I two upon में टू पाई डी हो जाएगा और यहां पे I one आ जाएगा, तो आना I one I two upon में two pi D mu naught ही है। The point is कि ये इस पे और ये इस पे बराबर फोर्स लगाएंगे, लेकिन यहां पे हमने दो पॉइंट लिखे हैं। पहला है कि अगर करंट सेम डायरेक्शन में होगा तो ये दोनों वायर्स एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, बट अगर करंट ऑपोजिट डायरेक्शन में होगा तो ये दोनों वायर्स एक दूसरे को रिपेल करेंगे। कैसे आओ जरा समझें। और ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में अक्सर इसके ऊपर अगर न्यूमेरिकल आता है तो साथ ही साथ डायरेक्शन भी पूछते हैं। लाइव सेशन में मैंने इसके ऊपर दो क्वेश्चन करवाए थे। ये वायर जा रही है ऊपर, अब इसमें करंट अगर ऊपर है तो मेरी जो राइट हैंड है उसकी फिंगर्स ऐसे अंदर यहां से बाहर, अगर ऊपर है तो इधर inward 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 आ रही है। और इसमें क्या हो रहा है, इसमें क्या हो रहा है, यहां से राइट हैंड थंब रूल लगाऊंगा तो यहां से outward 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 आ जाएंगी। तो मैग्नेटिक फील्ड ऑपोजिट डायरेक्शन में है। ऑपोजिट डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड का मतलब है कि ये ऑपोजिट पोलैरिटी अटेन करेंगे, अगर एक नॉर्थ तो एक साउथ, which means ये दोनों वायर्स एक दूसरे को अट्रैक्ट करने लग जाएंगी, है ना। तो अगर वायर्स में करंट सेम डायरेक्शन में होता है तो वायर्स एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। वहीं पे अगर ऑपोजिट डायरेक्शन में होगा, एक में ऊपर जा रहा है एक में नीचे, मान लो इसमें ऊपर जा रहा है तो क्रॉस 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 क्रॉस, अगर इसमें नीचे जा रहा होगा तो नीचे जा रहा होगा तो इसमें भी इनवर्ड होगी, तो दोनों के लिए मैग्नेटिक फील्ड सेम डायरेक्शन में होगी, सेम डायरेक्शन में होगी तो वो दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे। तो ये बात हमने की थी। फिर अगर आपको याद हो तो हमें बात करनी है फोर्स पर यूनिट लेंथ, और साथ ही साथ हमें बात करनी है वन एम्पियर की डेफिनेशन की। बच्चा अक्सर पूछता है कि सर अगर वन एम्पियर की डेफिनेशन बोला है तो मैं one coulomb of charge is flowing through a conductor in one second भी तो लिख सकता हूं, लिख सकते हो, बट कब? जब सिर्फ डिफाइन वन एम्पियर बोला हो। अगर ऐसे बोला हो कि फोर्स पर यूनिट लेंथ निकालो और उसके बाद डिफाइन वन एम्पियर करो, तो इस फॉर्मूले की मदद से हम लोग वन एम्पियर डिफाइन करेंगे। बहुत सिंपल है, देखो वन एम्पियर कौन सा करंट है? अगर दोनों वायर्स में एक एक एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है और उन दोनों के बीच में डिस्टेंस वन मीटर है, तो फोर्स पर यूनिट लेंथ या फोर्स न्यूटन पर मीटर में किसके बराबर आ जाएगी? Mu naught upon two pi के। तो वन एम्पियर कैसा करंट हुआ? One ampere is current which flows in two parallel wires having distance of one metre between them, produces force of mu naught upon 2 pi and the value of mu naught upon 2 pi is 2 into में 10 की पावर माइनस सेवन। तो अगर दो वायर्स में एक एक एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है और उनके बीच में डिस्टेंस जो है वो एक मीटर का है, तो जो फोर्स लगेगी वो टू, टू इंटू में टेन की पावर माइनस सेवन न्यूटन पर मीटर लगेगी। तो उस केस में जो करंट दोनों वायर्स में फ्लो हो रहा होगा वो वन एम्पियर होगा।
तो ऐसे भी हम वन एम्पियर को डिफाइन कर सकते हैं। और जब भी इतिहास गवाह पीवाईक्यू चेक कर लो, फोर्स पर यूनिट लेंथ की डेरिवेशन आई है तब तब वन एम्पियर भी आया है। मुझे नहीं पता ये इतना ज्यादा एग्जाम में क्यों आता है, ये तो हमारी लाइफ एक्चुअली में इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो हमारी लाइफ में मतलब लाइफ में मतलब डेली लाइफ में वो टॉर्क है। हमारे घर में हर चीज जिसमें करंट पास करने पे वो घूम रही है उसका रीजन आपको यहाँ पे मिलेगा। तो ये मुझे लगता है प्रैक्टिकली ज्यादा यूज कर रहे हैं हम लोग, बट ठीक है एग्जाम में ये बहुत आती है। तो अब हम लोग क्या करने वाले हैं, अब हम लोग करने वाले हैं इस चैप्टर की सेकंड सबसे ज्यादा एग्जाम में आने वाले derivation, which is torque on a current carrying loop kept in uniform magnetic field. अगर मैं एक लूप को यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखता हूं तो उस पर टॉर्क लगेगा। तो सबसे पहले इसके इस पूरी डेरिवेशन के दो स्टेप्स हैं। पहले आपको समझना होगा कि टॉर्क लगेगा कि नहीं, फोर्स अप्लाई होगी कि नहीं, उसके बाद पढ़ेंगे कि टॉर्क कितना लगेगा। तो सबसे पहले आप उसके डायग्राम को समझते हैं। अगेन इसका डायग्राम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहां पे हमारे पास, यहां पे हमारे पास एक मैग्नेट का <clears throat> नॉर्थ पोल होने वाला है और एक तरफ हमारे पास साउथ पोल होने वाला है, ठीक है। तो इसको हम लोग व्हाइट कलर से लेट से दिखा देते हैं। तो यहां पे एक अब आपको पता है मैग्नेट का अकेला पोल तो एग्जिस्ट नहीं कर सकता, तो यहां पे हमारे पास मैग्नेट का है नॉर्थ पोल और यहां पे हमारे पास है साउथ पोल, साउथ पोल है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब अगर ये नॉर्थ है ये साउथ है तो मैग्नेटिक फील्ड जा रही होगी, आपको पता है नॉर्थ से साउथ। तो हमने क्या किया, इसके बीच में एक लूप रख दिया, लूप। ये एक रेक्टेंगुलर लूप है, स्क्वायर भी हो सकता है अगेन, अभी के लिए ये एक रेक्टेंगुलर लूप है एंड ऑब्वियस सी बात है इसमें करंट दौड़ेगा। तो यहां जैसे सर्कुलर लूप में बात की थी कि करंट दौड़ेगा, ऐसे यहां से वायर आ रही होगी, अभी हम इसको ऐसे दिखा रहे हैं, ठीक है। इस लूप का नाम भी ले लेते हैं कुछ, मान लो आ जाओ, इसको ए बोल देते हैं, इसको बी बोल देते हैं, इसको सी बोल देते हैं, इसको डी बोल देते हैं, ठीक है। अब लेट अस सपोज इसमें करंट क्लॉकवाइज जा रहा है, तो इसमें अगर करंट क्लॉकवाइज जा रहा है, क्लॉकवाइज जा रहा है, क्लॉकवाइज जा रहा है, क्लॉकवाइज जा रहा है, तो क्या इस पे टॉर्क लगेगा या फोर्स लगेगी? आओ समझते हैं। देखो सबसे पहले बात करते हैं कि <coughs> अगर ये लूप जैसे अभी के लिए फिलहाल इधर नॉर्थ है, इधर साउथ है, इधर नॉर्थ है साउथ है, तो मैंने लूप को ऐसे इमेजिन कर लिया।
और ये ऐसे घूमने वाला है अभी थोड़ी देर में, बिकॉज अभी हम आपको पढ़ाएंगे कि इस पर टॉर्क लगेगा। अगर ये घूमेगा तो ऐसे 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 किसी भी जगह पे हो सकता है। तो अभी के लिए रैंडमली मान लेते हैं कि ये एक सर्टन पॉइंट पे घूम गया। सुनना क्या कहना चाह रहा हूं, यहां पे नॉर्थ से साउथ जा रही है मैग्नेटिक फील्ड, तो ये तो पक्का है कि मैग्नेटिक फील्ड है इन राइटवर्ड डायरेक्शन। तो अगर मैग्नेटिक फील्ड राइटवर्ड डायरेक्शन में है तो ये मेरा मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसमें करंट जा रहा है ऊपर, अब इसमें अगर करंट जा रहा है ऊपर, ये राइट है ये ऊपर है, तो फॉर्मूला क्या है, L cross B, L cross B, L cross B. तो अंगूठा कहां गया अंदर, यानी कि लूप के इस वाले हिस्से पे फोर्स लग रही है अंदर, ठीक है। एंड ऑब्वियस है कि इस वाले पे करंट नीचे और मैग्नेटिक फील्ड ऐसे, एल क्रॉस बी करूंगा तो फोर्स बाहर आ जाएगी। अकल लगाओ, इस वाले पे फोर्स अंदर है और इस वाले पे फोर्स बाहर है। अगर इस पे अंदर है इस पे बाहर है तो क्या ये घूमने जाएगा ऐसे करके, और अगर ये ऐसे करके घूम गया तो ये लूप कहीं ना कहीं मेरे पास ऐसे घूम जाएगा, ऐसे घूम जाएगा। ओहो, कहीं ना कहीं ये लूप ऐसे घूम जाएगा, ठीक है ना। अब ये लूप घूम गया ऐसे करके, यानी ए चला गया वहां, बी चला गया यहां, डी आ गया यहां, सी आ गया यहां, है ना। ये घूम रहा है ना लूप। तो मैंने रास्ते में एक और फोटो खींच ली इसकी, बस समझाने के लिए आपको भैया कि ये एक्चुअली में एक ही जगह पे नहीं रहेगा, ये घूमेगा। अब हमने इसको रफली तो समझा कि इस वाली वायर पे फोर्स लगेगी इनवर्ड, इस पे लगेगी आउटवर्ड, जिसकी वजह से घूमेगा। लेकिन हमें शो करना होगा कि ये सिर्फ घूमेगा, आगे पीछे नहीं जाएगा। जैसे कि फर्स्ट चैप्टर में हमने शो किया था कि एक डायपोल को जब यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा जाता है तो उस पर नेट फोर्स जीरो होती है, जिसकी वजह से वो आगे पीछे ऊपर नीचे नहीं जाता, लेकिन टॉर्क लगता है बिकॉज फोर्स की वजह से लाइन ऑफ एक्शन जो है वो अलग हो जाता है। तो यहां पे अगर आपको कंसिडरेशंस लिखने हैं, लिख लीजिए कि let us take uniform magnetic field B in area, uniform magnetic field B in area and a rectangular loop ABCD, rectangular loop ABCD as shown with dimensions छोटा L and छोटा B, with dimensions L into B। अब इधर आ जाओ, सुनो ध्यान से। हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले चारों पे फोर्स लगाएंगे, कितनी कितनी निकलेगी। तो पहले मैं निकाल रहा हूं force on A B wire.
फोर्स का फॉर्मूला पढ़ा अभी अभी, मतलब मैंने तो आपको सुबह पढ़ाया था, ये तो मैं शाम को दोबारा रिकॉर्डिंग कर रहा हूं। फोर्स का फॉर्मूला हमने पढ़ा I L B sine theta. तो जो ए बी वाली वायर है उसकी लंबाई एल है और थीटा कितना है, अकल लगा लो, थीटा हमेशा 90 होगा। कैसे, इधर जा रही है मैग्नेटिक फील्ड, ऊपर जा रहा है करंट, तो अगर मैग्नेटिक फील्ड इधर है और यहां पे करंट ऊपर है तो ये कैसे मर्जी घूम ले, ये ऊपर रहेगा और मैग्नेटिक फील्ड ऐसे रहेगी, तो कैसे मर्जी घूम लो। एंगल कितना रहेगा भैया, एंगल रहने वाला है 90 डिग्री, कुछ भी हो जाए यहाँ पे एंगल रहने वाला है साइन 90। इस हिसाब से जो ए बी पे फोर्स आ जाएगी वो आ जाएगी I L B, ये याद रखना भाई, ठीक है। सिमिलरली, सिमिलरली फोर्स अगर ए बी पे आई है I L B, तो ऑब्वियस सी बात है भाई ये जो सी डी है उस पे भी I L B आएगी, बस डायरेक्शन ऑपोजिट होने वाली है। तो सी डी पे जो फोर्स आएगी वो भी आ जाएगी I L B, क्योंकि उसका भी एंगल 90 है, बस डायरेक्शन ऑपोजिट होगी। जैसे ये वाली अगर अभी के लिए इनवर्ड थी, ये वाली अगर अभी के लिए इनवर्ड थी, अरे कहां मर गई, ये वाली अगर अभी के लिए इनवर्ड थी तो ये वाली आउटवर्ड, तो इनकी डायरेक्शन ऑपोजिट है, ये बस आपको याद रखना है, ठीक है। चलो अब, अब बड़ा इंटरेस्टिंग काम होगा, हम लोग फोर्स कैलकुलेट करेंगे किस पे, एडी वायर पे। अब एडी वायर पे, एडी वायर पे जो फोर्स होगी वो होगी आई, उसकी जो लंबाई है बी है, साइन। अब यहां पे कुछ एंगल बन रहा होगा, लेट से अल्फा। कैसे देखो, इसमें जो करंट जा रहा है वो इधर है, तो ये हमारे लिए हो गया इसका एल, मैं हटा दूंगा अभी इसको, ये एल हो गया, और मैग्नेटिक फील्ड जा रही है ऐसे, तो ये जो एंगल बनेगा इनके बीच का वो अल्फा होगा, जो बार बार चेंज हो रहा है, है ना। समझ रहे हो क्या कह रहा हूं मैं? ये कह रहा हूं कि ये हमारे पास इसकी लंबाई है और ये मैग्नेटिक फील्ड है। अब इसकी लंबाई, मैग्नेटिक फील्ड तो फिक्स है, लेकिन लंबाई तो चेंज हो रही है। अब अगर आप टॉप से देखो तो मैग्नेटिक फील्ड और एल के बीच में एंगल बार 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 चेंज होगा। तो अभी के लिए ये एंगल अल्फा है। अगर ये एंगल अल्फा है तो मैंने यहां पे पुट कर दिया अल्फा, ठीक है। ऑल्सो जो मैग्नेटिक फील्ड हमारे पास नीचे वाले पे होगी, यानी कि ये अगर हमारे पास बी है, ये सी है, तो ये हो गया बीसी। तो जो बीसी पे हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड लग रही होगी वो होगी आई बी साइन अल्फा होगा या 180 माइनस अल्फा होगा। अकल लगाओ, 180 माइनस अल्फा कैसे, यहां पे ये एल है, ये बी है, तो ये एंगल अल्फा हो गया। यहां पे ये एल है, ये एल है, और ये वाला जो है वो बी है, समझ रहे हो। तो ये एंगल लेना है, अगर ये एंगल अल्फा है तो ये एंगल 180 माइनस अल्फा होगा, क्योंकि जो करंट है उसकी डायरेक्शन इस वाले में इधर है तो इस वाले में इधर है, तो एंगल कितना हो जाएगा 180 माइनस अल्फा। एंड बड़ी अच्छी बात यह है कि साइन 180 माइनस अल्फा जो होता है वो साइन अल्फा ही होता है, साइन अल्फा ही होता है। साइन 180 माइनस अल्फा जो होता है वो साइन अल्फा ही होता है।
फॉर्मूला होता है आई इंटू में लंबाई इंटू में मैग्नेटिक फील्ड इंटू में साइन अल्फा। यहाँ पे भी होगा आई इंटू में लंबाई जो कि बी है इंटू में मैग्नेटिक फील्ड, और साइन 180 माइनस अल्फा क्या हो गया हमारे पास, साइन अल्फा ही हो गया, साइन अल्फा ही हो गया। तो अब हो क्या रहा है देखो, ये जो ए बी पे फोर्स है और जो सी डी पे फोर्स है वो भी इक्वल और अपोजिट है। अब जो बीसी पे फोर्स है और एडी पे फोर्स है वो भी इक्वल और अपोजिट होगी। कैसे? इसमें यहां पे है एल, यहां पे है बी, तो एल क्रॉस बी से फोर्स ऊपर आ जाएगी। इसमें यहां है एल, यहां पे है बी, तो एल क्रॉस बी से फोर्स नीचे आ जाएगी। यानी कि यहां पे जो फोर्स आएगी वो नीचे आएगी, यहां पे जो फोर्स आएगी वो ऊपर आएगी। अब अगर ये लूप है मेरे पास, तो यहां की फोर्स ऊपर है, यहां की फोर्स नीचे है, तो दोनों फोर्स एक दूसरे के साथ सेम लाइन ऑफ एक्शन पे हैं और अपोजिट हैं, तो कैंसिल आउट हो जाएंगे, है ना भाई। तो क्या ऐसा कहना ठीक है कि as force on A B is equal and opposite to force on CD, force on CD also force on AD is again equal and opposite to force on what? BC। तो इसका सीधा सीधा मतलब हो जाता है कि इस लूप पे जो नेट फोर्स लगने वाली है वो जीरो है। इसका मतलब है ये लूप ना तो आगे जाने वाला है ना ही पीछे जाने वाला है। ये लूप आगे पीछे आगे पीछे कहीं नहीं जाएगा, इस पे जो नेट फोर्स लगेगी वो जीरो है। लेकिन क्या इस पे टॉर्क लगेगा? आओ जरा समझे। टॉर्क कब लगता है? जब दो इक्वल और अपोजिट फोर्स हो लेकिन उनका लाइन ऑफ एक्शन भी सेम हो। अब ये वाली जो फोर्स है ये ऊपर की तरफ है और ये वाली जो फोर्स है वो नीचे की तरफ है, तो इनका लाइन ऑफ एक्शन तो सेम है, तो ये तो कोई टॉर्क नहीं पैदा करेंगे। लेकिन ये वाली जो फोर्स है वो इधर है और ये वाली जो फोर्स है वो इधर है, यानी कि ये वाली जो फोर्स लग रही है वो अंदर लग रही है और ये वाली फोर्स जो है बाहर लग रही है। तो क्या इनका लाइन ऑफ एक्शन डिफरेंट है? यस। अगर इनका लाइन ऑफ एक्शन डिफरेंट है तो क्या ये एग्जर्ट करेंगे टॉर्क? तो बिल्कुल है। As line of action, line of action मतलब किस लाइन पे फोर्सेस लग रही है, as line of action of force on A B and force on C D is not same, so these forces will exert टॉर्क। ये फोर्सेस क्या एग्जर्ट करने वाली हैं? टॉर्क। और हमें वही तो निकालना है कि कितना टॉर्क, कितना टॉर्क लगेगा इस पे। आ जाओ, तो टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता है भैया? इलेवेंथ क्लास याद करेंगे। टॉर्क का फॉर्मूला होता है ईदर फोर्स इनटू में इनके बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस, इनटू में इनके बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस। अब इधर फोर्स, जो फोर्स टॉर्क लगा रही है वो तो कौन सी फोर्स है, ए बी की है या सी डी की है, which is I L B, I L B. और इनके बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना होगा भाई? देखो अगर <coughs> ये ऊपर से देखा जाए तो ये मैं ए डी बना रहा हूं, ए डी, ये ए है, ये डी है, ऊपर से देखा जाए तो। तो ये जो फोर्स है इधर, ये हमारे पास ए बी पे लगने वाली फोर्स है, और ये जो फोर्स है हमारे पास ये सी डी पे लगने वाली फोर्स है। तो इनके बीच का जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस हुआ वो ये हुआ, सही है। अब अगर ये वाला एंगल मान लो हमारे पास थीटा है और ये वाली चौड़ाई जो है वो बी है, तो इसके सामने वाला कौन हो गया? B sine theta. तो यहां पे परपेंडिकुलर डिस्टेंस आ जाएगा B sine theta. Capital B magnetic field है और स्मॉल बी उसकी चौड़ाई है। तो आई को अलग लिया, एल इंटू में बी को अलग ले लिया और साथ में आ गया बी साइन थीटा। क्या आप एल इंटू में बी को जानते हो? क्या आप एल इंटू में बी को जानते हो? एरिया है। तो क्या अगर मैं एल इंटू में बी की जगह इसका एरिया लिख दूं तो आई ए बी साइन थीटा आ गया। अब ये हमारे पास टॉर्क आया है अगर हमारे लूप में एक ही टर्न हो, अगर इसमें एन नंबर ऑफ टर्न्स हो, for n number of turns, for n number of turns, अगर इसके पास एन टर्न्स होंगे तो टॉर्क का formula N I A B sine theta है। मैंने इसको ऐसे याद किया था, बीना साइन थीटा जल्दी याद रहता है। वैसे बहुत सारे नाम बन जाएंगे, बीना, बानी, निब्बा, सॉरी जो भी प्रकार से आप इसका नाम देखना चाहो, बट यहाँ पे एन नंबर ऑफ टर्न्स है, आई कितना करंट है, बी मैग्नेटिक फील्ड है, ए यहाँ पे एरिया ऑफ द लूप है, एंड थीटा जो एंगल है जो बार बार चेंज हो रहा है इस केस में, है ना भाई। तो ये जो टॉर्क है वो हमारे एक रेक्टेंगुलर कॉइल पे लगेगा अगर रेक्टेंगुलर कॉइल को यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाता है। तो ये डेरिवेशन आसान नहीं है, सच कह रहा हूं। ज्यादातर डायग्राम में बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि कैसे एंगल अल्फा आया, थीटा आया। अगर ऐसा है तो वीडियो को एक बार रोक के वापस चले जाओ पीछे, कोई जल्दबाजी नहीं है, और दोबारा समझो कि डायरेक्शन कैसे दिखाई है, बिना डायरेक्शन के कंफ्यूजन होगी ही होगी। डन है, चलें आगे चलें। फिलहाल अगर आपने पॉज करके बैकग्राउंड जाके देख लिया इसको तो चलो आओ। अब बात करते हैं मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर की। आप कह सकते हो कि मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर एक प्रकार से इस चैप्टर का आ, एक आ, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मैं बताता हूं क्यों ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। सुनो, देखो मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर ना पहले अगर आप लास्ट पीवाई क्यूज देखोगे तो ज्यादा नहीं आया हुआ एग्जाम में। बताता हूं उसके पीछे का रीजन क्या, बिकॉज पहले इस चैप्टर में एक और इंपॉर्टेंट डिवाइस था जिसका नाम है साइक्लोट्रॉन। तो अगर आप कोई पुरानी किताब उठाते हो जिसमें पुराना सिलेबस भी होता है पीवाई क्यूज वाली, तो आपको उसमें साइक्लोट्रॉन बहुत मिलेगा। साइक्लोट्रॉन एक बहुत अच्छा डिवाइस था। अब एक चैप्टर से कोई एक डिवाइस के ऊपर क्वेश्चन ज्यादा आते थे, वो है साइक्लोट्रॉन। लेकिन क्योंकि अब साइक्लोट्रॉन इस वाले चैप्टर से डिलीट हो गया, तो अब या लास्ट दो साल से आप देखो कि मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर के ऊपर काफी सवाल आने लग गए हैं। पहली बात तो मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर का मतलब क्या होता है, एक गैल्वेनोमीटर होता क्या है आप सबको पता है। एक गैल्वेनोमीटर होता है जो बहुत छोटे छोटे माइन्यूट करंट्स को भी कैलकुलेट कर सकता है, है ना भाई। एक एमीटर और एक गैल्वेनोमीटर में फर्क क्या होता है आपको पता है सबको। Galvanometer, galvanometer can only detect और कैलकुलेट और calculate very small values of current like in micrometers, microamperes. Galvanometer एक ऐसा डिवाइस है जो बहुत छोटे करंट को नापने नापने के लिए भी नहीं, एक्चुअली सिर्फ डिटेक्ट करने के लिए, बिकॉज माइक्रो एम्पियर्स में ये मैक्सिमम मैक्सिमम आप कह लो मिली में गलती चला जाए चला जाए, लेकिन आप सोचो कि मैं इसे एक एम्पियर, दो एम्पियर, दस एम्पियर नाप सकूं, इम्पॉसिबल है, तो पचास सौ तो भूल ही जाओ। उसके लिए हम लोग एमीटर यूज करते हैं। एमीटर एक्चुअली में करंट को मेजर करने के लिए बनाया गया था, नापने के लिए बनाया गया था, लेकिन गैल्वेनोमीटर बनाया गया था सिर्फ करंट की प्रेजेंस शो करने के लिए, वो भी ऐसे करंट जो बहुत मुश्किल से डिटेक्ट होते हैं, जो कि बहुत छोटे होते हैं। अब उसमें बहुत अलग अलग प्रकार के हमारे पास गैल्वेनोमीटर आते हैं, उनमें से एक है हमारे पास मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर, जिसके एक्चुअली गैल्वेनोमीटर बहुत अलग अलग प्रकार के होते हैं। तो जो मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर होता है उसमें अंदर एक कॉइल होती है, वो घूमती है। पहले मैं आपको इसका एक रफ डायग्राम बना के दिखाता हूं, उसके बाद हम इसको एक वीडियो के थ्रू भी देखेंगे। अब मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर किस प्रिंसिपल पे काम करता है, किस नियम पे काम करता है, तो ये रहा कि जब भी एक करंट कैरिंग कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाएगा तो उस पर एक टॉर्क लगेगा और उसकी मदद से हम करंट निकालेंगे। तो आप चाहो तो इसका प्रिंसिपल लिख सकते हो, मैं बोल के लिखवा देता हूं टाइम बचाने के लिए, आप वीडियो को पॉज करके लिख लेना। प्रिंसिपल क्या है भैया इसका, whenever a current carrying conductor is kept in magnetic field it experience force and current carrying loop in magnetic field experiences torque. Current carrying conductor को रखेंगे तो फोर्स लगेगी, और अगर वो लूप होगा तो वही फोर्स उसके ऊपर टॉर्क पैदा करने वाली है। अब ये कैसा बना होता है, कैसा दिखता है, आओ जरा समझें।
हमने यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड ली थी वो एकदम यूनिफॉर्म थी, यहाँ पे एकदम स्ट्रेट मैग्नेट्स ली थी। लेकिन गैल्वेनोमीटर में एक्चुअली में जो मैग्नेट्स ली जाती हैं वो रेडियल मैग्नेटिक होती, रेडियल मैग्नेट्स होती हैं। अब ये रेडियल मैग्नेट्स क्या होता है मैं आपको बताता हूं, लेकिन उससे पहले ये हमारे पास एक लूप है। अब इस लूप में होता क्या है भाई कि यहां पे हम लोग रेडियल मैग्नेटिक फील्ड लेते हैं। अब रेडियल मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है, ये हो सकता है आपके लिए एक नया शब्द हो, रेडियल मैग्नेटिक फील्ड एक नया शब्द हो। जैसे यहां पे नॉर्थ ले लिया और यहां पे ये सब बहुत मेहनत से बनाया था मैंने, सब मिट गया। हाँ, और यहां पे हमने साउथ ले लिया, लेकिन हमने इस बार फ्लैट नॉर्थ या फ्लैट साउथ नहीं लिया, अगर आप देखो तो, है ना, हमने यहां पे कुछ सेमी सर्कल कह लो ऐसी शेप की मैग्नेट्स लिए हैं, और इनको लेने के पीछे का कोई कारण है, ऑब्वियस सी बात है कोई कारण है, वो कारण भी हम लोग जानेंगे क्या कारण रहा। हम्म, कोई ना कोई कारण है बेटा, पांच मिनट में वो कारण भी आ रहा है। अब यहां पे हमारे पास जो मैग्नेटिक फील्ड निकलेगी वो ऐसे निकलेगी, <clears throat> सीधी तो आएगी नहीं, बिल्कुल ऐसे। और ये हमने ले रखा है सॉफ्ट आयरन कोर, और यहां से निकल के अंदर से निकल के यहां जाएंगी, अंदर से निकल के यहां जाएंगी, अंदर से निकल के यहां जाएगी, यहां जाएगी और यहां जाएगी। बता रहा हूं ऐसी मैग्नेटिक फील्ड लेने का कारण क्या है, बट <clears throat> ले लिया अब तो। अब इस सॉफ्ट आयरन कोर के ऊपर हमारी यहां पे कॉइल लिपटी रहती है। अब इस कॉइल <coughs> सॉरी इस कॉइल के नीचे यहां पे एक ऊपर कह लो नीचे कह लो, मतलब देखने का नजरिया, यहाँ पे एक स्प्रिंग रहता है। इस स्प्रिंग पे यहाँ पे एक पॉइंटर रहता है, पॉइंटर, और यहां पे हमारे पास एक स्केल रहता है जिसपे जीरो, माइनस वन, माइनस टू ऐसे करके लिखा रहता है। ये गिनती तो खैर बाद में लिखते हैं। ऑब्वियसली बात है यहाँ पे एक प्रॉपर पूरा का पूरा मैकेनिज्म होता है, ये पूरा का पूरा एक मैकेनिज्म है, वो सब हमें नहीं बात करनी है। हमें बात करनी है कि बेसिक बेसिक यहाँ पे एक स्प्रिंग लगा होता है, बहुत सेंसिटिव स्प्रिंग लगा रहता है, और ये हमारा पॉइंटर है जो हमें हमारी रीडिंग देता है। ये हमारे पास सॉफ्ट आयरन कोर है। सॉफ्ट आयरन क्यों ले रहे हैं, सबका कारण मिलेगा आपको, ठीक है ना। अब ये बेसिक, और ये कॉइल है, कॉइल में इधर से एक पॉजिटिव होता है और इधर से एक नेगेटिव होता है। आप ऐसे ऐसे इमेजिन कर लो, ऐसे इमेजिन कर लो, एक ही बात है, ठीक है।
अब ये काम कैसे करने वाला है मैं बताऊंगा। इसमें यहां से करंट पास करेंगे, इस पर टॉर्क लगेगा, ये घूमेगा, घूमने से स्प्रिंग में खिंचाव पैदा होगा, ये पॉइंटर उधर उधर भागेगा और करंट की रीडिंग देगा। यानी काम तो टॉर्क पे कर रहा है। लेकिन इससे पहले एक वीडियो देखो जहां पे गैल्वेनोमीटर को खोल के अंदर से देखते हैं कि क्या वो एक्चुअली में ऐसा मिलता जुलता दिखता है कि नहीं। आओ,
ये है एक असली गैल्वेनोमीटर और ये है जो ट्वेल्थ क्लास की NCERT में दिया गया गैल्वेनोमीटर। तो क्या हमारा असली गैल्वेनोमीटर के अंदर वैसा ही सब कुछ होता है जो हमें पढ़ाया जाता है? आओ जरा इसको खोल के चेक करते हैं। तो पीछे की कवरिंग खोलने के बाद ये कुछ ऐसा दिख रहा है। अभी बहुत सारी चीजें और खोलनी पड़ेंगी हमें। अभी मुझे ये जो रीडिंग्स हैं इसका चार्ट निकालना पड़ेगा। आपको मैं थोड़ा जूम करता हूँ। ये जो चीज़ आपको दिख रही है ये, ये हमारे पास इसका स्प्रिंग है और स्प्रिंग के साथ हमारा ये जो पॉइंटर है ये कनेक्टेड है। आप देख सकते हैं इसमें कैसे टेंशन पैदा हो रहा है। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ जो कि एक गैल्वेनोमीटर की जान होती है वो है इसकी रेडियल मैग्नेटिक फील्ड। अब ये जो दो चीज़ें आप देख रहे हैं, ये और ये, ये इसके रेडियल मैग्नेटिक फील्ड्स के लिए मैग्नेट्स हैं। आप देख सकते हैं कि ये मैग्नेट है, चुंबक है, इस पर चिपक गई है। कि शेप हर एक ट्वेल्थ का बच्चा जानता है कि ये क्यों लगाई जाती होंगे। इसके अंदर कॉपर वायर के टर्न्स भी लगे हुए हैं। जैसे मैं करंट पास कराता हूँ ये घूमता है इसके अंदर। तो हमारी पढ़ाई कराई गई जो है वो बिल्कुल, अ, सही है।
तो हाँ, रफली समझ गए होगे यार, मतलब ऑब्वियसली बात है जब तक उस पर काम नहीं करोगे, खुद से बनाओगे नहीं तो और ज्यादा बेहतर नहीं समझ पाओगे, बट रफ रफ आइडिया हो गया होगा कि गैल्वेनोमीटर एक्चुअली में दिखता कैसे। अब ये काम कैसे करता है जरा समझिए। मान लो मैंने इसके अंदर से यहां से एक करंट पास कराया। पहले इसकी वर्किंग को समझते हैं ओरली, फिर मैथमेटिकली भी समझेंगे। अब जैसे ही मैंने, और हर एक चीज के पीछे का कारण आएगा कि सॉफ्ट आयरन क्यों लिया, रेडियल मैग्नेटिक फील्ड क्यों ली, एटसेट्रा एटसेट्रा। जब कोई मैग्नेटिक फील्ड ऐसे एक पर्टिकुलर पॉइंट पे जा रही हो, है ना, इसे रेडियल मैग्नेटिक फील्ड कह देते हैं, रेडियल, जैसे कि सर्कल के रेडियस जाते हैं। अब मैं अगर यहां से कुछ करंट पास कराऊंगा तो क्या पहली बात, इस पूरी कॉइल पे, जो कॉइल है इस पे टॉर्क लगेगा, बिकॉज अभी पढ़ा current carrying loop kept in magnetic field experiences some torque, तो टॉर्क तो लगेगा। अब उस टॉर्क की वजह से ये पूरी की पूरी कॉइल जो है वो घूमेगी। उसके घूमने की वजह से यहां पे एक ऐसा सेटअप लगा हुआ है कि स्प्रिंग में खिंचाव पैदा होगा। उसके घूमने से यहां पे एक स्प्रिंग में एक खिंचाव पैदा होगा, टॉर्शन स्ट्रेन पैदा होगा, टेंशन पैदा होगी। और फिर से ऐसा मैकेनिज्म लगा हुआ है कि इसके घूमने से ये जो पॉइंटर है ये इधर या इधर जाएगा। अगर ये स्प्रिंग ऐसे घूमा तो मान लो इधर चला जाएगा, ऐसे घूमा तो इधर, तो अगेन ये प्लस वन है, ये माइनस वन है, कुछ भी समझ लो यार, ये तो गिनती तो हम बाद में लिख देंगे, गिनती तो पहले लिखी भी नहीं जाती, समझाऊंगा सब। और इस पॉइंटर के घूमने से हम इसकी रीडिंग को कैलकुलेट कर लेंगे। ऑब्वियस बात है, बहुत बड़ा टॉपिक है मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर, पेड बैचेस के अंदर दो क्लासेस पूरा चलता है दो घंटा, या वन शॉट है तो उसको मैं पंद्रह बीस मिनट में समझाना चाहूंगा आपको कि यहां से करंट पास करा, इस कॉइल पर टॉर्क लगा, ये घूमा, स्प्रिंग में खिंचाव पैदा हुआ, पॉइंटर जो है वो इधर उधर गया, ठीक है।
अब कुछ सवाल, पहला, हमने यहाँ पे सॉफ्ट आयरन क्यों लिया? आंसर है, अगले चैप्टर में आप पढ़ोगे सॉफ्ट आयरन एक बहुत अच्छा मैग्नेटिक सब्सटेंस है। उसकी खास बात यह है कि अगर आप इसे एक बार मैग्नेटिक फील्ड में रख दो और उसके बाद मैग्नेटिक फील्ड को रिमूव कर दो तो ये डीमैग्नेटाइज भी हो जाता है। वहीं पे बाकी जो आयरन होते हैं, cast iron, pig iron, wrought iron, अगर आप इन्हें मैग्नेटिक फील्ड में एक बार रखते हो तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ हद तक ये एक परमानेंट मैग्नेटाइजेशन अचीव करता है। बट ये भाई साहब soft iron temporary magnetization achieve करते हैं। सेकेंडली, क्या अगर मैं यहां पे सीधी मैग्नेटिक फील्ड लेता ऐसी वाली, तो टॉर्क का फॉर्मूला क्या आता मेरे पास? टॉर्क का फॉर्मूला आता बीना साइन थीटा, और थीटा बार बार चेंज होता है जिसकी वजह से टॉर्क चेंज होता है। लेकिन इस केस में मैं चाहता हूं कि जो मेरा टॉर्क हो वो कांस्टेंट हो जाए, क्योंकि मैं चाहूंगा कि मैं जब भी एक certain amount of current pass करूं तो मेरा जो पॉइंटर है वो सर्टन अमाउंट में ही डिफ्लेक्शन है, ताकि हर बार रीडिंग सेम आए, तभी तो गैल्वेनोमीटर काम आएगा। तो उसके लिए मुझे कांस्टेंट टॉर्क पैदा करना था, तो कुछ ऐसा करना था कि जो थीटा है वो 90 डिग्री हो जाए या ऐसा कोई एंगल हो जाए जो फिक्स हो। तो हमने इसको सॉफ्ट आयरन कोर को भी ऐसा लिया और मैग्नेटिक फील्ड देखो ऐसे लेने से क्या हुआ, इसने हमेशा सरफेस के साथ एंगल क्या बनाया 90, और हमेशा एंगल 90 बनाया तो टॉर्क में से साइन थीटा वाला में जो साइन थीटा वाला हिस्सा है वो हट ही गया, तो टॉर्क कांस्टेंट हो गया, है ना भाई। और इसकी वर्किंग समझते हैं। जैसे मैंने इसके अंदर करंट पास कराया तो इस पे एक टॉर्क पैदा हुआ, ठीक है ना, ये टॉर्क ऑन कॉइल पैदा हुआ और इस टॉर्क की वजह से यहां पे एक टॉर्शियन स्ट्रेन पैदा हुआ, इसको मैं टाउ एस बोल देता हूं। अब टॉर्क का फॉर्मूला वैसे होता है B I N A by B I N A sine theta, और टॉर्शियन स्ट्रेन का फॉर्मूला के थीटा होता है, इलेवेंथ क्लास में पढ़ा था। फोर्स का फॉर्मूला के एक्स था और टॉर्क का फॉर्मूला के थीटा था। अब साइन थीटा जो है ये अलग एंगल है भाई, कंफ्यूज मत होना, ये जो साइन वाला एंगल है ये अलग है और थीटा यहाँ पे डिफ्लेक्शन है, तो यहाँ पे कंफ्यूजन ना हो तो मैं इसको अल्फा ले लेता हूं, चलो अल्फा, ठीक है। ये अल्फा क्या है, कितना डिफ्लेक्शन पैदा हो रहा है इस स्प्रिंग की वजह से। तो यहां पे मेरे पास आ गया है B I N A, theta तो 90 कर दिया हमने रेडियल मैग्नेटिक फील्ड लेके, साइन 91 हो गया, तो यहां से अल्फा की वैल्यू कितनी आ गई, बी एन ए बाय के, और आई को मैंने बाहर ले लिया है। अब जो पूछने जा रहा हूं बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, मैंने अभी तक भाई साहब लगभग दो घंटे से ऊपर का वन शॉट हो गया होगा, ये तीन घंटे के आसपास जा रहा होगा, मैंने अभी तक आपसे एक सवाल नहीं पूछा, दो घंटे का तो हो गया होगा।
एक भी सवाल नहीं पूछा। कमेंट सेक्शन में मुझे इसका आंसर चाहिए चाहिए। अगर मैंने एक गैल्वेनोमीटर, आप सभी ने अपनी अभी अभी एक गैल्वेनोमीटर देखा वीडियो में, अगर मैं एक गैल्वेनोमीटर को बना के पैक कर दूं तो क्या ये जो ब्रैकेट वाला हिस्सा है ये कांस्टेंट होगा या वेरिएबल होगा? अगर मैं एक गैल्वेनोमीटर को बना के पैक कर देता हूं तो ये बी, एन, ए और के ये एक गैल्वेनोमीटर के लिए कांस्टेंट होंगे या वेरिएबल होंगे? जल्दी से कमेंट सेक्शन पे इसका आंसर दो ईमानदारी से पूरी। क्या ये बी, एन, ए और के कांस्टेंट होंगे या वेरिएबल होंगे? तो आंसर है बी, एन, ए और के कांस्टेंट होंगे, बिकॉज बी क्या है? मैग्नेटिक फील्ड, एन क्या है? नंबर ऑफ टर्न्स, ए क्या है? एरिया, और के क्या है? Spring constant. ये सब एक गैल्वेनोमीटर के लिए हो जाएंगे कांस्टेंट। अब अगर ये सारे के सारे एक गैल्वेनोमीटर के लिए कांस्टेंट हो जाएंगे तो मैं इसको एक नया कांस्टेंट बोल रहा हूं विच इज जी। यहां पे आप समझ सकते हो कि जो जी है ये हो गया है बी एन ए बाय के, जिसको हम लोग गैल्वेनोमीटर कांस्टेंट भी कहते हैं, जिसको हम लोग गैल्वेनोमीटर कांस्टेंट भी कहते हैं, बिकॉज एक गैल्वेनोमीटर के लिए एक कांस्टेंट रहता है। और अगर जी यहां पे कांस्टेंट है तो क्या ऐसा कह सकते हैं कि जो डिफ्लेक्शन प्रोड्यूस्ड हो रहा है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या है? करंट है। जो भी डिफ्लेक्शन यहां पे पैदा हो रहा है, प्रोड्यूस हो रहा है, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू करंट है। और यही तो हम चाहते थे, हम यही तो चाहते थे भाई कि जब हम इसके अंदर करंट पास कराएं इसमें एक डिफ्लेक्शन हो, और जब हम ज्यादा करंट पास कराएं तो ज्यादा डिफ्लेक्शन हो, कम करंट पास कराएं तो कम डिफ्लेक्शन हो। मैंने एक एम्पियर पास कराया, इस पे डिफ्लेक्शन हुआ दस डिग्री का, तो एक एम्पियर पास कराया, एक एम्पियर से मेरा कहने का मतलब है एक माइक्रो, बिकॉज गैल्वेनोमीटर एक एम्पियर नहीं नाप सकता। एक एम्पियर करंट पास कराया, दस डिग्री का डिफ्लेक्शन हो गया। दो एम्पियर पास कराया, बीस डिग्री का हो गया। तीन कराया, तीस का हो गया। एक डिग्री पास कराया, इतना हुआ दस डिग्री, मैंने पर्ची पे लिख दिया वन। दो पास कराया, इधर आ गया, दो लिख दिया, तीन लिख दिया, ऐसे करके पर्ची पे लिख दिया। और वैसे बात है हाथ से नहीं लिखा, प्रिंट किया, और अब तो ये सब स्टैंडर्ड तरीके से बन भी गया है, बट ठीक है, मैंने ऐसा बनाया और मैंने गैल्वेनोमीटर पैक करके आपके घर में भेज दिया। अब आपने अपने घर में जाके जब एक X amount of current pass कराया होगा तो उतना ही डिफ्लेक्शन मिलना चाहिए जो मैं पैक करते वक्त कर रहा था। तो अगर आपको डिफ्लेक्शन यहां तक मिला तो ऑब्वियस सी बात है वो करंट एक एम्पियर ही होगा। और अब आप गैल्वेनोमीटर को नाप, गैल्वेनोमीटर से करंट को या करंट को डिटेक्ट कर सकते हो, नाप सकते हो, जो करना आप कर सकते हो। द पॉइंट इज कि यहां पे आपका एक गैल्वेनोमीटर तैयार हो गया है जिसके अंदर आपने क्या पास कराया, करंट, और वो एक हर एक करंट पे, हर एक करंट पे एक सर्टेन डिफ्लेक्शन दे रहा है जो कि हम चाहते भी थे। ठीक है जी, तो ये तैयार हो गया हमारा गैल्वेनोमीटर। अब सेंसिटिविटी ऑफ गैल्वेनोमीटर क्या होता है? गैल्वेनोमीटर बनाने का मकसद क्या था? गैल्वेनोमीटर बनाने का मकसद था कि हम एक छोटे से छोटे करंट को भी डिटेक्ट कर सकें।
तो अब जल्दी से बताओ, अगर आप एक गैल्वेनोमीटर, अच्छा गैल्वेनोमीटर बनाना चाहते हो तो आप क्या चाहते हो कि कम से कम करंट पे ज्यादा से ज्यादा डिफ्लेक्शन हो या ज्यादा से ज्यादा करंट पे कम से कम डिफ्लेक्शन हो? मन में सोच लो आप क्या चाहते हो। एक अच्छा गैल्वेनोमीटर क्या है जो कम से कम करंट पे ज्यादा डिफ्लेक्शन दे या ज्यादा से ज्यादा करंट पे कम से कम? तो ऑब्वियस सी बात है आप चाहते हो कि कम से कम करंट पे ज्यादा से ज्यादा डिफ्लेक्शन दे। अच्छा, एग्जाम में ये सवाल बड़े आते हैं, हमने रेडियल मैग्नेटिक फील्ड क्यों लिए ताकि टॉर्क कांस्टेंट हो जाए, सॉफ्ट आयरन क्यों लिया, वो सब लिख लेना भैया अपनी अपनी भाषा में, ठीक है ना, बहुत आते हैं सवाल। चलो, तो आप क्या चाहते हो? आप चाहते हो कि मेरे पास एक ऐसा गैल्वेनोमीटर हो जो कम से कम करंट पे ज्यादा से ज्यादा डिफ्लेक्शन दे, बिकॉज इसको बनाया ही कम से कम करंट डिटेक्ट करने के लिए गया था। तो सेंसिटिविटी ऑफ गैल्वेनोमीटर क्या होता है? इसकी दो सेंसिटिविटी होती है, एक होता है current sensitivity, current sensitivity, current sensitivity क्या होता है? Deflection produced, deflection produced per unit current, deflection produced per unit current. तो अगर मैं बोलूं कि करंट सेंसिटिविटी क्या है, तो करंट सेंसिटिविटी है कितना डिफ्लेक्शन आपने प्रोड्यूस किया, कितना डिफ्लेक्शन आपने प्रोड्यूस किया पर यूनिट करंट। अगर आपने कम से कम करंट में ज्यादा से ज्यादा डिफ्लेक्शन किया है तो करंट सेंसिटिविटी ज्यादा है, समझ रहे हो ना। अब क्या अल्फा बाय आई, अगर आप इस फॉर्मूले से बात करें, क्या अल्फा बाय आई जी है, क्या अल्फा बाय आई जी है, और क्या जी जो है वो बी एन ए बाय के है, क्या जी जो है वो हमारे पास B N A by K है? यस, तो जी की जगह मैं लिख सकता हूं बी एन ए बाय के। तो अगर आप एक ऐसा गैल्वेनोमीटर बनाना चाहते हो जिसकी करंट सेंसिटिविटी ज्यादा हो, मतलब वो कम से कम करंट पे ज्यादा से ज्यादा डिफ्लेक्शन करे, तो आपको जी की वैल्यू को ज्यादा से ज्यादा रखना है। और जी की वैल्यू ज्यादा से ज्यादा कैसे होगी? जब बी यानी मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा होगी, एन यानी कि नंबर ऑफ टर्न ज्यादा होंगे, ए यानी कि एरिया ज्यादा होगा और के यानी कि स्प्रिंग कांस्टेंट कम होगा। यह बात ध्यान रखना, प्रैक्टिकली अगर मैं बी को बढ़ाऊंगा तो गैल्वेनोमीटर बड़ा और भारी हो जाएगा, एरिया को बढ़ाऊंगा तो बड़ा होगा, और के को कम कर दूंगा तो स्प्रिंग नाजुक होता रहेगा, कमजोर होता रहेगा, उसकी लाइफ कम होती चली जाएगी।
जिसकी वजह से जो एक्चुअली एक तरीका हमारे पास बचता है वो हमारे पास कौन है भैया, वो हमारे पास है कि आप नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाओ, बिकॉज बी और ए को बढ़ाने से गैल्वेनोमीटर बड़ा और भारी हो जाएगा, के को कम करने से स्प्रिंग बहुत नाजुक होता चला जाएगा या उसका नेचर बदलेगा। But the main point is कि अगर आपको एक्चुअली में प्रैक्टिकली करंट सेंसिटिविटी बढ़ानी है, the only option is number of turn. Theory में आपसे कोई पूछता है तो बी बढ़ाओ, एन बढ़ाओ, ए बढ़ाओ, के कम करो, लेकिन प्रैक्टिकली नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं। करंट सेंसिटिविटी के साथ साथ हम एक और चीज नापते हैं, वो है वोल्टेज सेंसिटिविटी। अब यहाँ पे वोल्टेज सेंसिटिविटी क्यों आ रहा है मैं आपको अभी समझाऊंगा, क्योंकि वोल्टेज सेंसिटिविटी क्यों, क्योंकि ना अभी हम पढ़ने वाले हैं कि हम गैल्वेनोमीटर को एमीटर में कैसे कन्वर्ट करते हैं और गैल्वेनोमीटर को वोल्टमीटर में। क्योंकि हम गैल्वेनोमीटर को वोल्टमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो आपको वोल्टेज सेंसिटिविटी पता होनी चाहिए। Again deflection produced, deflection produced per unit voltage, deflection produced per unit voltage, कितना डिफ्लेक्शन पैदा हुआ है डिवाइडेड बाय वोल्टेज। तो वोल्टेज सेंसिटिविटी क्या बन गया, कितना डिफ्लेक्शन आया पर यूनिट वोल्टेज। अब डिफ्लेक्शन को हम लोग किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं अभी तक, अल्फा से, और वोल्टेज को कर रहे हैं वी से, मतलब तो अल्फा, क्या मैं वी की जगह I R लिख दूं? बिल्कुल। अगर वोल्टेज सेंसिटिविटी अल्फा अपॉन में I R है तो क्या अल्फा अपॉन आई को पहचानते हो आप? हाँ भाई बिल्कुल पहचानते हैं, अल्फा अपॉन आई तो करंट सेंसिटिविटी ही है। तो क्या मैं वोल्टेज सेंसिटिविटी को करंट सेंसिटिविटी अपॉन में रेजिस्टेंस लिख सकता हूं? यस। और क्या मैं वोल्टेज सेंसिटिविटी को current sensitivity G by R भी लिख सकता हूं, और जी को मैं B N A by K R भी लिख सकता हूं। यानी कि करंट सेंसिटिविटी और वोल्टेज सेंसिटिविटी में सिर्फ वन अपॉन आर का फर्क है। यानी आप वोल्टेज सेंसिटिविटी को एक और तरीके से बढ़ा सकते हो, वो है रेजिस्टेंस को कम करके। बाकी करंट सेंसिटिविटी का रेजिस्टेंस से कोई लेना देना नहीं है। डन है, ठीक है। ये हुआ गैल्वेनोमीटर। अब हम लोग बात करने वाले हैं कि हम कैसे एक गैल्वेनोमीटर को एमीटर और गैल्वेनोमीटर को वोल्टमीटर में कन्वर्ट करेंगे। आई होप आप सभी ने एमीटर और वोल्टमीटर देखा हो, है ना। इनमें कुछ डिफरेंस होते हैं। क्या डिफरेंस होते हैं? आप सबको गैल्वेनोमीटर और एमीटर में डिफरेंस पता है? सबको पता है? नहीं पता है तो यहां लिख देता हूं, चलो आओ। इनमें काफी डिफरेंसेस होते हैं बच्चों। यहाँ पे अगर हम जल्दी जल्दी में, चलो ऐसा करो, ये मेरे पास एमीटर है और ये मेरे पास वोल्टमीटर है। जल्दी से इनके बीच में आपको कितने डिफरेंस आते हैं लिखो, वीडियो को पॉज कर लो।
मैं भी सेल बदल लूं, ये ना हो कि फिर से रिकॉर्डिंग रुक जाए। जल्दी से आप मुझे ये बताओ कि इनमें क्या क्या डिफरेंसेस आपको पता है। प्लीज कमेंट सेक्शन पे लिखना, बिकॉज मैंने आपसे आज ज्यादा सवाल कमेंट सेक्शन पे नहीं पूछे, तो कमेंट सेक्शन पे इनके बीच में डिफरेंसेस लिख दो जितने आपको आते हैं। फिर हम आगे बढ़ते हैं, बस वन शॉट खत्म ही होने वाला है, जल्दी करो, ठीक है। आई होप आपने लिख लिया हो भाई। तो एमीटर और वोल्ट मीटर में बेसिक बेसिक डिफरेंस की अगर बात करें तो ये पहला तो आप सबको पता है कि ये मेजर करता है करंट और ये मेजर करता है वोल्टेज। ये लगता है सीरीज में और ये लगता है पैरेलल में, पता होगा भैया। एक एमीटर का जो रेजिस्टेंस होता है, क्योंकि इसको सीरीज में लगाना है तो बहुत लो होना चाहिए, और क्योंकि ये पैरेलल में लगता है तो हम चाहते हैं कि ऊपर से करंट कम से कम जाए, तो ये रेजिस्टेंस का हाई होना चाहिए। एक आइडियल यानी सपनों का जो एमीटर होता है, एक ऐसा एमीटर जो हमारे सपने में आएगा, उसका रेजिस्टेंस जीरो होगा। पॉसिबल नहीं है, सपने <clears throat> सपने सपने का एमीटर मतलब ये पॉसिबल नहीं है। पर अगर हमने एक ऐसा एमीटर बना दिया जो दुनिया का सबसे अच्छा एमीटर होगा, वो कब होगा? जब उसका रेजिस्टेंस जीरो होगा, बिकॉज एमीटर सीरीज में लगता है, अब ऐसा कुछ ना कुछ तो रेजिस्टेंस होता होगा तो वो अफेक्ट करेगा, इसलिए इसका रेजिस्टेंस कम होना चाहिए। जीरो तो नहीं हो सकता बट कम होना चाहिए। जीरो हो गया तो मजा आ जाएगा। और ऐसे ही एक आइडियल वोल्ट मीटर का रेजिस्टेंस इनफाइनाइट होना चाहिए। ये डिफरेंस है, ध्यान रखना है, क्योंकि इन्हीं डिफरेंस के हिसाब से हम लोग गैल्वेनोमीटर को एमीटर और गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करेंगे। अब सबसे पहले बात करते हैं कि एक गैल्वेनोमीटर को हम वोल्ट मीटर में कन्वर्ट कैसे कर सकते हैं। बहुत सिंपल है, देखो ये हमारे पास एक गैल्वेनोमीटर है और इस गैल्वेनोमीटर के साथ हमने यहाँ पे लगा दिया एक शंट। अब ये शंट क्या होता है समझाता हूं। ये गैल्वेनोमीटर है जिसमें खुद का भी एक रेजिस्टेंस होगा जो है आरजी, ठीक है। अब गैल्वेनोमीटर से एक मैक्सिमम करंट जा सकता है, वो है आईजी। हम गैल्वेनोमीटर को एमीटर में कन्वर्ट कर रहे हैं, इसका मतलब यह है कि हम एक ऐसा डिवाइस बना रहे हैं जो पहले कम करंट नापता था, अब ज्यादा करंट नाप सकता है। सिंपल है, हम एक ऐसा डिवाइस बना रहे हैं जो पहले कम करंट नाप सकता था, अब ज्यादा नाप सकता है। अब अगर ऐसा है तो हम चाहते हैं कि अब ये पूरा का पूरा आई करंट नापे। तो हमने क्या किया, हमारा जो गैल्वेनोमीटर है उसके साथ पैरेलल में हमने एक और रेजिस्टेंस लगा दिया जिसको शंट बोलते हैं। शंट यहां पे क्या कर रहा है, अगर यहां से मैं आई करंट नापना चाहता हूं और गैल्वेनोमीटर से आईजी जा सकता है, तो जो बाकी बचा हुआ करंट होगा किरचॉफ जंक्शन लॉ के हिसाब से वो हो जाएगा आई माइनस आईजी।
तो शंट यानी एस जिसको हम शंट कहते हैं, जो कि एक रेजिस्टेंस ही है, यहां पे क्या कर रहा है, एक तो पैरेलल में रेजिस्टेंस लगाने से ओवरऑल रेजिस्टेंस कम हो जाता है, आप जानते हो टेंथ क्लास से। दूसरी बात, अगर मुझे यहां से आई करंट नापना है तो मैंने एमीटर के थ्रू आई भेजा, लेकिन बाकी एक्सेस करंट कहां चला गया, शंट में, क्योंकि गैल्वेनोमीटर से कौन सा करंट ही जाना अलाउड है, आईजी, क्योंकि उसके ऊपर अगर गया तो गैल्वेनोमीटर खराब हो जाएगा, क्योंकि बहुत छोटे करंट नापते हैं, बहुत सेंसिटिव होता है। तो यहाँ पे आई क्या है, आई है range of current. Range of current मतलब जो हम करंट मैक्सिमम नापना चाहते हैं। आरजी क्या है, रेजिस्टेंस ऑफ गैल्वेनोमीटर, गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस है ये। और आईजी क्या है, maximum current measured by galvanometer. ठीक है जी। अब अगर ऐसा है तो किरचॉफ जी के लॉ के हिसाब से हम यहां पे निकालना चाहते हैं कि शंट कितने वैल्यू का लगाएं कि मैं इससे आई नाप सकूं, ऑल्दो ये मैक्सिमम आईजी नाप सकता था। तो शंट की वैल्यू को मुझे यहां से कैलकुलेट करना है। तो किरचॉफ लॉ जी के हिसाब से अगर मैं यहाँ पे जंक्शन लॉ लगाता हूं, ओ सॉरी लूप लॉ लगाता हूं, तो जाऊंगा क्लॉकवाइज जा रहा हूं, तो करंट है हमारे पास I minus I G into में एस है, और नीचे आऊंगा तो आर जी आई जी माइनस का आ जाएगा, <clears throat> कोई गेन है नहीं, ये चला जाएगा उधर, तो I minus I G S R G I G आ जाएगा, और यहां से एस की वैल्यू आ जाएगी आर जी आई जी अपॉन में आई माइनस आई जी। तो आपको गैल्वेनोमीटर से कितना करंट जा सकता है पता होगा, रेजिस्टेंस इसका पता होगा, और आई आपको वो है रेंज जो आपको निकालना है, रेंज ऑफ करंट जो एमीटर नापना चाहते हैं। आप चाहते हो कि मैं, मान लो आप चाहते हो कि मेरा एमीटर पांच एम्पियर नापे मैक्सिमम, तो ये आई पांच है, आप चाहते हो पचास नापे तो ये पचास है, उसके हिसाब से शंट की जो वैल्यू है वो वेरी करेगी, यानी कि चेंज हो जाएगी। ये फॉर्मूला काफी इंपॉर्टेंट है। ऐसे अगर आप एक वो, ये तो भैया कुछ है ही नहीं, मतलब इसीलिए इससे एग्जाम में कुछ आता नहीं है। अगर आप एक गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करना चाहते हो जिसका रेजिस्टेंस आर जी है, तो कुछ नहीं करना, आपको उसके सीरीज में बस एक रेजिस्टेंस लगाना है। सीरीज में क्यों लगाना है, हम इसका रेजिस्टेंस हाई करना चाहते हैं, तो बस सीरीज में एक रेजिस्टेंस लगाना है और कुछ भी नहीं करना। तो गैल्वेनोमीटर जो है वो एमीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। ऑब्वियस सी बात है, पर्ची पे जो रीडिंग एम्पियर की थी अब वो वोल्ट की आएगी, बिकॉज अगेन वोल्ट अगर मैं करंट पास कराऊंगा तो डिफ्लेक्शन तो हो ही रहा है। तो जहां पहले डिफ्लेक्शन पे वन एम्पियर लिखा हुआ था, अब आपने मान लो पांच वोल्ट लगाया और वो एक सर्टेन डिफ्लेक्शन पे आया, तो पर्ची पे आप पांच वोल्ट लिखना है। वो हमारा मकसद नहीं है। मकसद ये है कि अगर मुझे गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करना है तो मुझे कुछ नहीं करना है, उसके सीरीज में बस एक रेजिस्टेंस लगा देना विच इज आर. अब यहाँ पे आप चाहो तो एक फॉर्मेलिटी के लिए इक्वेशन बना सकते हो विच इज कि जो वोल्टेज होती है वो कितनी नापेगा, ये वोल्टेज का फॉर्मूला क्या होता है, आई आर. यहाँ पे करंट कितना जा रहा है भैया, आई जी। यहाँ पे करंट जो नाप सकते हो आप वो कितना है, आई जी, और टोटल रेजिस्टेंस कितना है, आर जी प्लस आर. तो ये फॉर्मेलिटी के लिए इक्वेशन है, मुझे आज तक याद नहीं है बोर्ड में इसके ऊपर कोई अच्छा सवाल आया हो, नहीं, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके ऊपर काफी बार सवाल आया हुआ है। शंट की वैल्यू कैलकुलेट करो, कितना चाहिए होगा या कैसे कन्वर्ट करते हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो यहाँ पे ये हमारे पास बहुत आ, बड़ा वन शॉट और रिकॉर्ड करने में बहुत मुश्किल है बिकॉज एक बार ऑडियो बंद हो गई थी, आपको पता नहीं लगा होगा, एक बार लाइट चली गई थी, तो चलो खैर ये तो चलता रहता है। बट इस वन शॉट के बाद आई होप आपके सारे डाउट क्लियर हुए होंगे। मैं फिर आपको बोलूँगा क्वेश्चन आंसर्स करने हैं तो लाइव सेक्शन में जाओ, और बाकी रिकॉर्डेड में भी मैं इसके क्वेश्चन आंसर्स कराता रहूँगा। मिलते हैं अगले वन शॉट में। अगर ये वन शॉट अच्छा लगा है आपको, कुछ हेल्प मिली है आपको इससे, तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में एक प्यारा सा कमेंट छोड़िएगा। ये तो मुझे पता है आप छोड़ोगे कि अगला चैप्टर लाओ, जल्दी लाओ, बट वो भी आप छोड़ो, बट मुझे लगता है कि थोड़ा सा आ, ये बताओ हमें कि आपको हमारे वन शॉट कैसे लग रहे हैं, ताकि हम और मोटिवेट हों वन शॉट्स के लिए। बाकी शिवदास की बुक्स का जो लिंक है वो आपको जो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए thank you so much, thank you.